So hello everyone, as you all know, this is Niharika Tiwari. So guys, we're back with another video related to your new series and that will be essential of e-commerce. So guys, अगर आपने इससे पहले बहुत सारी BBA B.Com की सीरीज बन चुकी नहीं देखे तो जरूर जाके प्लेलिस्ट में देख, देख सकते हो उसे। आज हम essential of e commerce start करने वाले हैं। आपके शॉर्ट सिलेबस है, जल्दी कवर हो जाएगा। आज हम एक कॉन्सेप्ट समझेंगे कि essential of e commerce क्या होता है, बेसिकली essential of e commerce का क्या मीनिंग है। एक बार मीनिंग आप समझ लोगे तो इजी हो जाएगा फर्दर जितना भी आपका सिलेबस में टॉपिक उसे कवर करने के लिए। सिलेबस NEP के अकॉर्डिंग है, right. So without any further delay let's start this video. तो नाउ गाइस, एक ही ये स्लाइड है जो आपको बिल्कुल बता देगी कि essential of e commerce में ई कॉमर्स क्या होता है। देखिए, ये एक ऐसी चीज है जो आज की जनरेशन में कोई कह ही नहीं सकता कि हमें ई कॉमर्स के बारे में पता ही नहीं। हो सकता है कि पुराने जमाने के लोग जो अभी भी टेक्नोलॉजी से नहीं जुड़े हैं, ट्राइबल एरियाज के जो नहीं जुड़े हैं, वो भले कहते हैं कि हमें ई कॉमर्स का सेंस नहीं समझ में आ रहा, बट आप नहीं कह सकते कि आपको ई कॉमर्स नहीं समझ में आ रहा। देखिए, ई कॉमर्स क्या होता है, आपने इससे पहले कॉमर्स पढ़ा था कि कॉमर्स क्या होता है। कॉमर्स में आपने पढ़ा था कि कॉमर्स जो है वो ट्रेड से बना है और ऑक्सिलरीज टू ट्रेड से बना है। ट्रेड मतलब buying and selling of good and services, जो आप ट्रेड कर रहे हो मतलब कि प्रोडक्शन कर रहे हो, फिर उस गुड एंड सर्विसेज का व्यापार कर रहे हो, बेच रहे हो, परचेज कर रहे हो, ये सारी चीजें आती थी कॉमर्स में। और जो उस ट्रेड को सपोर्ट करता था, जो एक्टिविटीज हो गई, वेयर हाउसिंग हो गई, बैंकिंग हो गई, इंश्योरेंस हो गई, वो सारी चीजें मिलके क्या बना रही थी, कॉमर्स। अब ये क्या है, ई कॉमर्स है, मतलब कि इलेक्ट्रॉनिक मीडियम के थ्रू जब आप ये सारी एक्टिविटीज परफॉर्म करते हो, that is what, that is e commerce. मतलब कि अब buying and selling of good and services तो है, लेकिन वो आपका इंटरनेट के थ्रू है, ठीक है। इंटरनेट या ओवर इंटरनेट या अदर इलेक्ट्रॉनिक नेटवर्क के थ्रू जब आप चीजों को बेचते या खरीदते हो, वो होता है ई कॉमर्स। एग्जाम्पल ले लो मिंत्रा, फ्लिपकार्ट, ये सब क्या है, ये एक प्लेटफॉर्म है ई कॉमर्स के लिए। आप क्या करते हो, ऑनलाइन जाते हो, कोई प्रोडक्ट पसंद आता है उसको परचेस कर लेते हो, कार्ट पे ऐड करते हो, पेमेंट करते हो एंड then वो आपको डिलीवर हो जाता है। यहाँ पे आपको फिजिकली वो दुकान जाने की जरूरत नहीं है, उस, अ, शॉपकीपर से मिलने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट अपने घर में बैठे बैठे क्या कर सकते हो, ओवर इंटरनेट अपनी चीजों को मंगा सकते हो। इनफैक्ट जो सेलर होते हैं उनको भी कोई दुकान खोलने की जरूरत नहीं है, इतना इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं कि आप बड़ी सी दुकान खोलो, लोगों को बुलाओ और पर्सनली अपने कस्टमर से डील करो। आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आपने अपने आप को रजिस्टर करवा लिया और आप ऑनलाइन अपने प्रोडक्ट को शो कर रहे हो और लोग उससे क्या कर रहे हैं, परचेस कर रहे हैं। बड़े बड़े ब्रांड्स सब ऑनलाइन मीडियम के थ्रू और ऑफलाइन मीडियम के थ्रू या तो मर्ज करके बेचते हैं या कुछ हैं बिजनेस जो सिर्फ ऑनलाइन ही चल रहे हैं।
This is what this is e commerce. तो आपको जब ई कॉमर्स लिखने को आएगा तो पहले तो आप ये आराम से लिख दो कि buying and selling of goods है, सर्विसेज ओवर द इंटरनेट है, ठीक है, इंटरनेट के माध्यम से जब आप बेच रहे हो, खरीद रहे हो चीज़ों को, और फिर अपनी शॉपिंग के मतलब डाल दो, मिंत्रा हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, उसका थोड़ा रियल एग्जाम्पल दे दो रियल लाइफ का, और कुछ इसमें बेनिफिट डाल देना कॉन्सेप्ट में कि फायदा देखो सेलर पॉइंट्स ऑफ व्यू से ये है, कस्टमर पॉइंट ऑफ व्यू से, आप अपने पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ डाल दो। तो ये कुछ आप अच्छा खासा कंटेंट लिख सकते हो अपने पेपर में अगर ये क्वेश्चन आता है अच्छे नंबर का। It involve conducting commercial transaction electronically online platform website. ये मैंने बता दिया कि पेमेंट पेमेंट भी आप आराम से ऑनलाइन कर सकते हो, गूगल पे हो गया, फोन पे हो गया, इन सब के थ्रू क्या करते हो आप पेमेंट कर देते हो और सामान ले लेते हो। कैश ऑन डिलीवरी का भी ऑप्शन है, लेकिन ऑनलाइन का भी एक जरिया है इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। E-commerce has revolutionized the way business is conducted by providing a convenient and efficient way of businesses and consumer to engage in trade without need for physical presence. देखो सबसे बड़ी बात तो यही है कि इसने फिजिकल प्रेजेंस की जो नीड है उसको कहीं ना कहीं खत्म कर दिया है। फिजिकली आपको जरूरी नहीं है कि आप ब्रिक, ब्रिक और मोटार शॉप खोलो, मतलब कि ब्रिक और मोटार शॉप मतलब कि आप फिजिकल एक आउटलेट डालो खोलो, ये कोई ज़रूरी नहीं है। आप ऑनलाइन क्या कर सकते हो, अपने खाने को बेच सकते हो, खाने का भी ले लो, आजकल ऑनलाइन जोमेटो स्विगी सब लोग ऑनलाइन फूड बेच रहे हैं, ऑनलाइन क्लोथ बेच रहे हैं, all the services are available to you online, right. So ये क्या होता है, ये होता है ई कॉमर्स। सो आप अपने एग्जाम में कॉन्सेप्ट से अगर क्वेश्चन आता है तो आई थिंक कि आप, अ, ऐसे चूकोगे नहीं कि मुझे नहीं आ रहा है, आप लिख के आओगे बाकायदा उसको अच्छे से। तो ये हमने डिस्कस किया आज कॉन्सेप्ट को। नेक्स्ट जो आपका सिलेबस कहता है वो कहता है कहीं ना कहीं कि आपको डिफरेंस पता होना चाहिए, डिफरेंस पता होना चाहिए किस चीज़ का डिफरेंस, ई कॉमर्स में और जो बिजनेस वाला टॉपिक है उसमें, मतलब ट्रेडिशनल बिजनेस और ई कॉमर्स में। तो नाउ गाइस आज जिस टॉपिक को लेकर हम डिस्कशन करने वाले हैं वो है आपका commerce business practice versus traditional business practice. मतलब कि बेसिकली है कि जो ऑनलाइन बिजनेस चल रहा है और जो ट्रेडिशनल बिजनेस चलता आया है अब तक, मतलब कि फिजिकल प्रेजेंस में डीलिंग होती थी, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के थ्रू आप बाइंग एंड सेलिंग नहीं करते थे, इसमें क्या डिफरेंस है, उस टाइम पे क्या फायदे थे, आज के टाइम पे क्या फायदे हैं, बेसिकली क्या अंतर है दोनों में, वो हमें समझना है। तो business operation in commerce practice often associated with e commerce and business digital business model differ in several key from traditional business practice. पहले जो बिजनेस, अ, चलते थे, जो ट्रेडिशनल होते थे, जैसे कि पुराने ज़माने के टाइम पे हम कह दें, क्योंकि आपके ज़माने के हिसाब से तो, अ, इलेक्ट्रॉनिक मीडियम के थ्रू आ गया है, ऑनलाइन आ गया है, बहुत ऐप हो गए हैं। आप जो ब्यूटी प्रोडक्ट लेना है, there are so many app like Nykaa, Purplle, ये सारी चीज़ें, कपड़े लेने हैं देन मिंत्रा है, फ्लिपकार्ट है, शॉप्सी है, मीशो है, क्या नहीं है। और अगर आपको फूड भी लेना है then Zomato, Swiggy and all, all these are present. तो अब क्या है, जो बिजनेस प्रैक्टिसेस हैं वो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के थ्रू हो रही हैं, और पहले क्या होती थी ट्रेडिशनल। जैसे आप इन आंटी जी को देख रहे हैं, ये ट्रेडिशनल बिजनेस प्रैक्टिस का ही एक एग्जाम्पल है पिक्चर का। इन्होंने अपनी दुकान खोली है और बैठी हुई है, और ऑनलाइन का ये आप पिक्चर देख सकते हो कि ये एक कार्ट है जिसमें आपने चीज़ों को ऐड किया और मंगा लिया और आपके घर तक वो सामान जो है वो डिलीवर हो गया।
ठीक है, तो इन दोनों में हमें अंतर समझना। देखिए सबसे पहला तो है लोकेशंस और प्रेजेंस की, कि आपको भी पता है कि अगर आप ऑनलाइन कर रहे हो तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आप फिजिकल स्टोर खोलो, ठीक है। आप ऑनलाइन प्रेजेंस वेबसाइट के थ्रू, मोबाइल ऐप के थ्रू बहुत बड़ी ऑडियंस को, इवन ग्लोबल ऑडियंस को, all over the world global audience को आप डील कर सकते हो। ट्रेडिशनल बिजनेस प्रैक्टिस में अब तक क्या था कि ट्रेडिशनल बिजनेस प्रैक्टिस में ज़रूरी है कि आपके फिजिकल लोकेशन हो, मतलब रिटेल स्टोर हो या ऑफिस हो, और ताकि जो भी आपके कस्टमर है वो आप तक पहुंच पाए। बेसिकली ऐसे जहाँ पे लोकल स्टोर है आपका, मान लो मैंने एक दुकान खोल दी तो उसमें क्या होता था कि सिर्फ आपके आसपास के लोग ही वहां तक आ सकते हैं, उतना ही आप कहीं ना कहीं एक्सपेंड कर सकते हो अपने बिजनेस को। लेकिन ऑनलाइन क्या होता है, ऑनलाइन में आप ग्लोबल मार्केट में डील कर सकते हो। जैसे कि ऑनलाइन अर्बेनिक है तो अर्बेनिक में इंडिया में भी लोग मंगाते हैं उससे, फॉरेन में भी मंगाते हैं लोग, तो उसकी क्या है, ग्लोबल रीच है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के थ्रू। नेक्स्ट है आपका कस्टमर रीच। अब कस्टमर रीच आप बताओ किसमें ज़्यादा होगी? ऑफ कोर्स ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के थ्रू आप पोटेंशियल ग्लोबल कस्टमर बेस बना सकते हो। Social media, search engine optimization, इन सब के थ्रू या ऑनलाइन मार्केटिंग के थ्रू आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर तक रीच कर सकते हो। ऑनलाइन मार्केटिंग आप देखते हो आजकल कितनी ऑनलाइन मार्केटिंग चलती है, इन्फ्लुएंसर्स को यूज़ किया जाता है, इंस्टाग्राम, इन सब चीज़ों में एकदम प्रमोट कर दिया जाता है अपना प्रोडक्ट की आप आइए, इतना परसेंटेज पे सेल चल रही है ऑनलाइन, अपने प्रोडक्ट को खरीदिए, ये सारी चीज़ें। तो कस्टमर रीच क्या है, बहुत ज़्यादा है आपकी ऑनलाइन में। अगर ट्रेडिशनल देखो ना, तो ट्रेडिशनल मैंने बताया ना, एक शॉप खोली आपने तो जो लोकल और रीजनल कस्टमर बेस होंगे वो आप तक आ पाएंगे और आपके सामान को खरीद पाएंगे। तो आप जहां तक हो उसी सीमा तक हो, और अगर आप चाहते हो कि आप और आगे बढ़ो तो नई नई ब्रांचेस फिर खोलो, फिजिकल लोकेशन और जगह जगह खोलो, और फिर आप नेक्स्ट कस्टमर जो वहाँ के होंगे उन्हें टैप कर सकते हो। तो कस्टमर रीच आप देख रहे हो बढ़िया है कॉमर्स बिजनेस प्रैक्टिस की। ऑपरेटिंग आवर्स देखो, अब आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हो, ठीक है, तो जैसे कि आपको कुछ भी मंगाना है, लाइक आपको मिंत्रा से कुछ भी मंगाना है, तो आपको क्या लगता है कि 12 बजे के बाद वो बंद हो जाता है? आप नहीं बंद होता है। आप 24 घंटे, चौबीस इंटू सेवन, मतलब कि twenty four hour into seven, मतलब जब तक आप चाहो तब तक आप सामान खरीद सकते हो, मंगा सकते हो। फ्लेक्सिबिलिटी होती है स्टोर की, जब भी आपको लगे आपको कुछ खरीदना है, आपने तुरंत ऑर्डर प्लेस किया और then it got placed, हो गया, आ गया। ट्रेडिशनल बिजनेस प्रैक्टिस में क्या है, टिपिकली कुछ घंटे तक ही आप दुकान खोलोगे, जिसमें कस्टमर जो है वो जितने घंटे खुली उतने तक टाइम तक आ सकते हैं, उस स्पेसिफिक टाइम पे आ सकते हैं बस। तो ऑपरेटिंग आवर्स इसका क्या है, बढ़िया है कॉमर्स बिजनेस प्रैक्टिस का। ओवरहेड कॉस्ट देखो कि खर्चा किसमें ज्यादा आता है, तो e commerce business practice have often lower overhead cost compare to traditional business. Traditional business के कंपैरेटिवली कॉमर्स वाले जो बिजनेस है, दैट इज इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस है, ई कॉमर्स बिजनेस है।
उनमें जो खर्चा आता है वो कम आता है। They may need not to invest in physical infrastructure, expensive staff and utilities associated with physical location. इनको अब देखो खर्चा नहीं करना है कि अबे एम्प्लॉय हायर करने हैं तो उसमें इनको खर्चा करना हो, या फिर इनको मतलब मान लो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है, आउटलेट खोलना है, उसकी भी डीलिंग करनी है, फैन, इलेक्ट्रिसिटी बिल, ये सारा चीज़ें का खर्चा ट्रेडिशनल वालों का है, इनका नहीं है। तो ट्रेडिशनल वालों को देखो आपको रेंट देना है, मेंटेनेंस का खर्चा उठाने हैं, स्पेस जो ली है अगर रेंट पे उसका देना है, फिर और भी कोई प्रॉब्लम हो गई तो उसको भी मैनेज करने के लिए आपको पैसे देने, लाइक इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम हो गई तो ठीक करो और फिर पैसा दो, ठीक है। तो फिर नेक्स्ट है कि कॉमर्स बिजनेस प्रैक्टिस और इसमें एक इन्वेंट्री मैनेजमेंट के बेसिस पे डिफरेंस है। इन्वेंट्री क्या होती है? इन्वेंट्री होता है स्टॉक। स्टॉक मतलब जो भी सामान आप बेच रहे हो वो, उसको कैसे मैनेज करते हैं ई कॉमर्स बिजनेस में, वो advance inventory management system employ कर सकते हैं to track stock level in real time, reducing the risk of over stocking and under stocking. आजकल क्या होता है, ऑनलाइन में एक इन्वेंट्री मैनेजमेंट सिस्टम आता है आईएमएस, वो क्या करता है, ट्रैक कर लेता है ऑटोमेटिकली कि किस चीज़ का स्टॉक आपका खत्म हो रहा है, किस चीज़ की स्टॉक को आपको री मतलब दोबारा से लाना चाहिए और किस चीज़ का स्टॉक की ज़रूरत नहीं है उसको कम करना है। तो वो आपका एक एडवांस्ड एक बढ़िया सिस्टम है जो ई कॉमर्स में वर्क करता है। ट्रेडिशनल बिजनेस प्रैक्टिस तो अब ये मैनुअल इन्वेंट्री मैनेजमेंट मेथड पे लिख रहे हैं कागज में कि हाँ ये चीज़ है, कम है, ये ज़्यादा है, उसके हिसाब से वो सामान को ला रहे हैं, निभा रहे हैं या मैनेज कर रहे हैं। तो हो सकता है कि कहीं आपने एरर है आपकी, मतलब आपने लिख लिया कुछ ज़्यादा क्वांटिटी है उतनी लगी ही नहीं, तो फिर वो दिक्कत हो जाएगी। यहाँ ऑटोमेटिक हो रहा है सिस्टम के थ्रू तो ज़्यादा बेनिफिट लगेगा। कस्टमर इंटरेक्शन देखो तो कमर्शियल बिजनेस प्रैक्टिस में क्या है, कमर्शियल इंटरेक्शन डिजिटल होता है, मतलब चैट सपोर्ट के थ्रू होगा, ईमेल के थ्रू, सोशल मीडिया। आपको पता है आप मिंत्रा में कुछ भी आपको दिक्कत है या कुछ भी है तो चैट के थ्रू बात कर सकते हो, इंटरेक्ट कर सकते हो, ठीक है, कस्टमर अपने सप्लायर से या फिर ईमेल या सोशल मीडिया के थ्रू। तो वो है एक आपका कस्टमर इंटरेक्शन यहाँ पे ऐसे होता है। और ट्रेडिशनल बिजनेस में क्या होता है, फेस टू फेस इंटरेक्शन होता है या फ़ोन पे बातचीत कर ली आपने, मतलब अगर देखो ना personal interaction point of view से तो ट्रेडिशनल बिजनेस ज़्यादा अच्छा है, जो लोग चाहते हैं कि हमारा डायरेक्ट टच रहे उसके बाद हम बातचीत करें, ठीक है। तो एक मिनट इसको फिक्स करती हूँ मैं। ओके, सो कमर्शियल बिजनेस तो ट्रेडिशनल वाले में क्या है, कस्टमर के साथ फेस टू फेस इंटरेक्शन बढ़िया है, मतलब पर्सनल इंटरेक्शन जो है वो अगर आप चाहते हो ना कि कुछ कस्टमर होते हैं उनको चाहिए होता है कि मुझसे मेरी पर्सनल बातचीत हो, पर्सनल सामान को उसी टाइम पे छू लूँ, देख लूँ, समझ में आ रहा नहीं आ रहा फिर खरीदूँ, तो उस तरीके से देखा जाए ना तो ट्रेडिशनल बिजनेस प्रैक्टिस ज़्यादा अच्छा है as compare to commercial business practice. Even आप ये भी देखो कि अगर जैसे आप ऑर्डर करते हो तो ऑनलाइन ऑर्डर करते हो, समय लगता है आने में, अगर तुरंत वाली चीज़ चाहिए तो ट्रेडिशनल बिजनेस प्रैक्टिस या ट्रेडिशनल बिजनेस से आप खरीद सकते हो, तुरंत जाके शॉप गए और तुरंत ले लिया, ठीक है।
नेक्स्ट है कंपटीशन के देखो तो ई कॉमर्स में ऑनलाइन कंपटीशन इंटेंस है as barrier to entry can be lower and customer have easy access to alternative options. तो अगर देखा जाए ना कि कितना अच्छा कंपटीशन है तो ऑनलाइन कंपटीशन जो है वो है, ठीक है। अ, मतलब एंट्री में तो बैरियर हो सकता है कि बहुत जल्दी लोग एंटर नहीं कर पाते ई कॉमर्स में, ऑनलाइन बेचने में थोड़ा हिचकिचाते हैं। अब देखो आप भी अगर आप सौ दुकान देखते हो रास्ते में तो सौ में से आप देखोगे एक या दो ही ऑनलाइन होंगे, वरना सब ऑफलाइन कर रहे हैं। तो ये तो इस केस में तो देखो कंपटीशन है, थोड़ा बहुत है। एंट्री के देखो तो थोड़ा उधर कम है। और कस्टमर के पास देखो, अगर देखो कि कस्टमर के सेंस में देखो कि कस्टमर का, तो फिर कस्टमर के पास तो बहुत ऑप्शन है। मीशो में नहीं मिला तो मिंत्रा में देखेंगे, मिंत्रा में देखा तो फ्लिपकार्ट में देखेंगे, तो उसके बाद ई कॉमर्स में ऑनलाइन अगर कस्टमर का मोल्ड करने वाला तरीका देखो तो अच्छा है। आपने ज़रा सा भी प्राइस लो किया तो उधर कस्टमर मूव कर जाएगा। ट्रेडिशनल बिजनेस प्रैक्टिस में लेस डायरेक्ट कंपटीशन है within their local niche market depending on the industry. या ट्रेडिशनल में डिपेंड करता है किस इंडस्ट्री में हो। लाइक अगर आप मान लो किसी ऐसी इंडस्ट्री में हो जिसमें कंपटीशन बहुत ज़्यादा है तो तो ठीक है आपको मिलेगा, लेकिन आप ऐसी इंडस्ट्री में हो जहाँ पे ज़्यादा कंपटीशन नहीं है तो उतना कंपटीशन आपको फेस नहीं करना है। पेमेंट प्रोसेसिंग की बात की जाए तो ई कॉमर्स हेवनली किस पर रिलाई करता है? इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट मेथड पे, credit card, digital wallet, online payment gateway. Basically online payment पे ज़्यादा ये रिलाई करता है ई कॉमर्स। और ट्रेडिशनल बिजनेस प्रैक्टिस आपका कैश भी ले लेता है, चेक भी ले लेता है, इलेक्ट्रॉनिक मीडियम के थ्रू भी ले लेता है, जो भी डिपेंड करता है कस्टमर और उसकी लोकेशन और उसके प्रेफरेंस पे। तो ये बेसिक हमने पढ़ा कि क्या डिफरेंस है आपका, कौन सा इसमें आप कंक्लूजन में निकाल लोगे कुछ चीज़ों पे कि कौन सा आपके हिसाब से बेटर है कौन सा नहीं है। तो ये हमने डिस्कस किया है आपका कॉमर्स बिजनेस प्रैक्टिस और ट्रेडिशनल बिजनेस प्रैक्टिस को। नाउ गाइस आज जिस टॉपिक को लेकर डिस्कशन होगा आपका essential of e commerce में as per syllabus of NEP, ठीक है, वो है आपका benefit of e commerce to organisation, commerce and society, consumer and society, कि क्या फायदा है ई कॉमर्स का आपके कंज्यूमर को, आपके कस्टमर को, बेसिकली ऑर्गेनाइजेशन को जो उस ई कॉमर्स के थ्रू डील कर रही है, या फिर ऑल ओवर सोसाइटी को इससे क्या बेनिफिट है। ठीक है, तो हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट जो है आपका वो है ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से कि ऑर्गेनाइजेशन को इससे क्या फायदा है। पहला तो देखो ऑर्गेनाइजेशन या आप ही हो ई कॉमर्स के थ्रू या ऑनलाइन के थ्रू बिजनेस कर रहे होते, क्या फायदा होता आपको? आपको पता है ग्लोबल रीच आपको मिलती है, मतलब कि अगर आपने कोई दुकान खोली तो आसपास के लोग या मोहल्ले वाले लोग लेके जाएंगे सामान। लेकिन अगर आपने ऑनलाइन बिजनेस खोला है तो ग्लोबल मार्केट आपकी हो सकती है, मतलब कि फॉरेन से भी लोग गुड खरीद सकते हैं अगर आपकी मार्केट ऐसे ओपन वाइड है, और इंडिया के भी खरीद सकते हैं, मतलब वर्ल्ड वाइड अपने प्रोडक्ट को बिना किसी ज्योग्राफिकल बैरियर के बीस बेच सकते हो। ठीक है, पहला फायदा। दूसरा है लोअर ऑपरेटिंग कॉस्ट। स्टोर खोलोगे क्या होगा, एक्सपेंस मैनेज करना होगा, एम्प्लॉयज हायर करने होंगे, लोकेशन में रेंट देना होगा।
बाकी के जो भी डेली मर्रा के खर्चे हैं वो करने पड़ेंगे। लेकिन अगर ऑनलाइन बिजनेस कर रहे हो तो लो ओवरहेड कॉस्ट है, मतलब कि ये सारे खर्चों से आप बच जाओगे, तो कॉस्टिंग आपकी जो है ऑपरेटिंग कॉस्ट, मतलब बिजनेस को चलाने की कॉस्ट वो कम है, तो एक ये फायदा है। नेक्स्ट है 24 four hour into seven availability. Store जो है ऑनलाइन आपका 24 घंटे सात तो दिन खुला रह सकता है, मतलब कि ऑनलाइन शॉपिंग आपने भी देखा मिंत्रा में, अभी ऑनलाइन कर लो, रात दो बजे ऑर्डर करना, चार बजे ऑर्डर करना, किसी भी टाइम पे आप अपने कस्टमर को अपना प्रोडक्ट बेच सकते हो। तो कंटिन्यूसली आप अवेलेबल हो तो सेल जो है वो इंक्रीज हो सकती है उस बिहाफ पे। डेटा एनालिटिक्स मतलब कि e commerce platform generate vast amount of data that organization can analyse to gain insight into consumer behaviour, preference and trends. E commerce platform बहुत सारे डेटा भी इकट्ठा करता रहता है टाइम टू टाइम, जिससे क्या होता है आप एनालाइज कर सकते हो कि कस्टमर कैसे बिहेव कर रहा है, किस प्रोडक्ट को ज़्यादा खरीदना चाह रहा है, क्या ट्रेंड है जो वो चल रहा है, उस हिसाब से आप मार्केटिंग स्ट्रैटेजी बना सकते हो। लाइक आपने डेटा देखा कि बाय वन गेट वन वाले ऑफर में कस्टमर की भीड़ बहुत आई, तो आपको समझ में आ गया कि उसको ये चीज़ पसंद आ रही है, तो आप उसी तरीके के फिर चीज़ों को या उसी तरीके के स्ट्रैटेजी को आप प्रमोट करोगे। पर्सनलाइजेशन है, e commerce business can use customer data and algorithm to personalize the shopping experience. This can include product recommendation, marketing messages, target promotion, enhance customer satisfaction and loyalty. क्या आपने कभी देखा है या नोटिस किया है कि जब भी आप मिंत्रा में जैसे शॉपिंग करते हो तो बहुत बार आपको वो दिखा रहा होता है कि आपकी पसंद के हिसाब से, जैसे नीचे जाना ना तो आपकी पसंद के हिसाब से अब तक आपकी जो भी आपने एक्सपीरियंस किया है वो बता देता है वो कि आपके हिसाब से ये एट्टी परसेंट मैच कर रहा है, या आपकी पसंद से ये नब्बे परसेंट मैच कर रहा है, या आपकी पसंद से बीस परसेंट मैच कर रहा है। तो वो ना कहीं ना कहीं समझ आता है मेरे ऑडियंस को क्या पसंद आ रहा है, मेरे कस्टमर को क्या पसंद आ रहा है। वो ऑटोमेटिकली आपके पास वही चीजें पुश करना शुरू कर देता है जो वो जानता है कि आपको इस तरीके का सामान पसंद आएगा या इस तरीके की आपकी कपड़ों की क्लोथिंग की स्टाइल है, तो आप इस तरीके का प्रोडक्ट जरूर लोगे। इससे क्या होता है, कस्टमर को लगता है कि हाँ मेरे जैसी चीजें दिखा रहा है और बढ़िया है, मैं इसे शॉप कर, कर सकता हूँ, क्योंकि ये मुझे ऑटोमेटिकली क्या करेगा, सजेस्ट करेगा कि वही चीजें लो जो आपके अकॉर्डिंग या आपके हिसाब से पसंद हो। तो ये था बेनिफिट ऑर्गेनाइजेशन को कि एक बिजनेस को क्या फायदा है। कस्टमर को क्या फायदा है, कन्वीनियंस है भाई, कंफर्टेबल है, अपने घर में बैठे हो आराम से, लोअर टी शर्ट में ऑर्डर कर रहे हो, शॉप में ज, ज, तैयार होके बाल वाल झाड़ के जाने की जरूरत नहीं है, जब मन आया आपने बढ़िया आराम से ऑनलाइन ऑर्डर करा। प्रोडक्ट वैरायटी, बहुत सारे रेंज और वैरायटी मिल जाती है प्रोडक्ट एंड सर्विसेज में जो ऑल ओवर द वर्ल्ड की हो सकती है। इससे आपको यूनिक प्रोडक्ट मिल सकता है, अपनी कंट्री का नहीं समझ में आया दूसरी कंट्री का समझ में आएगा, तो वो एक मतलब वैरायटी का एक ऑप्शन है यहाँ पे। प्राइस कंपैरिजन कर सकते हो, इजीली कर सकते हो कंपैरिजन प्राइस। अब जैसे एक दुकान गए फिर दूसरी दुकान जाओगे, दस कितनी दुकान जाओगे प्राइस कंपेयर करने के लिए। ऑनलाइन आप तुरंत कंपेयर कर सकते हो प्राइस की, मिंत्रा में कितना मिल रहा है, शॉपसी में कितना मिल रहा है, मीशो में कितना मिल रहा है, फिर जो बेस्ट लगा आपको कि इस रेट में यही अच्छा मिल रहा है अमेजोन में, तो फिर आपने खरीद लिया। तो रिव्यू आप पढ़ सकते हो, आपको एक मिल जाएगा क्लियर कट आइडिया कि कितना लोगों ने खरीदा तो उनको पसंद आया नहीं आया।
तो फिर इससे क्या होगा, एक फायदा है कि प्राइस कंपैरिजन है, ट्रांसपेरेंसी है, ऑफकोर्स कोई प्राइस छुपाएगा नहीं, जो प्राइस है वो रिफ्लेक्ट होगा ही होगा आपको हर वेबसाइट पे। सेविंग होती है, ऑनलाइन जो है वो आपका समय भी बचा रहा है और कॉस्ट भी बचा रहा है। कॉस्ट क्यों? क्योंकि हो सकता है अगर आप दुकान जाओ तो गाड़ी लो, पेट्रोल लगाओगे, पार्किंग के हो सकता है पैसे वैसे देने पड़े और हो सकता है समय भी आपका जाए, बट इन सब चीज़ों से आप ऑनलाइन शॉपिंग में बच जाते हो। Access to information, e commerce आपको प्रोडक्ट इन्फॉर्मेशन बाकायदा दे देता है, कस्टमर के रिव्यू बता देता है, प्रोडक्ट की क्या स्पेसिफिकेशन है, डिटेल्स है, ताकि आप पढ़ वढ़ लो और आराम से फिर डिसीजन लो कि लेना है या नहीं। Convenient payment option, online payment कर सकते हो, ऑफलाइन पेमेंट कर सकते हो, क्रेडिट कार्ड के थ्रू है, अलग अलग पेमेंट के ऑप्शन आपको देता है जो आपको क्या होती है कन्वीनियंट। शॉप में गए, हो सकता है वो सिर्फ कैश का है और कह दे ऑनलाइन नहीं होगा, लेकिन यहाँ पे क्या ऑनलाइन ऑप्शन है, ऑनलाइन में भी वैरायटी ऑफ ऑप्शन है आपके पास। तो एक ये फायदा है आपके कस्टमर पॉइंट ऑफ व्यू से ई कॉमर्स का। नेक्स्ट हमने देखा है कि सोसाइटी को क्या फायदा है वो देखते हैं। तो सोसाइटी को है पहला तो job opportunity. E-commerce create job opportunity in various sector, indulging logistics, customer support, digital marketing and software development. ये नहीं कह सकते आपकी ई कॉमर्स जॉब अपॉर्चुनिटी नहीं क्रिएट करता। क्यों नहीं क्रिएट करता है? जो भी आपके लॉजिस्टिक सर्विस है, जो भी आपके पार्सल लेके आते हैं डिलीवरी एग्जीक्यूटिव्स, उनको जो जॉब मिली है ना इसकी वजह से, स्पेशली आप ये भी देखते हो कस्टमर सपोर्ट, जितने भी आपके कस्टमर सपोर्ट वाले लोग हैं वो भी जॉब कर रहे हैं, सॉफ्टवेयर को डेवलपमेंट मैनेज करने वाले लोगों को भी हायरिंग की गई है। तो जॉब अपॉर्चुनिटीज एक सोसाइटी के लिए पॉइंट ऑफ व्यू से फायदा है। रिड्यूस इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट, मतलब इसमें क्या है, इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट को रिड्यूस कर देता है। मतलब इससे कि आपने फिजिकल स्टोर खोला है तो हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा अगर मतलब कर रहे हो, इन्वायरमेंट को भी नुकसान अगर उससे हो रहा है, कुछ आप ऐसी एक्टिविटीज़ में हो, तो वो सारी चीज़ें फिर इससे नहीं होंगे एज आप ऑनलाइन बिजनेस में हो, ठीक है। Associated with it as it often involve fewer physical store and less transportation for consumer. आपको ट्रांसपोर्ट की जरूरत नहीं कि आप मत गाड़ी लेके जा रहे हो, धुआं धुआं कर रहे हो, एनवायरनमेंट को पॉल्यूट कर रहे हो, वो सब करने की जरूरत नहीं है। तो एक ये फायदा है एनवायरनमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से। देखो सोसाइटी में वो डालना जो पूरे जनहित में जा रही हो, मतलब सबको फायदा हो, उससे वो वाले पॉइंट सोसाइटी में जाए, ठीक है। एक्सेस टू रूरल एरियाज, मतलब कि गांव देहात क्षेत्र में जहाँ पे चीज़ें नहीं जा सकती हैं, अब ई कॉमर्स वहाँ वहाँ पहुँचा रहा है। अच्छा, मेरे गांव में भी चीज़ें अब ई कॉमर्स से जाती हैं, मतलब फ्लिपकार्ट के थ्रू आपके गांव में भी सामान जाती हैं जहाँ पे मतलब अच्छी क्वालिटी की चीज़ें जा ही नहीं पाती थी, लोग को जो मिल रहा होता पास में वो खरीद लेते थे। अब उनके पास एक्सेस है वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट का, गुड क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट का, ब्रांडेड प्रोडक्ट अब वो भी खरीद सकते हैं, ठीक है। तो जो लोगों को लगता है गांव में नहीं चीज़ें जाती हैं, ऐसा कुछ नहीं है। अब रूरल एरियाज में चीज़ें अवेलेबल हैं और जाती हैं, और जो लोग गांव से होंगे उनको पता होगा कि आपके गांव में भी ऑनलाइन अब बहुत लोग चीज़ें खरीदते हैं। और इवन जिन लोगों को लग रहा होगा कि मुझे तो पता नहीं था गाँव में है, तो हाँ अब गाँव में जाता है, मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, it is available, right.
एफिशिएंसी है e commerce more efficient supply chain management, reduce wastage and improving resource allocation. देखो एफिशिएंसी है मतलब कि ई कॉमर्स बिजनेस को चला पाना आपके लिए थोड़ा सा आसान है, मतलब आपकी वेस्टेज कम होगी, आपको रिसोर्स एलोकेट करने में आराम से इम्प्रूव कर सकते हो, मदद मिलेगी, सप्लाई चेन मैनेज कर सकते हो, जब स्टॉक आउट हो रहा है तो लाओ स्टॉक में, फिर उसको मैनेज करना, फिर उसको बेचना निकालना, वो सारी चीज़ें में आपकी एक सहूलियत है ई कॉमर्स में। डिजिटल लिटरेसी लोगों को क्या इनकरेज करता है सोसाइटी में कि डिजिटल लिटरेसी हो उनके अंदर, टेक्नोलॉजी को वो समझ पाए कैसे चलाना है, उसको अडॉप्ट कर पाए ताकि वो फ़ायदा जो मिल रहा है टेक्नोलॉजी से ऑनलाइन शॉपिंग के थ्रू वो उठा पाए। तो ये पूरे सोसाइटी के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ आपके फ़ायदे हैं ई कॉमर्स के जो हमने डिस्कस किया है। तो नाउ गाइस आज जिस टॉपिक को लेकर डिस्कशन होगा वो है आपका limitation of e commerce. E commerce क्या होता है, कॉन्सेप्ट क्या है, मीनिंग क्या है, क्या डिफरेंस है ई कॉमर्स और ट्रेडिशनल बिजनेस प्रैक्टिस में, इन इनफैक्ट क्या आपकी बेनिफिट है ई कॉमर्स के सोसाइटी, कंज्यूमर और ऑर्गेनाइजेशन पॉइंट ऑफ व्यू से सब डिस्कस करें। आज आपकी यूनिट का लास्ट टॉपिक बचा है वो है कि कमी क्या है ई कॉमर्स की। फायदे देख लिए, सब कुछ देख लिया, कुछ तो कमी होगी। कमी आपको भी समझ में आती है कि इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स या ई कॉमर्स की क्या क्या कमियां हैं। देखिए हम अगर पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू से बोले कि क्या कमी है तो सबसे पहले है कि आप तुरंत जाके तो सामान छू के देख नहीं सकते। जो आपको मज़ा आता है ना कि पर्सनल दुकान में गए, सामान देखा, छुआ, कस्टमर और सप्लायर या कस्टमर और शॉपकीपर ने आपस में इंटरेक्ट करके बातचीत करके सामान ली, तो वो एक एक्सपीरियंस ही डिफरेंट होता है जो आपको ई कॉमर्स नहीं प्रोवाइड करता है। ठीक है, तो एक ये है। दूसरा है कि जो लोगों को डर रहता है ना कि फ्रॉड ना हो जाए, कि हमारा ऑनलाइन पेमेंट करें पैसा चला ना जाए, जैसे बहुत लोगों को होता है, इवन अभी भी है बहुत लोगों को, इवन मुझे भी रहता है, अगर कोई ऐसी वेबसाइट लगती है ना जहाँ पे सस्ता दिखा रहा होता है और वो कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन नहीं दे रहा, तो लगता है कि कहीं ये चोरी वोरी का केस तो नहीं है, कहीं ये चला ही ना जाए, कहीं कार्ड इन्फॉर्मेशन डाल दी और वो पैसा निकल ही ना जाए। तो जो ट्रस्टेड है उनको तो चलो ठीक है, आपको रिलीव है, लेकिन कुछ नई वेबसाइट जो लगती है आपको, फिर वहाँ पे आप कहीं ना कहीं पेमेंट करने पे हिचकिचाते हो, तो एक ये भी कमी आपके सामने आती है। तो पहला तो हम कभी देखेंगे वो है सिक्योरिटी कंसर्न। देखो सिक्योरिटी इशू रहता है, डेटा ब्रीच, कि आपका कहीं डेटा ना चोरी हो जाए, है ना, बहुत सारे एक्सेस ले लेते हैं, परमिशन ले लेते हैं गैलरी की, मीडिया की, सबकी तो वो परमिशन मांगते हैं, तो कहीं डेटा ब्रीच ना हो जाए, कहीं वो डेटा हमारा पर्सनल डेटा ना चुरा ले, थेफ्ट चोरी ना हो जाए, क्रेडिट कार्ड फ्रॉड आपने देखे होंगे बहुत सारे हो रहे हैं आजकल, तो उन सब की वजह से लोग नहीं कहीं ना कहीं हिचकिचाते हैं कि कहीं हमारे साथ ये सब चीज़ें ना हो जाएं। बिजनेस को तो चाहिए कि वो इन सब चीज़ों से प्रोटेक्ट करने के लिए कस्टमर को सिक्योरिटी दे ताकि कस्टमर का ट्रस्ट बचा रहे, लेकिन एक कमी आपको देखने को मिलती है security concern point of view से ई कॉमर्स।
नेक्स्ट है लैक ऑफ पर्सनल इंटरेक्शन, जो मैंने बताया कि आपका पर्सनल इंटरेक्शन नहीं होता है। शॉप पे जाते हैं पर्सनल आप इंटरेक्ट कर सकते हैं सेलर से, फेस टू फेस इंटरेक्शन होता है, फिजिकली आप टच करके प्रोडक्ट को एग्जामिन कर सकते हो एंड देन आप परचेज कर सकते हो, जो कि ऑनलाइन आपको नहीं मिलता। आपको वेट करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा सही आया नहीं आया, एंड देन आप प्रोसीड करोगे, उसको फाइनल डिसीजन ही रखना है या रिटर्न करना है। यहाँ पे नेक्स्ट जो आपकी लिमिटेशन है वो है शिपिंग एंड डिलीवरी इशू। कभी कभी आपने देखा होगा कि शिपिंग कॉस्ट बहुत ज़्यादा ले लेते हैं, प्रोडक्ट भले सौ रुपये का हो और वो कम से कम ढाई सौ दो सौ की शिपिंग लगा रहे हैं, तो जिसमें आपको लगता है कि नहीं सही नहीं है, शिपिंग कॉस्ट ज़्यादा है या डिले हो जाती कभी कभी प्रोडक्ट। जैसे मान लो मेरा एक टाइम था, मैंने ऑनलाइन बर्थडे था मेरा, तो मैंने बलून ऑर्डर किए थे, मैंने सोचा था थोड़ा डेकोरेट करके फ़ोटो वोटो खींच लूँगी, तो फिर क्या हुआ कि वो मेरा बर्थडे था सेवन मार्च को होता है, तो सेवन मार्च तक मैंने उम्मीद लगाई थी आ जाएगा, वो मुझे मिला ही नहीं सेवन मार्च को, और वो आया था आठ नौ मार्च को, जो कि मैंने फिर रिटर्न कर दिया। तो अब ये है ना, कोई खास दिन है, आप कोई इंतजार कर रहे हो उसी पे डिपेंड हो कि ऑनलाइन ही मंगाना है, नहीं आया तो रह जाना है, ठीक है। तो एक ये है डैमेज गुड्स जैसे आ जाते हैं ट्रांसपोर्टेशन के दौरान, तो कस्टमर और बिजनेस दोनों ही देखो फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं। आप भी फ्रस्ट्रेट हो जाते हो कि इतना महंगा गुड मंगाया है और वो डैमेज आया, और दूसरा जो बिजनेस है जिसने वो गुड्स भेजा है उसको भी कहीं ना कहीं क्या होता है फ्रस्ट्रेशन हो जाती है कि मैंने इतना अच्छा गुड इतने अच्छे तरीके से डिलीवर किया एंड देन टू ट्रांसपोर्टेशन की वजह से या लॉजिस्टिक्स की वजह से वो चीज़ ख़राब हो गई। तो डिलीवरी की जो भी दिक्कत है वो भी आपको ई कॉमर्स में देखने को मिलती है। नेक्स्ट है प्रोडक्ट क्वालिटी और रिटर्न। अब प्रोडक्ट क्वालिटी आप फिजिकली तो देख नहीं पाए परचेज करने से पहले कि अच्छी है या नहीं, तो अगर प्रोडक्ट क्वालिटी नहीं मीट करती है तो फिर आपको रिटर्न करना पड़ेगा, जिसकी वजह से कभी-कभी कस्टमर को क्या होता है डिससेटिस्फेक्शन होता है। लाइक मैंने कोई प्रोडक्ट परचेज किया और मुझे उम्मीद थी कि वो अच्छा आएगा और मेरे पास लास्ट मोमेंट का टाइम था, अब मुझे लगा कि वो ख़राब आया है, अब मुझे रिटर्न करना होगा, तो इसकी वजह से मुझे डिससेटिस्फेक्शन तो ऑफकोर्स होगा कि यार अब फिर वेट करो उतने दिन का, तो एक ये इशू है। नेक्स्ट है digital divide. Not everyone has equal access to internet and necessary digital skill for online shopping. The digital divide can exclude certain demographic from the benefit of e commerce. देखो डिजिटल डिवाइड मतलब है कि डिजिटल चीज़ों से लोगों को डिवाइड हो जाना होता है, मतलब कि आपको अगर इंफॉर्मेशन है ऑनलाइन शॉपिंग की देन गुड फॉर यू, आप अच्छे से उसे परचेस कर सकते हैं। लेकिन बहुत से ऐसे लोग होते हैं जिन्हें डिजिटल इन्फॉर्मेशन नहीं होती है, जैसे मेरी ही फैमिली में मेरे काफ़ी रिलेटिव्स हैं जिनको नहीं पता ऑनलाइन शॉपिंग कैसे होती है। तो अब इसका मतलब ये तो क्लियर हो गया ना कि वो लोग या वो जो कस्टमर बेस है वो उनकी रीच से बिल्कुल बाहर चला गया। तो एक ये डिसएडवांटेज देखने को मिलती है कि डिजिटली डिवाइड कर देते हैं एजुकेटेड जो डिजिटली लिटरेसी वाले हैं और अनएजुकेटेड। अनएजुकेटेड मैं सिर्फ डिजिटल लिटरेसी की केस में बोल रही हूँ, हो सकता है वो एजुकेटेड हो बाकायदा, लेकिन उन्हें डिजिटल नॉलेज नहीं है।
Limited sensory experience, limited sensory experience क्या है कि e commerce can not replicate sensory experience like trying on clothes, smelling perfumes और tasting food products. This can be a limitation, specially rely on sensory appeal. Sensory मतलब जितने भी सेंस ऑर्गन उनके केसेस में अगर आप देखो ना तो ई कॉमर्स उस चीज़ को नहीं है। आपको ये परफ्यूम है, जैसे हम लोग परफ्यूम लेते हैं तो आप हमेशा सोचते हैं कि यार ऑनलाइन परफ्यूम, या तो आपको उसका एक्सपीरियंस हो, लाइक आपने कोई परफ्यूम है यूज़ किया हो, आपको पता है ऐसा है, आप ऑनलाइन ऑर्डर कर लो दोबारा। लेकिन अगर आप पहली बार अगर परफ्यूम लेते हो ना, आप दुकान जाके ही परफ्यूम लोगे, क्योंकि आपको पता नहीं कि स्मेल कैसी आएगी, या तो फिर रिस्क पे लो, अच्छी आई तो ठीक, नहीं आई तो ठीक, ठीक है। फूड प्रोडक्ट में अगर आप ऑर्डर कर रहे हो तो आप तुरंत तो चखनी लोगे, लो भाई चख ले। दुकान में गए तो हो सकता है कि कोई चीज़ डालमो डालमो ली तो चख ली, देख ली, नहीं समझ में नहीं ली, पैक कराई। इसमें क्या है, आप टेस्ट नहीं कर सकते। पहले तो आपको लेना पड़ेगा, देन आपको देखना पड़ेगा। कपड़े तुरंत नहीं ट्राई कर सकते हो, मॉल वॉल गए जैसे तो ट्राई करके ले लिया, लेकिन यहाँ पे आप कपड़े तुरंत तो ट्राई कर नहीं सकते, मंगा सकते हो, देख सकते हो, समझ में आया तो ठीक, पता नहीं। डिपेंडेंसी ऑन टेक्नोलॉजी, देखो टेक्नोलॉजी पे हैवीली डिपेंड करता है। टेक्नोलॉजी पे कोई ग्लिचेस हो गया, सर्वर आउटेज हो गया तो बस हो गया तमाशा, खत्म हो गया आपका ऑपरेशन। मतलब कि टेक्नोलॉजी पे डिपेंड है पूरा। जैसे आपने देखा साइट क्रैश हो गई, कभी कभी हो जाता है टेक्निकल इशू, सर्वर डाउन होता है, पेमेंट फंस जाते हैं लोगों के। फ्लिपकार्ट पे तो मैंने बहुत देखा कि पेमेंट आता हाँ फंसता था, तो वो फिर है एक दिक्कत जिसकी वजह से लोग नहीं जाना चाहते इस फील्ड में। कंपटीशन है, मार्केट सेचुरेशन, देखो कंपटीशन ई कॉमर्स में है, ठीक है। एंट्री अब ईज है, मतलब कि बहुत सारे लोग आराम से ई कॉमर्स में ऑनलाइन बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, तो इससे क्या कंपटीशन बढ़ गया, नए बिजनेस के लिए चैलेंज है, अपने आप को स्टैंड आउट करा पाना, मार्केट शेयर को गेन कर पाना, जिसकी वजह से उनकी अपॉर्चुनिटी बढ़ने की ग्रोथ की वो लिमिटेड है। तो कॉम्पिटिशन वाला एक पॉइंट ऑब्वियसली अब लिमिटेशन है। ट्रस्ट और क्रेडिबिलिटी, अब आपको ही पता है ऑनलाइन ज़्यादा लोग ट्रस्ट नहीं करते, उनको लगता है कहीं हमारी इन्फॉर्मेशन ना लीक हो जाए, कहीं हमारे साथ चोरी डकैती ना हो जाए, तो फिर वो क्या है ई कॉमर्स पे इतना ज़्यादा बिलीव नहीं करना चाहते। तो ट्रस्ट इशूज़ हैं, अभी भी हैं। Regulatory and legal issues, e commerce को बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशन या लॉस हैं जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन को हो गया, टैक्सेशन हो गया, data privacy, internal trade, international trade follow करने पड़ते हैं, जिसकी वजह से कुछ लोगों को लगता है बड़ा ही बर्डन है, इससे अच्छा ऑनलाइन छोड़ो ऑफलाइन कर लो, तो एक ये भी है। लास्ट जो है customer support challenge, customer support in online environment can be challenging, specially when dealing with complex product inquiry और कस्टमर कंप्लेन। जैसे कस्टमर कंप्लेन करते हैं या कस्टमर सपोर्ट आपको चाहिए होता है, मैं अब बहुत ज़्यादा आपने देखा होगा कभी कभी तो कस्टमर सपोर्ट आपको हेल्प करते ही नहीं है, ठीक है। मान लो कभी आपके पास कोई प्रोडक्ट आ गया और आपने बहुत महंगा प्रोडक्ट ऑर्डर कर लिया और मान लो वो प्रोडक्ट आपको डैमेज मिला, तो फिर वो रिफंड कराने में, उसको रिप्लेस कराने में वो बहुत ज़्यादा कभी-कभी नाटक होता है, वो सुनते नहीं है। एक मेरे साथ तो बहुत बार फ्रॉड हुआ है फ्लिपकार्ट के थ्रू कि कुछ मंगाया, जैसे दो क्वांटिटी थी, आई एक क्वांटिटी, और फिर उनको बोला कि दो क्वांटिटी नहीं एक क्वांटिटी आई है, तो फिर वो कहेंगे हाँ ठीक है आपको रिजोल्यूशन दिया जाएगा, दो से चार दिन वेट करिए, फिर दो से चार दिन वेट करो, फिर रिजोल्यूशन दिया जाएगा, दो से चार दिन वेट करो, और फिर वेट करते करते सारा समय चला जाता है। फिर वो कहीं जाके अगर आप ट्विटर पे उनको कर दो ना कंप्लेन तो भले वो हेल्प कर देते हैं, अदरवाइज वो बहुत ही रेयर होता है कि वो अपनी एंड पे कुछ ज़्यादा हेल्प करते हैं।
क्योंकि मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस आपका डिफरेंट हो। ओके सो नाउ गाइज आज जिस टॉपिक को लेकर डिस्कस करेंगे हम वो है आपका consumer shopping procedure on internet ठीक है? तो ये काफ़ी इजी टॉपिक है और ये आपकी लाइफ से डेली लाइफ से रिलेटेड टॉपिक है कि आप किस तरीके से ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, उसका पूरा प्रोसेस क्या है वो है, ठीक है? तो अपने आप को इमेजिन कर ले सकते हैं आप, ताकि आप इसको ईजी अंडरस्टैंड कर पाएँ। जो यूनिट टू है वो बी टू सी पे फोकस करती है that is business to consumer या बिजनेस टू कस्टमर आप कह सकते हैं। इसके कॉन्टेक्स्ट में जो भी टॉपिक्स हैं आपके वो आपको यहाँ पढ़ने हैं कि बिजनेस और कस्टमर जो है वो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के थ्रू कैसे आपस में क्या है कनेक्टेड है या कौन कौन सी सर्विसेज वो ले रहा है। जिसमें पहला है आपको आपको पता है आप क्या करते हो, ऑनलाइन शॉप करते हो, ठीक है। तो पहला है कि ऑनलाइन शॉपिंग आप कैसे करते हो और क्या पूरा प्रोसेस है। तो पहला आपका हो जाएगा identification of needs and want. Like अगर आपको ऑनलाइन शॉपिंग भी करनी है तो आपकी कोई ज़रूरत होगी या आपकी कोई चाहत होगी जिसके लिए आप क्या करना चाह रहे हो, वो पूरा शॉपिंग का प्रोसेस जो है वो इनिशिएट करोगे। ओके, सो जो पहला है आपका कि प्रोसेस कहाँ से शुरू होता है, तो प्रोसेस की इनिशिएशन जो है वो हो जाती है वहां से जहां से आपकी नीड या वांट जो है वो शुरू होती है। लाइक like, अगर आपको कोई चीज चाहिए तो आपको उसकी जरूरत होगी या कभी-कभी आपको डिजायर भी होती है, मतलब जरूरत नहीं है लेकिन हाँ आपको मतलब है कि यार बस मिल जाए, तो आप क्या करते हो फिर उसको सर्च करोगे एंड देन ही आपका जो प्रोसेस होगा शॉपिंग का वो स्टार्ट होता है। जैसे कि आपको कोई नीड है, लाइक अभी मुझे पेन टैब की नीड है फॉर ताकि मैं न्यूमेरिकल्स वाले टॉपिक्स को पढ़ा पाऊँ, ठीक है, तो वो नीड है मेरी और मुझे फिर उसके लिए फिर मैं क्या करूँगी, प्रोसेस जो है वो शुरू करूंगी। अब ये एडवर्टीजमेंट के थ्रू आपको हो सकता है कि मतलब आपकी नीड कहाँ से आई, हो सकता है आपने कोई एडवर्टीजमेंट देखा उसकी वजह से आपको लगा कि हाँ ये मुझे चाहिए, या कोई रिकमेंड आपको किसी ने कर दिया, लाइक ब्यूटी प्रोडक्ट लोग रिकमेंड कर देते ये लगाओ इससे तुम्हारी स्किन अच्छी हो जाएगी, तो वो आपकी वहां से एक अर्ज आ गई हाँ मुझे खरीदना है, ठीक है। तो ये हुआ शुरुआत की आपको कोई नीड लगी तो आपने प्रोसेस शुरू किया। देन आप क्या करोगे, इंफॉर्मेशन गैदरिंग शुरू करोगे, मतलब कि उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन जो होगी वो आप सर्च करोगे कि जो भी सर्विस में आप इंटरेस्ट हो, लाइक मैं पेन टैब खरीदना चाहती हूँ तो मैं इंटरनेट पे सर्च करूंगी उस प्रोडक्ट के बारे में कि वो प्रोडक्ट कैसा है, क्या उसके फीचर्स है, अलग अलग वीडियोस देखूंगी ताकि मैं समझ पाऊँ कि किस किस तरह की पेन टैब अवेलेबल है, क्या क्या प्राइस में अवेलेबल है और किस किस वेबसाइट में मुझे ये मिल जाएगा। नेक्स्ट है ऑनलाइन सर्च करेंगे आप, जब आपने इन्फॉर्मेशन गैदर कर ली इस प्रोडक्ट के बारे में, उसके डिस्क्रिप्शन के बारे में, आपने रिव्यूज देख लिए, आपने प्राइस कंपेयर कर लिए कि अलग अलग वेबसाइट पे क्या क्या चीजें हैं, फिर आप क्या करोगे उसको गूगल पे जाके सर्च करोगे उस प्रोडक्ट को उस रेलिवेंट वेबसाइट पे जहां पे आपने देखा कि ये प्रोडक्ट मुझे मिल जाता। लाइक मैंने देखा कि मुझे वो अमेजॉन या फ्लिपकार्ट पे मिल जाएगा, तो मैं अमेजॉन फ्लिपकार्ट में जाके उसमें कीवर्ड एंटर करूंगी पेन टैब और फिर मैं सर्च करूंगी। नेक्स्ट होगा आपका विजिटिंग रिटेल वेबसाइट। फिर आप क्या करोगे, एक बार जब आपने गूगल पे सर्च कर लिया और वेबसाइट आपको रेलिवेंट जो भी जहां पे वो पेन टैब अवेलेबल होगा वो मुझे सर्च में दिखा देगा, लाइक गूगल है, मीशो हो गया, या सॉरी अमेजॉन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, गूगल हो गया, वो मुझे दिखाएगा कि यहाँ यहाँ अवेलेबल है। फिर मैं क्या करूँगी, जहाँ से मुझे लगेगा मुझे खरीदना चाहिए, मैं वहाँ पे जाके उस प्रोडक्ट को ब्राउज करूँगी, देखूँगी उसके फीचर क्या, कैसे इमेज है, किस तरीके से वो वहाँ पे अवेलेबल है। फिर मैं प्रोडक्ट का सिलेक्शन करूँगी, लाइक मुझे बहुत सारे पेन टैब दिखाएगा वो, तीन चार पेन टैब ऑफकोर्स अच्छे अच्छे कंपनी के, अलग अलग ब्रांड के, अलग अलग कैटेगरी के दिखाएगा, अलग अलग प्राइस के दिखाएगा। तो मुझे जिस तरीके की जरूरत है उस हिसाब से मैं उसको अपने कार्ट में ऐड कर लूंगी। शॉपिंग कार्ट में मैंने ऐड किया। अब क्या हुआ, जब आपने शॉपिंग कार्ट में ऐड किया तो अगर आपका ऑलरेडी अकाउंट है तो वहां से आप डायरेक्ट बाय करोगे, लेकिन नहीं है तो आपको अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा या आपको लॉग इन करना पड़ेगा। फिर आप लॉग इन करोगे, अपना एड्रेस एड्रेस डालोगे, पेमेंट डिटेल डालोगे, फिर प्रोडक्ट को जब आपने कार्ट में ऐड कर लिया, अकाउंट लॉग इन डायरेक्ट ऐड करके खरीद लोगे, नहीं है लॉग इन करोगे, कार्ट में ऐड करोगे, उसके बाद उसको फिर रीचेक करोगे कि प्रोडक्ट जो आपने सेलेक्ट किया वही है, क्वांटिटी सही है, प्राइस क्या है, जो है वो आप उस पर एग्री कर रहे हो या नहीं। फिर आपने क्या किया, उस प्रोडक्ट की जितनी भी इंफॉर्मेशन है उसको एक बार फाइनल पेमेंट करने से पहले चेकआउट कर लिया, देन आपने पेमेंट कर दी। पेमेंट करने के तरीके हो सकते हैं credit card, debit card, digital wallet, जिससे आप करना चाहो। फिर आपका ऑर्डर कंफर्म हो जाएगा, लाइक आपने ऑर्डर प्लेस किया, ऑर्डर कंफर्म हुआ आपका। देन क्या होगा, shipping and delivery. Shipping and delivery क्या है, फिर वो आपको प्रोडक्ट शिप कर देंगे या डिलीवर हो जाएगा। फिर आपको जब प्रोडक्ट मिल जाएगा आप उसको इंस्पेक्ट करोगे, मतलब देखोगे वो सही कंडीशन में आया है या नहीं आया। फिर वेबसाइट पे जाकर उसका रिव्यू डालोगे, रेटिंग करोगे और रिटर्न एंड कस्टमर सर्विस। फिर अगर आपको लगता है कि प्रोडक्ट आपकी नीड के अकॉर्डिंग नहीं था या आपकी जो भी प्रेफरेंस उसके मैच नहीं करा, तो फिर आप क्या करोगे, कस्टमर सर्विस को कॉल करोगे या फिर खुद ही रिटर्न सेल्फ सर्विस करके प्लेस कर दोगे। ये पूरा प्रोसेस आपकी लाइफ का प्रोसेस आप डेली करते हो। जब भी आप कोई प्रोडक्ट ऑर्डर करते हो उससे पहले आप पूरी रिसर्च रिसर्च करते हो, वेबसाइट पे जाते हो, प्रोडक्ट को देखते हो, समझते हो ठीक है नहीं है, कंपेयर करने के बाद सेलेक्ट करके कार्ट पे ऐड किया, अकाउंट नहीं है तो अकाउंट क्रिएट किया, फिर ऐड किया, देन आपने फाइनल उसको एक बार देख लिया कि सब सही है, फिर पेमेंट कर दी, आपको प्रोडक्ट रिसीव हो गया। रिसीव होने के बाद भी उसको रीचेक कर लिया, सही है नहीं है, सही है तो रखो, नहीं है तो भैया रिटर्न करो, ठीक है। तो ये पूरा प्रोसेस मैंने आपको बता दिया क्या। तो नाउ गाइज आज इस टॉपिक को लेके बात करेंगे जो आपके सिलेबस में है, वो है product in B to C model, मतलब कि बिजनेस टू कंज्यूमर मॉडल में प्रोडक्ट्स कौन कौन से हैं जिसकी डीलिंग होती है, मतलब कौन से प्रोडक्ट है जो बिजनेस आपको बेचता है। बहुत ईजी टॉपिक है, हलवा है, कुछ है नहीं। जब एक बार मैं बता दूंगी कौन कौन से प्रोडक्ट, आप खुद सोचोगे कि ये क्या है। तो ये देखो कि बी टू सी मॉडल में आपको क्या क्या प्रोडक्ट सेल करता है एक बिजनेस एक इंडिविजुअल कंज्यूमर को, वो सारी चीजें आएंगी। जैसे कि आप क्या क्या खरीदते हो ऑनलाइन, आप इलेक्ट्रॉनिक्स के सामान खरीदते हो like headphone, smartphone, camera, electronic gadgets, तो इस कैटेगरी के सामान आपको एक बिजनेस बेचता है कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स के। अपैरल एंड फैशन के बेचता है, लाइक फुटवेयर हो गया, क्लोथिंग हो गया, एसेसरीज हो गया, फैशन आइटम्स हो गए, ये सारी चीज़ें भी आपको एक बिजनेस या एक स्टोर जो है वो आपको बेचता है। तो जो भी आप सामान खरीदते हो एक बिजनेस से वही है आपका बी टू सी मॉडल के प्रोडक्ट। सो कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स में क्या आएगा, फैशन अपैरल में क्या आएगा, आपकी एसेसरीज हो गया, फुटवेयर हो गया, कपड़े हो गए, इयरिंग्स हो गई, ये सारी चीज़ें ये सब इस कैटेगरी में आएंगी। नेक्स्ट जो कैटेगरी बेचते हैं वो लोग वो है होम एंड किचन अप्लाइंसेज, मतलब होम के अप्लाइंसेज जो भी आप ले रहे हो, वॉशिंग मशीन वगैरह ये सब।
किचन के अप्लायंसेज जो भी ले रहे हो, कॉफ़ी मेकर, अवन वगैरह, ये सब। फूड एंड ग्रॉसरीज एक बिजनेस आपको सेल करता है इंडिविजुअली, लाइक आपको अगर कोई प्रोडक्ट ऑर्डर करना है, ठीक है, फूड हो सकता है, मतलब कि रेडीमेड फूड हो सकता है या फिर कोई भी मसाले और दाल, ये सारी चीज़ें, तो वो आप खरीद सकते हो। टॉयज एंड गेम्स में आपके जितने भी video game, board game, gaming console है, ये सब भी आपको एक बिजनेस बेचते हैं, तो ये वाली कैटेगरी याद रखना। ब्यूटी एंड पर्सनल केयर में कौन सी कैटेगरी आ जाएगी? ब्यूटी एंड पर्सनल केयर में आपके कॉस्मेटिक हो गया, स्किन केयर प्रोडक्ट हो गया, ग्रूमिंग टूल्स हो गया, हेयर प्रोडक्ट हो गए, कलर एंड ऑल, ये सारी चीज़ें, ये भी बी टू सी मॉडल के प्रोडक्ट हैं जो आपको बिजनेस डायरेक्टली सेल करते हैं। नेक्स्ट है furniture and home decor. Furniture में क्या हो सकता है? Sofa, chair, table, rugs, wall art, homes etcetera. Books, music, media में आपकी e books, physical books, CD, DVD, ये सारी चीज़ें आ जाएंगी। स्ट्रीम लाइन सब्सक्रिप्शन जो आप लेते हो वो सारी चीज़ें। नेक्स्ट एक कैटेगरी जो आपको सेल करते हैं वो है हेल्थ एंड वेलनेस प्रोडक्ट की। हेल्थ एंड वेलनेस प्रोडक्ट में क्या हो जाएगा? बेसिकली हेल्थ के जितने भी प्रोडक्ट हैं, विटामिन, सप्लीमेंट, फिटनेस, ये सब भी आजकल आप देखते हो ऑनलाइन आपको मिल जाते हैं, तो वो सारी चीज़ें। ज्वेलरी एसेसरीज में jewellery, watches, hand bag, watch, clutches वगैरह। स्पोर्टिंग गुड्स क्या हो सकते हैं जो कि स्पोर्ट्स से रिलेटेड हो, एसेसरीज स्पोर्ट्स की, ठीक है, जो भी एथलेटिक अपेरल होते हैं, जो कपड़े हो गए वो हो गया। ऑटोमेटिक, ऑटोमोटिव प्रोडक्ट हो गया। Consumer buy automotive product, automotive product क्या हो जाए, जैसे कि कोई भी प्रोडक्ट, बाईसाइकिल हो गया, कार हो गई, उसका कोई भी पार्ट, एसेसरी, टायर, ठीक है, वो सारी चीज़ें। इवन व्हीकल भी अगर आप खरीद रहे हो वो हो गया। इलेक्ट्रॉनिक्स एसेसरीज भी कैटेगरी है एक जो वो आपको बेचते हैं, like chargers, cable, screen product, ये सारी चीज़ें आ जाएंगी। स्टिल और भी बहुत सारी कैटेगरी जो आपको लगती होंगी कि आपको आती हैं, उसे आप यहाँ पे लिख सकते हैं। So hello everyone, as you all know, this is Niharika Tiwari. So guys, we are back with another video related to series of essentials of e-commerce, and in this part we are going to cover next topic. So इससे पहले वाले पार्ट्स अगर आपने नहीं देखे हैं तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाके उसे जरूर चेकआउट करेंगे। यूनिट टू के टॉपिक्स हम डिस्कस कर रहे हैं, syllabus as per your new education policy है, ठीक है। इंस्टाग्राम, टेलीग्राम में ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram group आपको अगर ज्वाइन करना है नोट्स के लिए तो कॉमर्स ग्रुप SWNT ही ज्वाइन करेंगे, ठीक है। अगर कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी सजेशन उसे कमेंट सेक्शन में जरूर दे देंगे। वीडियो के एंड में वीडियो को शेयर करेंगे। ये सारी चीजें मैंने बता दी हैं। अब वीडियो के एग्जैक्ट कंटेंट के साथ स्टार्ट करते हैं। So without any further delay let's start this video. So now guys, आज इस टॉपिक को लेकर डिस्कशन हम करने वाले हैं वो है आपका ऑनलाइन ट्रैवल टूरिज्म सर्विसेज, ठीक है। ई कॉमर्स की बात हो रही है, मतलब कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जो आपको buying and selling of goods and services में हेल्प कर रहा है। कॉमर्स में मैंने डिस्कस किया था कॉमर्स होता क्या है बेसिकली, और ऑक्सिलरीज मतलब कॉमर्स है वो दो चीज इन्वॉल्व करता है, एक trade that is buying and selling, and auxiliaries to trade मतलब कि जो चीज आपके ट्रेड को कन्वीनियंट बनाती है, लाइक बैंकिंग, इंश्योरेंस वगैरह। तो इसमें आपकी कैटेगरी आती है ट्रैवल एंड टूरिज्म। डिस्कस करेंगे कि ये जो सर्विस है जो आपको ऑनलाइन मिल रही है कि अगर आपको कहीं घूमने जाना है या कहीं टूर पे जाना है तो ऑनलाइन आप अब क्या कर सकते हो, उस चीजों को अप्लाई कर सकते हो, उस चीज़ों को एक्सप्लोर कर सकते हो। बहुत सारे लोग हैं, मतलब बहुत सारी एक जैसे मेक माई ट्रिप आपने देखा होगा, ये क्या करता है, आपकी पूरी ट्रिप आपने लोकेशन सर्च की, वो पूरा पैकेज बना के दे देगा, कहाँ कहाँ घूम सकते हैं, अगर आपको लेके जा रहे हैं क्या क्या होगा, कौन सा होटल होगा, वगैरह वगैरह वगैरह। तो ऑनलाइन इन सब चीज़ों में भी आपको एक कंज्यूमर को क्या किया जा रहा है, इस इंडस्ट्री को जो कि आपकी ट्रैवल टूरिज्म वाली इंडस्ट्री वो भी क्या कर रही है, अट्रैक्ट कर रही है। तो अब हम डिस्कस करने वाले हैं कि ऑनलाइन ट्रैवल टूरिज्म सर्विसेज क्या है। Online travel tourism services refers to range of services and platform available on internet that cater to travellers need, from trip planning and booking to travel related information and support. मतलब कि ऑनलाइन ट्रैवल टूरिज्म क्या है, इसमें बहुत सारी सर्विसेज आती हैं, बहुत सारी रेंज ऑफ सर्विसेज है जो आपको इंटरनेट में मिलती है, जो एक ट्रैवलर्स की नीड, मतलब ट्रैवल कौन है, जो घूमना चाहता है, उसकी नीड को क्या करते हैं, टारगेट करते हैं, पूरा करते हैं। जैसे कि आप कहीं घूमना चाहते हो तो आपकी पूरी ट्रिप को प्लानिंग करेंगे, जो भी बुकिंग होगी होटल की, जहां आप जाना चाहते हो वो पूरा रेस्टोरेंट वगैरह, कार वगैरह, वो सब क्या करेंगे, वो बुक करेंगे। Booking to travel related information and support, और आपको सपोर्ट भी करेंगे। These services have revolutionized the revolutionized the way plan people plan and experience their travel, offering convenience, choice and flexibility. अच्छा देखिए, ये ऑनलाइन है, तो अब तक का जो भी आपका मेथड था, लाइक पहले क्या होता था, ऑनलाइन तो आप ना टिकट बुक कर सकते थे और ना ही आपके पास इतने ऑप्शंस होते थे कि आप ऑनलाइन होटल्स अभी घर बैठे सर्च कर लो और देन वहाँ पे बुकिंग करा लो और वहाँ पे जाके चले जाओ और इंजॉय करो, या फिर कोई हो जो आपकी पूरी ट्रिप आपके बजट के अकॉर्डिंग प्लान कर दे, ऐसा कुछ नहीं था। बट आज आप इस तरीके की चीज़ों को एक्सपीरियंस कर पा रहे हो, जिसकी वजह से आपके पास बहुत सारी चॉइस हैं, इतने होटल्स हैं जिसमें आपको सेलेक्ट करना है कि आपके अकॉर्डिंग क्या बेस्ट है, ठीक है। तो सिंपल है, इसमें कौन कौन सी सर्विसेज है ये पूछेगा आपका पेपर कि ऑनलाइन ट्रैवल टूरिज्म आपको कौन कौन सी सेवा या सर्विसेज देता है। पहला है बुकिंग फ्लाइट। बुकिंग फ्लाइट क्या है कि traveller can search for, compare and book flights online. आप क्या कर सकते हो, फ्लाइट्स को ऑनलाइन बुक सर्च कर सकते हो। पहली बात तो आप जिस फ्लाइट से जाना चाहते हो, ठीक है, उसको आप सर्च कर सकते हो, कंपेयर कर सकते हो कि किस फ्लाइट का खर्चा कितना है उसी लोकेशन पहुंचाने का, और फिर ऑनलाइन उसको बुक कर सकते हो। अब घूमने जाना तो ऑफकोर्स आप कोई ना कोई मोड सेलेक्ट करोगे जाने का, तो बुकिंग फ्लाइट्स आपको एक पहली सर्विस दे देता है कि ऑनलाइन आपको जहां जाना है वहां के लिए फ्लाइट, एयरलाइंस वगैरह आप क्या करो, बुक करो, वो भी कंपेयर करके कि आपके प्राइस पे बेटर ऑप्शन आपके लिए क्या है। नेक्स्ट है अकोमोडेशन। अकोमोडेशन क्या है कि ऑनलाइन ट्रैवल सर्विसेज जो होती है वो access to vast database of hotel, resort, vacation rentals, hostel and other lodging option. मतलब कि आप कहीं घूमने जा रहे हो तो जहां आप घूमने जा रहे हो वहां पर रहने के लिए भी तो आपको जगह चाहिए होगी, तो बहुत सारा डेटा आपको लाके दे देता है, अलग अलग होटल का, रिजॉर्ट्स का, जो ऐसे वेकेशन वाले होते हैं प्लेस जहाँ पे आपको रेंट पे रूम मिलते हैं, हॉस्टल हो गए, मतलब जहाँ पे भी आपके ऑप्शंस हैं वो वैरायटी ऑफ ऑप्शंस आपको दे देता है, उसके डिस्क्रिप्शन, डिटेल्स, प्राइस, रिव्यू सब कुछ। अब आपको क्या करना है, रिजर्वेशन करने से पहले एक बार एनालाइज करना है एंड देन उस पर उस ऑप्शन के साथ जाना है, ठीक है। तो घूमने से स्टार्ट किया, पहले हमने टिकट बुक करी, रहना कहाँ है वो आपको एक सर्विस ऑनलाइन मिल जाएगी यहाँ पे। नेक्स्ट है कार रेंटल्स।
Traveler can book rental car for their trip, selecting the type of vehicle, rental duration and pick up drop location through online platform. और ऑनलाइन आप कार भी इवन कर सकते हो, लाइक आप कहीं ट्रिप में गए और आपको कहीं उसी के आसपास के एरिया घूमनी है, लाइक मेरे फ्रेंड जो है वो गोवा गए थे तो उनको आसपास की जगह घूमनी थी, तो उन्होंने क्या की थी, कार को रेंट कर ली थी, जिसको चलानी आती है चलाओ, नहीं आती तो ड्राइवर ले लो। और किस तरीके की कार चाहिए, मतलब फोर सीटर चाहिए, सिक्स सीटर चाहिए, सेवन सीटर चाहिए, कितने देर के लिए चाहिए, कहाँ से उठाएगी, कहाँ पे छोड़ेगी, वो सारा चीज़ आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के थ्रू क्या कर सकते हो, सेलेक्ट कर सकते हो। वेकेशन पैकेज आपको पता है मेक माई ट्रिप जो है वो पूरा वेकेशन पैकेज ही आपके डिजाइन कर सकता है। तो tour travel and tourism services में सबसे जो सारी चीज़ें आपको करने की भी जरूरत नहीं है, ये आपको पूरा पैकेज ही डिसाइड कर लेगा कि फ्लाइट कितने की होगी आपके पैकेज के हिसाब से, आपके बजट के हिसाब से, कहाँ रहने का सही है आपके लिए, और बाकी भी जितनी भी एडिशनल चीज़ें हैं जो आपके चाहिए टूर और एक्टिविटीज़, लाइक कोई कहीं पे बंजिंग जंपिंग, कहीं की कुछ अच्छी फेमस चीज़ है तो वो चीज़ आप एक्सप्लोर करो, तो वो सारी चीज़ें आपको वो एक पैकेज बना के दे देगा, जो कि आपका पैसा भी बचाएगा कि आप सर्च करने की जरूरत नहीं है, आपको खुद ही एक पैकेज दे रहा है कि आप इस, इस, इस अगर आप मान लो बजट दस हज़ार तो इस पैकेज पे जाओ, दस हज़ार में क्या ही, पचास हज़ार तो इस जगह जाओ, चालीस हज़ार इस जगह जाओ, तीस है तो इस जगह जाओ। तो कॉस्ट सेविंग एंड कन्वीनियंस है। दस जगह दस हज़ार में मतलब आसपास की जो लोकल एरिया वो आप कवर कर सकते हो, लेकिन बड़ी जगह जा रहे हो तो वहाँ पे आपको ही पता है बहुत खर्चा आ जाता है। आपको जो कॉस्ट इफेक्टिव वे निकालो तो अलग बात है, लेकिन नॉर्मल बता रही हूँ। क्रूसेस क्या है कि travel interested in cruise vacation can browse and book cruise to various destination, often with the ability to choose cabin and online package. मतलब कि क्रूज वगैरह जो है वो आप, अ, क्या कर सकते हो, अगर आप इंटरेस्टेड हो कि मुझे क्रूज वेकेशन में जाना है तो वो आप, अ, सर्च, सर्च कर सकते हो, उसे बुक कर सकते हो, अलग अलग डेस्टिनेशन में जो आपको पहुंचा रहा है, जो केबिन में आपको बैठना है, जैसा भी आप करना चाहते हो वो सारी चीज़ें। Tour and activities like online travel platform जो है बहुत सारे आपको टूर्स, एक्टिविटीज, एक्सपीरियंस की एक लिस्ट बना के दे देता है जो आप बुक कर सकते हो एडवांस में। These include guide, city tour, adventure, excursion and culture experience and more. मतलब कि बहुत सारे जो tour and travel and tourism वाले होते हैं, एक सर्विस आपको ये रहती है कि अलग अलग, जैसे आप कहीं घूमना जा रहे हो, लाइक मनाली जा रहे हो तो वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें होंगी जो आप कर सकते हो, एडवेंचर होंगे, अलग अलग सिटी टूर्स हो सकती हैं। जैसे आप मान लो राजस्थान जा रहे हो तो जयपुर सिटी आपको घुमा दिया, ये वो, तो आपको एक पूरा वो लिस्ट दे देगा कि आप यहाँ यहाँ घूमिए, ये एक्सपीरियंस है जो आप कर सकते हो, कल्चरल ये प्लेसेस हैं, ये, अ, चीज़ विजिट कर सकते हो, तो वो भी आपको एक सर्विस यहाँ मिलती है online. Travel insurance, travel insurance मतलब क्या है, traveller can purchase travel insurance policy online to protect themselves against unexpected events such as trip cancellation, medical emergency and lost luggage. अगर मान लो एक ट्रैवल इंश्योरेंस भी होता है जो आपको प्रोटेक्शन देता है कि अगर मान लो आप ट्रिप पे गए और आपकी ट्रिप कैंसिल हो गई तो उसका इंश्योरेंस होगा, अगर अनएक्सपेक्टेड कैंसिल हो गई तो उसका आपको इंश्योरेंस है, आपको क्लेम कर सकते हो, मेडिकल इमरजेंसी के टाइम पे क्लेम कर सकते हो, लॉस अगर लगेज खो गया है तो इंश्योरेंस है अगर आपका तो वो आप क्लेम कर सकते हो।
नेक्स्ट जो यहाँ पे आएगा वो है आपका वीज़ा डॉक्यूमेंटेशन असिस्टेंस। देखो जितनी भी सर्विस आपको इसके अपार्ट भी आती है वो आप लिख सकते हो। ये मैंने दस बता दिए हैं आपको कि दस जो सर्विस हैं वो कौन कौन सी हैं, या इसके अपार्ट भी बहुत सारी सर्विस है जो आपको ट्रैवल टूरिज्म देता है, वो आप अपने पॉइंट पे ले सकते हो। Visa and documentation it is like आप कहीं जाना चाहते हो वहाँ पे आपको वीज़ा की जरूरत, पासपोर्ट की जरूरत है, तो उसमें आपको असिस्ट करेगा, हेल्प करेगा कि वीज़ा के लिए कैसे अप्लाई करो, पासपोर्ट को रिन्यू कराएं तो कैसे कराओ, ये सारी चीज़ें। करेंसी एक्सचेंज ट्रैवल कराएं, घूमने जा रहे हो, हो सकता है फॉरन जा रहे हो तो करेंसी एक्सचेंज होनी होगी, तो उसमें भी आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा करेंसी एक्सचेंज से रिलेटेड। ओल्डर जो ऑर्डर करना है अगर आपको foreign currency, prepaid travel card online आप कर सकते हो, जो कि ईजियर बना देगा आपको कि अगर आप ऑनलाइन मतलब अब्रॉड जाना चाहते हो तो आप कैसे पूरे फंड को या कैसे मैनेज कर सकते हो अपने पूरे फाइनेंस को। ट्रैवल रिव्यूज और रिकमेंडेशन, कहीं भी जा रहे हो आपके पास पता है आजकल रिव्यू है, रिकमेंडेशन है, जो आप चेक कर सकते हो कि लोगों को इस डेस्टिनेशन में क्या फील हुआ, क्या डेस्टिनेशन में अच्छी जगह है जहाँ पे मैं रह सकता हूँ, क्या एक्टिविटीज़ है जो लोग ने रिव्यू करी कि ज़रूर करनी चाहिए, और फिर आप वो कर सकते हो। तो online travel and tourism service क्या है, ऑफलाइन भी आप ट्रैवल टूरिज्म सर्विसेज हैं, लेकिन ऑनलाइन एज आपके थ्रू आपके हाथ में है कि आप इसके थ्रू ऑनलाइन इंटरनेट के थ्रू ये सारी चीज़ें अपने एंड में अपने कंफर्ट में क्या कर सकते हो, एक्सप्लोर कर सकते हो। और ये वैरायटी ऑप्शन देता है, एक जगह जाओगे कितने होटल बताएगा आपको, लेकिन अगर ऑनलाइन हो तो आप वैरायटी ऑफ ऑप्शन जो है वो सर्च कर सकते हो। तो ये कितनी ऑनलाइन आपको ट्रैवल टूरिज्म की सर्विसेज हैं जो मिल रही हैं वो आपको लिखनी है। आजकल आप लोग भी ऑनलाइन जैसे जाते हो कहीं पे तो ऑनलाइन आप भी बहुत बार सर्च करते हो, जानकारी लेते हो, और अगर आपको कन्वीनियंट लग रहा होता है किसी के थ्रू ट्रिप बुक कराना तो वो भी आप कराते हो, ठीक है। तो हमने ये डिस्कस किया जो कि आपके लाइफ से रिलेटेड है। आज इस टॉपिक को लेकर डिस्कशन करेंगे वो है आपका benefit of e commerce in travel and tourism. हमने इससे पहले वाले पार्ट में समझा था कि ट्रैवल एंड टूरिज्म में कौन कौन सी सर्विसेज हैं जो आपको मिलती हैं, जिसमें हमने देखा कि होटल्स की सर्विसेज हैं, आप होटल सेलेक्ट कर सकते हो, लाइक घूमने जा रहे हो तो ऑनलाइन टिकट बुक कर सकते हो, होटल ऑनलाइन सेलेक्ट कर सकते हो, ऑनलाइन एक्टिविटीज़ वगैरह का पैकेज बनवा सकते हो, और जो भी आप रिव्यू है, रेटिंग है वगैरह, ये सब चीज़ें आप एक्सप्लोर कर सकते हो। तो ई कॉमर्स का या फिर कहें कि ऑनलाइन अगर आपके पास ये सेवा है कि आप अगर कहीं घूमने जाना चाहते हो तो ऑनलाइन चीज़ों को आप बुक करा सकते हो, ऑनलाइन पूरा ट्रैवल और टूरिज्म का पैकेज जो है वो डिज़ाइन करा सकते हो। इसका क्या फ़ायदा है आपको? ऑनलाइन टाइम है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ज़माना है, तो लोग ऑनलाइन चीज़ें करते हैं, बुक करते हैं टिकट इवेंट, और पूरा जो पैकेज है वो डिज़ाइन कराते हैं। तो पहला तो है कि कन्वीनियंस है, मतलब कि e commerce had made travel planning and booking incredibly convenient. E commerce ने क्या कर दिया है, ऑनलाइन जो ई कॉमर्स है, जो ऑनलाइन जो सिस्टम है, उसने जो आपकी ट्रैवल की पूरी प्लानिंग, जहाँ घूमने जाना चाहते हैं उसकी पूरी प्लानिंग से लेकर उसकी बुकिंग तक बहुत ही ईजी करती है।
ट्रैवलर कैन रिसर्च डेस्टिनेशन, जहाँ घूमना चाहते हो सर्च करो, बहुत सारी जगह आएंगी। प्राइस कंपेयर कर सकते हो, हर जगह का क्या क्या प्राइस है उसके हिसाब से डिसाइड कर सकते हो कहाँ घूमने जाना है। रिजर्वेशन कर सकते हो अपने घर में बैठे बैठे कि मुझे ये मान लो ये होटल बुक करना है, ये टिकट बुक करनी है, ये रेस्टोरेंट का मतलब मैं यहाँ खाना खाने जाऊँगा ये बुक करना है। जो भी आप चीज़ें बुक कराना चाहते हो घर में बैठे बैठे कन्वीनियंटली करा सकते हो। किसी दुकान में जाने की, जो ट्रैवल टूरिज्म वाले लोग जो सेंटर है वहाँ जाके करवाने की ज़रूरत नहीं है, आप ऑनलाइन से करवा सकते हो। वाइडर चॉइस है, वाइडर चॉइस मतलब क्या है, online platform provide access to vast array of travel option including flight, hostel, vacation rental, rental, tours, activities. मतलब कि बहुत सारी चॉइस है आपके पास, बहुत सारे आपको ऑप्शंस दे देता है ट्रैवल के, लाइक कौन सी फ्लाइट आपको बुक करनी है, होटल कौन से हैं, होटल्स की भी वैरायटी है, फ्लाइट्स की भी वैरायटी है, रेंट कार रेंट पे है उसकी भी वैरायटी है कि अलग अलग कार इस इस रेंट पे मिलेगी, टूर है, एक्टिविटीज, तो बहुत सारी चॉइसेस आपको दे देता है जिसमें से आप अपना बेस्ट डील जो है वो सेलेक्ट कर सकते हो। ऐसे ऑफलाइन आप जाओगे भी तो आपको कितने ही ऑप्शन दे देगा, बट यहाँ आपके पास वैरायटी ऑफ ऑप्शन है, तो एक ये बेनिफिट है। प्राइस ट्रांसपेरेंसी, ऐसा तो नहीं है कि आपसे वो कुछ और चार्ज करेगा दूसरे वाले से कुछ और चार्ज करेगा, ऐसा नहीं होगा। जो प्राइस है वो आपको ट्रांसपेरेंटली दिख रहा होगा स्क्रीन पे, आप उसको आराम से कंपेयर कर सकते हो अलग अलग प्रोवाइडर से और डिसीजन ले सकते हो कि आपको किसके साथ जाना है, जिससे आप अपना एक कॉस्ट इफेक्टिव ऑप्शन जो है वो सेलेक्ट कर सकते हो। नेक्स्ट है आपका यूजर रिव्यूज एंड रेटिंग। जो ई कॉमर्स है उसके थ्रू जो ट्रेड एंड टूरिज्म है, ट्रैवल एंड टूरिज्म है सॉरी, उसमें क्या है आपके पास एक और ऑप्शन देखने को मिलता है, वो है रिव्यूज और रेटिंग। आप कहीं घूमने जाना चाहते हो तो उसके रिव्यूज देख सकते हो कि लोग गए हैं तो उनका क्या एक्सपीरियंस रहा है, या किसी रेस्टोरेंट में बैठ के खाना चाहते हो तो वहाँ का क्या एक्सपीरियंस रहा है लोगों का, उसकी क्या रेटिंग दी है। कहीं आपने अकोमोडेशन कहीं रहने का सोचा है उस होटल की क्या रेटिंग है, रिव्यू है, वो सारी चीज़ें आप ले देख सकते हो, उससे अपना बेटर डिसीजन ले सकते हो। कस्टमाइजेशन है कि ऑनलाइन ट्रैवल सर्विस अलाउ करता है ट्रैवलर को कि अपनी ट्रिप को खुद से पर्सनलाइज करें, मतलब कि किस टाइम पे उनको फ्लाइट चाहिए वो अपना सेलेक्ट कर सकते हैं, होटल के प्रेफरेंस क्या है, एक्टिविटीज़ क्या है, तो आप अपने अकॉर्डिंग जो अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग क्या है चीज़ों को कस्टमाइज करा सकते हो। आपको ये नहीं है कि मैंने गए हो वहाँ पे ऑफलाइन तो उसने कह दिया यही होटल हो सकता है, यही टाइम की फ्लाइट होगी, तो वो नहीं, आपके पास चॉइस है, आप सेलेक्ट करो कि आपके अकॉर्डिंग आपके प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग क्या आपके लिए सुटेबल है। टाइम एंड कॉस्ट सेविंग है, जाने की जरूरत नहीं है, आराम से घर में बैठे हो, बुकिंग कर रहे हो, जिससे क्या हो रहा है आपका टाइम और एफर्ट जो है वो सेव हो रहा है। या फिर अगर आप मेक माई ट्रिप कर लेते हो वो सारी चीज़ें आपके बिहाफ पे कर देता है, तो वहां पे भी आपका क्या हो रहा है, टाइम सेव हो रहा है, इवन कॉस्ट सेव हो रही है एज आप कंपेयर करके डिसीजन ले रहे हो, जो आपको ठीक लग रहा है कि मेरे बजट के अकॉर्डिंग सही बैठ रहा है, तो उस तरीके से आपके पैसे भी बच रहे हैं, तो कॉस्ट सेविंग भी है। नेक्स्ट है real time information. Real time information क्या है कि ट्रैवलर जो होते हैं वो एक्सेस कर सकते हैं real time information about flight schedule, weather condition, travel advisories, helping them make informed decision adjustment to their plan. Like real time on the time आज क्या इन्फॉर्मेशन चल रही है, क्या वेदर कंडीशन है जहाँ जाना चाहते हो, क्या ट्रैवल एडवाइजर्स हैं आपको जो दे रहे हैं, या फ्लाइट का स्केड्यूल क्या है, वो आप देख सकते हो ऑन द स्पॉट. ठीक है, रियल टाइम इन्फॉर्मेशन जो अभी चल रही है वो आपको इन्फॉर्मेशन वो दे देगा, जिससे आप डिसीजन ले सकते हो, या अगर आपको प्लान में कोई एडजस्टमेंट करना है तो वो कर सकते हो। तो ये भी एक बेनिफिट आपको देखने को मिलता है।
ग्लोबल रीच है, e commerce has open up the travel market to global audience. Traveller from around the world can book trip to destination they may not have consider before. आप यहाँ बैठे बैठे पेरिस का भी ट्रिप जो है वो बुक कर सकते हो। तो ऐसा नहीं है कि बस एक ही रीच है आपकी इंडिया पे, ऐसा नहीं है, आपकी ग्लोबल रीच है, वो हाँ लोग यहाँ तक का पूरा जो है वो डिसाइड कर सकते हैं, बुक कर सकते हैं। ये है लास्ट जो आपको देखने को मिलता है इसका सर जो मैंने यहाँ डिस्कस किया है, इसके अलावा और भी चीजें हैं जो आपको दिखेंगी। ये मैंने लास्ट जो मैंने यहाँ रखा है वो है पेपरलेस ट्रांजेक्शन, कि ई कॉमर्स जो है वो पेपरलेस ट्रांजेक्शन रिमूव करता है, मतलब कि टिकट जो है वो ऑनलाइन बुक है, तो पेपर टिकट की जरूरत नहीं है, वाउचर जो है वो आपको लेने की जरूरत नहीं है, वो ऑनलाइन आपके पास अवेलेबल है, जिससे क्या होगा, एनवायरनमेंट पे अच्छा इंपैक्ट पड़ेगा। क्यों? क्योंकि पेपर जो है वो वेस्ट होंगे, जिसका मतलब पेड़ कम कटेंगे, पेपर जो है वो कम वेस्ट होंगे, पेड़ कम कटेंगे, एनवायरनमेंट जो है वो आपका सस्टेन रहेगा, अच्छा रहेगा। तो ये हमने डिस्कस कर लिया है आपका। To cover this next topic that is e brokers meaning and services. So आपके जो NEP के अकॉर्डिंग आपका जो syllabus है उसमें ये मेंशन है कि ई ब्रोकर्स क्या होते हैं, इसकी क्या मीनिंग है और क्या सर्विसेज है या फैसिलिटीज कह लो कि वो आपको प्रोवाइड करते हैं, या उनके फंक्शंस भी आपको एग्जाम में पूछेगा तो भी आप ये लिख सकते हो, ठीक है। तो ई ब्रोकर्स, ब्रोकर्स आपको पता है क्या होते हैं। ब्रोकर्स को कहते हैं हम कि जो आपके बीच में रह के, जैसे आपने स्टॉक ब्रोकर देखा होगा, तो अगर आप डायरेक्ट कोई चीज खरीदना बेचना नहीं चाहते हो तो आप एक ब्रोकर को रख सकते हो। ब्रोकर क्या करेगा, एक बिचवानी जैसे नहीं तो बीच में एक फैसिलिटेटर का काम करता है। लाइक आपको उसको पता है कि आपको अपनी चीज बेचनी है, तो आपको जरूरी नहीं कि आप जाके अपने स्टॉक को बेचो, आप उसको ये जिम्मेदारी दे दो, वो कुछ पैसे आपसे लेगा, कुछ फीस आपसे लेगा और वो आपके बदले वो चीज कर देगा कि जो भी आपके शेयर है उसकी सेल परचेजिंग में वो डील करेगा और जो भी प्रॉफिट होगा वो आपको देगा, देन वो अपनी कमीशन लेगा। तो ई ब्रोकर क्या होते हैं, यही सारे काम जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के थ्रू अब हो रहे हैं। ऐसा प्लेटफॉर्म जो आपको हेल्प करता है कि आप जो भी इंडिविजुअल जो भी सिक्योरिटी है उसको खरीद पाओ, बाय कर पाओ, उसका एक प्लेटफॉर्म आपको प्रोवाइड करता है फाइनेंशियल मार्केट में, वो क्या होता है, ई ब्रोकर होता है। ई ब्रोकर शॉर्ट फॉर्म है इलेक्ट्रॉनिक ब्रोकर का। ये फाइनेंशियल सर्विस प्रोवाइडर्स हैं that facilitate online trading of various financial asset. Like आप ऑनलाइन ट्रेडिंग करना चाहते हो, ऑनलाइन अपने जो भी फाइनेंशियल एसेट्स हैं उनको बेचना चाहते हो, खरीदना चाहते हो, तो आपको एक प्लेटफॉर्म की जरूरत होगी। तो ये आपको एक प्लेटफॉर्म दे देता है। जैसे आप स्टॉक आप देख रहे हो, आप स्टॉक में आप जाते हो, रजिस्टर करते हो, तो वहाँ पे आपको बहुत सारी कंपनी के जो भी स्टॉक है, जो भी शेयर्स है, वो सब दिख रहे होते हैं। आपको परचेज करना है नहीं करना है वो आप सोचो, उसके हिसाब से आपको वो हेल्प करेगा, असिस्ट करेगा ट्रेडिंग में। Such as stock, bond, option, जो भी आप करना चाह रहे हो फाइनेंशियल एसेट की, जिसमें भी आप ट्रेडिंग करना चाह रहे हो, उसके लिए आपको एक प्लेटफॉर्म दिया जाता है इंडिविजुअल और इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर को। जो बाय करना चाहते हैं सिक्योरिटी को, मतलब खरीदना चाहते हो तो आप खरीद भी सकते हो वहाँ पे उस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के थ्रू। अगर आप बेचना चाहते हो अपनी सिक्योरिटी, उसको आप बेच भी सकते हो। E broker have gained popularity due to their convenience, accessibility and cost effectiveness compared to traditional brick and mortar brokerage firm. जो traditional brick and mortar brokerage firm होती है उनके कंपैरेटिवली अगर देखो तो ये कन्वीनियंट है। आपने घर में बैठ के एक प्लेटफॉर्म के थ्रू जो भी सिक्योरिटी खरीदनी उसे खरीद सकते हो, बेचनी है बेच सकते हो।
इजीली एसेसिबल है, आपने ऑनलाइन कनेक्शन चाहिए आपको, आप इजीली उसको कर सकते हो। कॉस्ट इफेक्टिव, आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, ट्रैवल करने की ज़रूरत नहीं है, समय बर्बाद करने की ज़रूरत नहीं है, आप आराम से जब आपको कन्वीनियंट लगे आप उसको खरीद या बेच सकते हो। तो ये क्या है, ई ब्रोकर्स है। ई ब्रोकर एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जो आपको हेल्प करता है अपनी चीज़ों को ट्रेड करने में, अपनी चीज़ मतलब कि जो भी शेयर्स है, जो भी फाइनेंशियल एसेट्स हैं उनको ट्रेड करने में। तो सर्विसेज क्या दे रहे हैं, बेसिकली ये ऑनलाइन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है, ऑनलाइन है ये प्लेटफॉर्म जहां पे आप ट्रेड कर रहे हो। E broker provide online trading platform that allow user to execute trade from the comfort of their homes and office. अपने घर से, अपने ऑफिस के कंफर्ट से जो भी ट्रेडिंग करनी है, चीज़ों को खरीदना है, बेचना, वो कर सकते हो। These platform offer real time market data, research tool and auto execution capability. ये जो प्लेटफॉर्म होते हैं आपको रियल टाइम मार्केट डेटा, मतलब अभी के टाइम पे क्या मार्केट में चल रहा है वो डेटा आपको लाके देते हैं, रिसर्च टूल्स लाके देते हैं जिससे आप रिसर्च कर पाओ अलग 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 जगह जहाँ पे आप इन्वेस्ट कर सकते हो या खरीद सकते हो या बेच सकते हो, वो आप रिसर्च कर सकते हो, बेटर एक इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी और एग्जीक्यूशन कैपेबिलिटी किस तरीके से आपको वर्क करना है। ओके गाइस, सो सेकंड जो आपकी सर्विस जो आपको ये ब्रोकर देता है दैट इज योर ऑनलाइन, हमने डिस्कस भी कर लिया। ये प्लेटफॉर्म है जो आपको ट्रेडिंग में हेल्प कर रहा है, that is buying and selling the financial security और एसेट। ठीक है, तो दूसरा है access to various asset classes. As आप एसेट्स की बाइंग एंड सेलिंग कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या है कि बहुत सारे एसेट की क्लासेस होते हैं, लाइक बहुत रेंज ऑफ एसेट क्लासेस होते हैं। लाइक आप इन्वेस्ट करना चाहते हो, स्टॉक्स खरीदना चाहते हो, बॉन्ड्स खरीदना चाहते हो, ऑप्शंस खरीदना चाहते हो, एक्सचेंज ट्रेड फंड्स वगैरह, म्यूचुअल फंड्स आपने सुने होंगे, फॉरेन एक्सचेंज एंड मोर। तो इस तरीके के wide range of asset classes के ऑप्शंस आपको देता है जिसपे आप क्या कर सकते हो, इन्वेस्ट कर सकते हो। User can diversify their investment portfolio by trading in these different assets type. ठीक है, इन सारे एसेट टाइप्स पे डील करके जो यूजर है वो अपनी इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो को क्या कर सकता है, डाइवर्सिफाई कर सकता है। मतलब आप अलग-अलग कैटेगरी में क्या कर सकते हो, इन्वेस्ट कर सकते हो। ओके, जो नेक्स्ट आपका आएगा यहाँ पे वो है रिसर्च एंड एनालिसिस। देखिए ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है तो एक बेटर जो सर्विस ये दे रहा है आपको वो है रिसर्च और एनालिसिस। आप बेटर डिसीजन ले सकते हो। आपको पता है आप अच्छा डिसीजन कब लेते हो, जब आप उस डिसीजन के रिगार्डिंग जितनी भी इंफॉर्मेशन है उसके बारे में रिसर्च करते हो, एनालाइज करते हो। तो अब पैसे वाली बात है यहाँ पे, अब पैसा इन्वेस्ट करने से पहले हर इंसान बहुत सोचता है कि ऐसा ना हो कि नुकसान हो जाए। ठीक है, तो कहीं भी इन्वेस्ट अगर आप कर रहे हो पैसा तो आपको रिसर्च करनी चाहिए, एनालाइज करनी चाहिए। उसके लिए आपको क्या चाहिए, टूल्स चाहिए। टूल्स कौन देता है आपको, ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म देता है। स्टॉक स्क्रीनर हो गया, टेक्निकल एंड एनालिसिस चार्ट्स वगैरह हो गए, फंडामेंटल एनालिसिस रिपोर्ट हो गए और इकोनॉमिक कैलेंडर हो गए। तो ये सारे ऑप्शंस, ये सारे जो भी आपको, अ, मतलब टूल्स हैं वो प्रोवाइड करता है ताकि आप बेटर रिसर्च कर पाओ, बेटर एनालाइज कर पाओ investment option and then you go ahead with that. Okay, next है कस्टमर सपोर्ट। कस्टमर सपोर्ट क्या है, जैसे कि आप देखते हो ऑनलाइन शॉपिंग करते हो तो वहां पे कस्टमर सपोर्ट मिलता है। ठीक है, कोई भी चीज आपने मंगाई उसमें कस्टमर सपोर्ट। सिमिलरली यहाँ पे आप बाइंग एंड ट्रेडिंग कर रहे हो तो यहाँ पे भी आपको कस्टमर सपोर्ट सर्विसेज मिलती है।
आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो उनके कस्टमर सपोर्ट को फोन के थ्रू, ईमेल के थ्रू, लाइव चैट के थ्रू। इसमें क्या होगा, वो आपको असिस्ट करेंगे, आपकी हेल्प करेंगे। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है आपके अकाउंट से रिलेटेड है या टेक्निकल इश्यूज आ रहा है आपको, या कोई जनरल ट्रेडिंग रिक्वायरमेंट आप जाना चाहते हो कैसे इन्वेस्टमेंट करना है या कैसे परचेज कर सकते हैं, क्या प्रोसेस है वगैरह, कुछ भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप उनको क्या कर सकते हो, कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो ये एक सर्विस है जो आपको ऑनलाइन मिल रही है। नेक्स्ट है एजुकेशनल रिसोर्सेज। एजुकेशनल रिसोर्सेज मतलब क्या है कि अगर आप ट्रेडिंग इन्वेस्टमेंट में करना चाहते हो तो आपको नॉलेज चाहिए। नॉलेज के लिए आपको कुछ रिसोर्स चाहिए होंगे जो आपको उसके बारे में इन्फॉर्म कर पाए, आपको प्रोफिशिएंट बना पाए, ठीक है। तो सम ई ब्रोकर्स, कुछ ई ब्रोकर्स ऐसे हैं जो आपको educational resource like webinars conduct कराते रहते हैं time to time, articles, investment guides, tutorials, ये सारी चीजें जिससे आप क्या हो पाओ, नॉलेज ले पाओ कि कैसे ट्रेडिंग होती है और कैसे मैं करूँ जिससे मुझे ज्यादा से ज्यादा क्या हो पाए, बेनिफिट हो पाए, ठीक है। तो नेक्स्ट है आपका यहाँ पे मोबाइल ऐप्स। अच्छा, मोबाइल ऐप्स एप्लीकेशंस भी ऑफर करते हैं बहुत सारी ई ब्रोकर्स। मोबाइल एप्लीकेशन जो अलाउ करता है यूजर को कि वो ट्रेड करे, अपना पोर्टफोलियो जो है वो आसानी से मैनेज कर सकते हो, स्मार्टफोन टैबलेट के थ्रू आप ट्रेड कर सकते हो। ये क्या है, फ्लेक्सिबिलिटी है, एक्सेसिबिलिटी है, जहाँ बैठे हो वहाँ बैठ के आराम से क्या कर रहे हो, ट्रेडिंग कर रहे हो, ये ऑप्शन है। नेक्स्ट है सिक्योरिटी। अच्छा, बहुत सारे ई ब्रोकर सर्विस जो है वो सिक्योरिटी पे बहुत काम करते हैं, मतलब कि ऐसा ना हो कि आपकी पर्सनल फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन लीक हो जाए, ठीक है, वो सारी चीज ना हो पाए, तो इसके लिए आपको सिक्योरिटी मेजर्स देते हैं, वो आपको प्रोटेक्ट करते हैं। Encryption, multi factor authentication, fraud detection system, ये सारी चीजें वो प्रोवाइड करते हैं। जैसे कोई भी फ्रॉड हो रहा है उसको डिटेक्ट कर लेगा वो सिस्टम, ठीक है। और ऑथेंटिकेशन मतलब कि वेरीफाई करने के लिए बहुत सारे फैक्टर वो यूज करेगा जिससे वो वेरीफाई करेगा कि ये आप ही हो, तो वो सारी चीजें हैं। अगर ट्रेड में भी इन्वेस्ट करो तो वो ऑथेंटिकेशन होगा कि कहीं ऐसा ना हो कि फ्रॉड हो जाए आपके साथ, तो वो एक सर्विस है जो आपको ये ट्रेडिंग जो है, जो ई ट्रेडिंग है वो आपको प्रोवाइड कर रही है, या फिर ई ब्रोकर्स आप कह सकते हो। कमीशन एंड फीस, ये जो ई ब्रोकर होते हैं वो फीस और कमीशन तो चार्ज करेंगे। भाई इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप ऑनलाइन ट्रेडिंग कर सकते हो, बेच सकते हो, स्टॉक खरीद सकते हो, तो ऐसा तो है नहीं कि वो फ्री में दे रहे हैं, कुछ होते हैं जो फ्री में आपको दे सकते हैं, लेकिन कमीशन या फीस चार्ज करते हैं वो अपनी सर्विसेज के लिए, जो वेरी कर सकता है, कुछ ज्यादा करे कुछ कम करे, तो it can vary, right. Some broker offer commission free trading for certain types of investment account, और कुछ होते हैं ब्रोकर जो कुछ टाइप्स ऑफ इन्वेस्टमेंट, मतलब कुछ इन्वेस्टमेंट हो गया जिसके स्पेसिफिक टाइप के या कुछ अकाउंट स्पेसिफिक अकाउंट्स पे वो फ्री कमीशन ट्रेडिंग आपको देते हैं, तो वो भी एक बेनिफिट आपको निकल के आता है। तो यहाँ पे बेसिकली आपको डिस्कस क्या करना था, यहाँ पे आपका जो था कि ई ब्रोकर्स क्या होता है, जो कि हमने डिस्कस किया, एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आपको सर्विस या फैसिलिटी मिलती है ऑनलाइन ट्रेडिंग की। नेक्स्ट आता है क्या क्या बेनिफिट्स हैं जो आपको ये प्रोवाइड कर रहा है, तो हमने वो डिस्कस कर लिए। एडवांटेज में भी इसको लिख सकते हो, फंक्शंस में भी लिख सकते हो, ताकि ये आपका क्वेश्चन अगर किसी तरीके से भी पूछा जाए वो आपका कवर हो जाए। आज इस वीडियो में टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं वो हमने ट्रैवल एंड टूरिज्म वाला टॉपिक पूरा कर रहे थे, और सिलेबस में एक नेक्स्ट टॉपिक आता है वो है कि ई कॉमर्स का क्या इम्पैक्ट है ट्रैवल और टूरिज्म में। मतलब कि आपको पता है ट्रैवल एंड टूरिज्म में भी ऑनलाइन चीज़ें जो है वो इम्प्लीमेंट हो गई।
ऑनलाइन आप चीज़ों को टिकट को बुक कर सकते हो, ऑनलाइन आप अपना होटल बुक कर सकते हो, ऑनलाइन अपना पूरा ट्रैवल का पैकेज डिज़ाइन करा सकते हो। तो क्या इसका असर है ऑनलाइन जो हो गया है ट्रैवल एंड टूरिज्म, तो इस ऑनलाइन का क्या असर आया है ट्रैवल एंड टूरिज्म वाली इंडस्ट्री में, क्या उसमें फ़र्क देखने को मिलता है वो हम समझेंगे। तो है हमारे पॉइंट यहाँ पे कि disruption of traditional travel agent. देखो भाई, इम्पैक्ट जो है वो पॉजिटिव नेगेटिव दोनों हो सकते हैं। अच्छा भी असर आया होगा, ऑनलाइन हो गया है ट्रैवल इंडस्ट्री, मतलब ऑनलाइन चीज़ें होने लग गई हैं ट्रैवल इंडस्ट्री में, इसका जो असर है वो ट्रैवल इंडस्ट्री में अच्छा भी हो सकता है और बुरा भी हो सकता है। तो पहला तो ये है कि जो ट्रेडिशनल ट्रैवल एजेंट, मतलब कि जैसे पुराना चीज़ें चलती थी जहाँ पे आप जाते थे, ठीक है, स्टोर में, वहाँ आप बुकिंग कराते थे, ऑनलाइन आप नहीं करते थे, जाते थे, सब चीज़ें वहाँ पे कराते थे, तो उसकी वजह से उन पे तो देखो असर आया है। जो ट्रेडिशनल वे में चल रहे हैं उन पे असर आया है, क्योंकि अब उनके पास ज़्यादा लोग आ नहीं रहे हैं, एज सब लोग ऑनलाइन करना प्रेफर कर रहे हैं। तो ट्रेडिशनल ट्रैवल एजेंसी मॉडल को कहीं ना कहीं इसने थोड़ा सा डिस्टर्ब किया है। मैनी ट्रैवलर, जो बहुत सारे ट्रैवलर अब वो ऑनलाइन प्रेफर करते हैं बुकिंग करना कि ऑनलाइन ही तुरंत कर लेंगे। इससे क्या होगा, जो उनका एक निर्भर थे ना कि ट्रेडिशनल एजेंट्स पे डिपेंड है, brick and mortar travel agencies पे डिपेंड है, वो अब कहीं ना कहीं कम होता दिख रहा है। नेक्स्ट है कंपटीशन इंक्रीज हो गया है। E commerce has intensified the competition among travel services. Airlines, hotel and tour operator must offer competitive price and services to attract customer online. देखो ऑनलाइन हो गया तो लोगों को क्या करना है, आपको अट्रैक्ट करना है। तो बहुत सारे जो ट्रैवल एजेंसी है, जो ट्रैवल सर्विस प्रोवाइडर है, वो क्या करते हैं, रूम्स को, होटल्स को क्या करते हैं कम रेट में या कॉम्पिटिटिव प्राइस में, जैसे कोई 800 में दे रहा है तो वो वो भी कोशिश करेंगे हमारा भी कुछ ऐसा ही रहे, 800 तक ही रहे, 810 रहे, ताकि हमारे तक लोग भी आए। ऐसे क्या होगा, कॉम्पिटिशन बढ़ गया है, तो अब लोग क्या कर रहे हैं, अट्रैक्ट करने के लिए कम से कम चीज़ों को चार्ज कर रहे हैं, बेटर से बेटर सर्विस दे रहे हैं। तो एक ये भी असर देखने को मिला है। नेक्स्ट है ग्लोबल एक्सपेंशन देखने को मिला है कि अब जो चीज़ें हैं वो क्या हो गई हैं, ग्लोबली एक्सपेंड हो गई हैं। Online travel agency have expanded their reach internationally, enabling traveler to book trip to various destination worldwide. मतलब आप क्या कर सकते हो, आप वर्ल्ड वाइड चीज़ों को क्या कर सकते हो, बुक कर सकते हो। अगर आपको इंटरनेशनल ट्रिप पे जाना, आप उसको बैठे बैठे घर में ऑनलाइन क्या कर सकते हो, बुक कर सकते हो। तो एक असर देखने को मिला है इसमें, वो है ग्लोबल एक्सपेंशन हो गया है। टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट हो गया है, ये भी असर है कि ट्रैवल इंडस्ट्री अब टेक्नोलॉजी को थोड़ा यूज करने लग गई है, जैसे मोबाइल ऐप्स बनाने लग गए हैं लोग, वर्चुअल रियलिटी टूर्स ऐसा देने लगे कि आपको वर्चुअली ऐसा इमेजिन करा देंगे कि आप जैसे टूर ही में हो, तो वो आप एक फील कर सकते हो। ए आई पावर चैटबॉट है जो आपको एक कस्टमर के एक्सपीरियंस को एनहेंस करेंगे, आपसे चैट करेंगे, आपके पूरे जो भी चीज़ें हैं उनको कस्टमाइज कराएंगे, ठीक है। तो ये है टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट। नेक्स्ट है data analytics. E commerce platform collect vast amount of data on travellers preference and behaviour. देखो डेटा एनालिटिक्स का एक चीज है, ई कॉमर्स क्या करता है, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका डेटा जो है वो कलेक्ट होता रहता है।
बहुत सारे ट्रैवलर्स की क्या प्रेफरेंस है, सब कहाँ जाना पसंद कर रहे हैं। आपने कभी देखा भी होगा बहुत सारे लोग आप मतलब जैसे अगर आप टूर पे सेलेक्ट करो, टिक करो, तो वहाँ पे बताते भी हैं आपको कि आजकल लोग कहाँ पे जा रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा कहाँ पे लोग पसंद कर रहे हैं, तो वो भी चीज़ें हैं। तो इससे क्या होगा, आपके पास डेटा कलेक्ट होगा और उसके हिसाब से आप अपनी स्ट्रैटेजी बना सकते हो मार्केटिंग की, कैसे अपने और कस्टमर को मतलब अट्रैक्ट करो, कैसे ऑफर्स ला सकते हो जिससे पूरा कस्टमर का जो एक्सपीरियंस है वो अच्छा हो पाए। तो एक ये इम्पैक्ट देखने को मिला है। Shifting in marketing strategy, marketing strategy में थोड़ा शिफ्ट देखने को मिला है ई कॉमर्स की वजह से। Travel companies increasingly rely on digital marketing and social media to reach their target audience. जैसे पहले क्या होता था, ट्रेडिशनल एडवर्टाइजिंग मेथड यूज करते थे, पुराने तरीके यूज करते थे कस्टमर्स को अट्रैक्ट करने के लिए, उनको टूर के लिए बनाने के लिए। अब क्या जमाना है डिजिटल मार्केटिंग का, आप इंस्टाग्राम पे रील्स डाल दो अपने प्रमोशन के लिए कि आप यहाँ ये ये मेक माई ट्रिप के खूब सारे रील्स बना दो, ठीक है, सोशल मीडिया पे उसको फैला दो, यूट्यूब में फैला दो, तो क्या होगा, जो भी ऑडियंस होगी वो उसको देखेंगी and then they will get attracted to that. Online travel communities है, e commerce has fostered the growth of online travel community and social media influencer who travel, जो शेयर करते हैं travel experience, recommending other travels. तो इससे क्या होगा, ऑनलाइन एक ट्रैवल कम्युनिटीज आपने बना दी। कैसे ऑनलाइन ट्रैवल कम्युनिटीज बना दी कि जो लोग ऑनलाइन मतलब जो लोग ट्रैवल करने जाते हैं वो क्या करते हैं, अपना ट्रैवलिंग एक्सपीरियंस, जैसे आपने रील्स पे देखा होगा इंस्टाग्राम में, तो वो अपना पूरा ट्रैवलिंग एक्सपीरियंस बता दे कि हे गाइस मैं यहाँ पे जा रहा हूँ और मैंने जो टिकट की है वो इतने रुपए में बुक कर ली है, अब हम यहाँ जाएंगे, यहाँ पे देखिए मैं आ गया हूँ, यहाँ पे देखिए मेरा ये होटल है, ये देखिए मैंने यहाँ पे बुकिंग करी, हमारा खाना आ गया है, देन आप घूम फिर रहे हैं, ये देखिए मैं यहाँ घूम रहा हूँ, ये वो फलाना धमाका। तो वो पूरा क्या है, एक ऑनलाइन ट्रैवल कम्युनिटी बन गई है, जो क्या कर रही है आप देखोगे अरे बढ़िया यहाँ पे जा रहा है, अरे वाह अरे वाह, फिर आप भी सोचोगे लाओ हम भी जाते हैं। तो थोड़ा सा एक ऑनलाइन ट्रैवल कम्युनिटी बन जाएगी, लोग वहाँ जुड़ेंगे जो ज़्यादा घूमना पसंद करते हैं, एक कम्युनिटी बन जाएगी। फिर जहाँ पे आपको लगेगा कि इस कम्युनिटी को हमें अपना प्रोडक्ट बेचना है या हमें अपनी ट्रैवल की जो टूरिज्म पैकेज है वो बेचने हैं, फिर आप उसको बेचो एडवर्टाइज करा के, ठीक है। इको फ्रेंडली इनिशिएटिव है, देखो भाई इको फ्रेंडली इनिशिएटिव तो है। अब यहाँ पे पेपर पेन के चीज़ों के काम रुक गए हैं, टिकट को ऑनलाइन बुक कर दिया है तो पेपर पेन वाला जो सिस्टम है वो रिड्यूस हुआ है। एयरलाइंस विथ होटल्स इंप्लीमेंटिंग, जो होटल्स हैं वो भी कहीं ना कहीं इको फ्रेंडली ऑप्शंस आपको दे रही हैं, ठीक है। जो वेस्टेज का डिस्पोजल है उसके रिगार्डिंग भी इको फ्रेंडली मेथड यूज किए जा रहे हैं। तो थोड़ा सा नेचर के टुवर्ड भी क्या है, एक बेटर इनिशिएटिव लिया जा रहा है। सो, हमने ये डिस्कस कर लिया है। In this video we are going to discuss this topic of your syllabus as per NEP, that is online stock trading meaning and benefit. Online stock trading क्या होती है और क्या उसके फायदे हैं, हम ये चीज डिस्कस करने वाले हैं। स्टॉक आपको पता है क्या होता है, जैसे कोई शेयर है, डिबेंचर है, बॉन्ड है, उसको आप क्या करते हो, ट्रेड करते हो। मतलब कि ट्रेडिंग क्या होती है, खरीदना और बेचना। तो जब आप शेयर, डिबेंचर, बॉन्ड इन सब चीजों को खरीदते हो, बेचते हो, तो आप पहले क्या कर रहे थे?
मार्केट में जाके उससे चीज़ों को कर रहे थे। अब आप यही सारी चीज़ें क्या कर सकते हो, ऑनलाइन कर सकते हो। तो ऑनलाइन चीज़ें जब हो गई हैं कि आपको जब लग रहा है कि शेयर का प्राइस बढ़ रहा है तो मैं उसको बेच दूँ, मुझे प्रॉफिट हो जाए, या गिर रहा है तो मैं उसे खरीद लूँ, तो ऑनलाइन अब ये सब चीज़ें कर सकते हो। तो इससे क्या फ़ायदा है, ये क्या मतलब है, ये हमने देखा। पहले तो मतलब समझ गए कि हम बाइंग एंड सेलिंग जो कर रहे हैं चीज़ों का, स्टॉक का या फिर फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट का, वो इंटरनेट के माध्यम से कर रहे हैं, ठीक है, जो हमें ब्रोकरेज फर्म, जो ऑनलाइन फर्म जो है वो हमें प्रोवाइड कर रही है प्लेटफॉर्म, उनके थ्रू। तो ये क्या है, ऑनलाइन स्टॉक ट्रेडिंग। ये आजकल क्या है, बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो सक चुका है क्योंकि लोगों की रीच में है, कन्वीनियंट है, घर से बैठे बैठे कर लो, कहीं जाना नहीं है, ट्रैवलिंग के लिए खर्चा नहीं करना, तो कॉस्ट इफेक्टिव है, ठीक, सिंपल। आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे वेबसाइट हैं, है ना, जो आपको क्या कहते हैं, स्टॉक ट्रेडिंग के लिए गाइड भी करते हैं, वहाँ पे सपोर्ट भी आपको देते हैं कि आप स्टॉक जो भी है उसका ट्रेडिंग कर पाओ, टाइम टू टाइम आपको गाइड करते रहते हैं। तो ये थोड़ा पॉइंट है आपका, तो यहाँ पे हम डिस्कस कर रहे हैं। पहला है कि क्या बेनिफिट है, बेनिफिट है आपका ऑनलाइन स्टॉक ट्रेडिंग का। एसेसिबिलिटी है, मतलब कि online stock trading platform accessible from anywhere with an internet connection, allow investor to trade from the comfort of their home और ऑफिस। मतलब कि जो ऑनलाइन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है वो क्या करते हैं, आपको अलाउ करते हैं कि आपके पास इंटरनेट कनेक्शन हो और इंटरनेट के माध्यम से क्या कर पाते हो आप, कहीं भी अपने घर से, अपने ऑफिस से, कहीं भी अपने कंफर्ट पे ट्रेडिंग कर सकते हो। जब आप फ्री हो, आराम से घर में बैठे हो, आराम से आपने ऐप खोला और तुरंत आपने क्या किया, देखने लग गए कहाँ किसका प्राइस डाउन हुआ है, किसका प्राइस अप हुआ है, उस हिसाब से आपने ट्रेडिंग करना शुरू कर दी। तो एक ये है एसेसिबिलिटी है, कन्वीनियंस है। कन्वीनियंस मतलब क्या है, online trading is available twenty four hours, twenty four by seven hour, मतलब जो ऑनलाइन ट्रेडिंग है वो चौबीसों घंटे आपके पास क्या है उपलब्ध है। जब मन चाहे आप करो, आप रात के बारह बजे करो, दस बजे करो, दो बजे करो, पाँच बजे करो, जितने बजे आपको लगे आप फ्री हो आप कर सकते हो। जितनी भी चीज़ें हैं जो मार्केट की न्यूज़ है, अपॉर्चुनिटीज है, उनको रियल टाइम पे आप एक्सेस कर सकते हो, देख सकते हो और जो भी डिसीजन है वो आप ले सकते हो। लोअर कॉस्ट है, ऑनलाइन ब्रोकर जो होते हैं वो लोअर कमीशन चार्ज करते हैं, मतलब लोअर फीस चार्ज करते हैं एज कंपेयर टू जो आपके ट्रेडिशनल ब्रोकरेज फर्म है उनके कंपैरिजन। यहाँ पे कमीशन जो है वो थोड़ी सी कम होती है, तो कुछ कमीशन, कुछ प्लेटफॉर्म तो ऐसे जो कमीशन लेते ही नहीं। तो भाई इन्वेस्टर के लिए क्या है, कॉस्ट इफेक्टिव, उसकी कॉस्ट बढ़ पता बच रही है। Access to market data, online trading platform investor को क्या प्रोवाइड करते हैं, रियल टाइम मार्केट है कि मार्केट में अभी क्या चल रहा है, कितना अप है, कितना डाउन है, उसके चार्ट, रिसर्च टूल सब कुछ आपको प्रोवाइड कर देता है ताकि आप बेटर डिसीजन ले पाओ कि आपको कहाँ पे इन्वेस्ट करना है उस तरीके से। नेक्स्ट है ऑर्डर कंट्रोल, एक बेनिफिट है यहाँ पे आपका। ऑर्डर कंट्रोल क्या है कि investor have greater control over their order when trading online. जो भी आपके ऑर्डर्स हैं उस पर आपका क्या है, बहुत ज्यादा कंट्रोल होता है कि आप उस पर कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है। They can place market order, limit order, stop orders and other types of order to execute trade based on their specific strategy. मतलब आपकी जो भी स्ट्रेटजीज है उसके हिसाब से आप डिसीजन ले सकते हो कि आपको अपने ऑर्डर्स को क्या करना है, क्या आपको अपने ऑर्डर्स को लिमिट करना है या आपको रुकना है वहां पे, या अदर टाइप ऑफ ऑर्डर्स पे आपको ध्यान देना है ताकि आप ट्रेडिंग को क्या कर पाओ, एग्जीक्यूट कर पाओ।
ठीक है, तो ये थोड़ा सा क्या है, ये ट्रेडिंग जिन्होंने करी होगी या जिस फील्ड में होंगे वो थोड़ा सा ज़्यादा इसको बेटर अंडरस्टैंड कर पा रहे होंगे कि आप किस तरीके से चीज़ें जो है वो यहाँ पे इंप्लीमेंट कर रहे हो। डाइवर्सिफिकेशन है कि ऑनलाइन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म जो है वो बहुत सारे आपको फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट देता है भाई, और जो ट्रेडिशनल हो सकता है वो कम दे, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे स्टॉक, बहुत सारे बॉन्ड्स और बहुत सारी ईटीएफ, ये सारे ऑप्शंस रहते हैं। तो आपको जो अच्छा लगे, जो आपको लगे कि भाई रिस्क कम है, उसमें आप क्या करो, इन्वेस्ट करो। एजुकेशनल रिसोर्स, बहुत सारे आर्टिकल्स मिल जाएंगे जो आपको गाइड करेंगे, ट्यूटोरियल, वेबिनार्स कि आपको किस तरीके से इन्वेस्टिंग करनी है, कैसे अपने ट्रेडिंग डिसीजन लेने हैं। नेक्स्ट है research tool. Online trading platform जो है वो कभी-कभी क्या करती है, ऑफन आपको एडवांस रिसर्च टूल देती है, मतलब टेक्निकल एनालिसिस सॉफ्टवेयर होते हैं, स्टॉक स्क्रीनर होते हैं to assist investor in identifying potential investment opportunity. Research tool मतलब क्या है कि आप बेटर डिसीजन ले पाओ, आप रिसर्च कर पाओ, समझ पाओ कि किस चीज़ में आपको इन्वेस्ट करना है, किस चीज़ में आपके लिए अपॉर्चुनिटी बेटर है, किस चीज़ में नहीं है। उसके लिए बहुत सारे आपको ये सॉफ्टवेयर देते हैं, बहुत सारे स्टॉक स्क्रीनर्स होते हैं आपके पास, जिससे आप बेटर डिसीजन ले पाते हो चीज़ों को एनालाइज करके प्रॉपरली। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट मतलब आपका जो भी पोर्टफोलियो है आप उसको मैनेज कर सकते हो, ठीक है, उसको रियल टाइम में मॉनिटर कर सकते हो, जो भी अलर्ट है मार्केट चेंजेस के बारे में न्यूज़ के लिए वो अपडेट कर सकते हो, आप नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हो, कोई कोई भी अपडेट आए आपको तुरंत रिसीव हो जाए और आप उसके अकॉर्डिंग जो चीज़ है वो इंप्लीमेंट कर पाओ। ओके, सो सिक्योरिटी है, मतलब कि जो रेपुटेबल ऑनलाइन ब्रोकरेज फर्म है, मतलब ऐसी ब्रोकरेज फर्म जो ऑनलाइन काम कर रही है और उनकी बहुत अच्छी रेपुटेशन है, वो आपकी सिक्योरिटी आपको देती हैं, आपका जो अकाउंट है, आपकी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है उसको वो सिक्योर रखती हैं, ठीक है। आपके पास इंक्रिप्शन, टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन, मतलब दो बार दो तरीके से आपको लॉगिन करवाना, तो जितनी भी चीज़ें हैं आपको जो एक सिक्योरिटी दे सकते हैं वो ये आपको प्रोवाइड करते हैं, ताकि आपका डेटा ना चोरी हो, आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन या आपकी फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन ना लीक हो जाए, ये सारी चीज़ें। रिड्यूस पेपर वर्क, यहाँ पे पेपर वर्क नहीं है, ऑनलाइन है, तो आपको रिकॉर्ड जो भी है वो ऑनलाइन आपके पास रहेगा, तो ये है। ग्लोबल मार्केट, बहुत सारी जो इंटरनेशनल मार्केट है वहाँ पे भी आप चीज़ों को ट्रेड कर सकते हो, स्टॉक ट्रेड कर सकते हो, अदर एसेट ट्रेड कर सकते हो around the world, all around the world, ठीक है। तो ये कुछ बेनिफिट्स था आपका ऑनलाइन स्टॉक ट्रेडिंग का जो हमने यहाँ डिस्कस किया है। आई होप आप समझ पाए। स्टिल कोई भी डाउट है उसे कमेंट सेक्शन में पूछेंगे। So now guys, in this video we are going to cover this topic that is online financial services. तो ऑनलाइन फाइनेंशियल सर्विसेज जो है वो कौन-कौन सी हैं, ठीक है, हम ये डिस्कस करेंगे क्या होती है ऑनलाइन फाइनेंशियल सर्विसेज। तो कि आपने ये पढ़ा है तो फाइनेंस क्या होता है, फाइनेंशियल सर्विसेज क्या होती है, फाइनेंस क्या होता है, फाइनेंस एक आप लिंक अप करते हो मनी से, ठीक है। तो मनी से रिलेटेड जितनी भी सर्विसेज हैं वो जब आपको ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के थ्रू मिलती हैं, ठीक है, जैसे ऑफलाइन आप बैंक जाते हो, सर्विसेज लेते हो, ठीक है, लोन अप्लाई करते हो, ऑफलाइन पूरा प्रोसेस करते हो, या फिर डिपॉजिट हो गया, या फिर पासबुक को अपडेट कराना वगैरह वगैरह, आप ये सारी सर्विसेज कैसे ले रहे हो, ऑफलाइन ले रहे हो वहां जाके। नेक्स्ट, अब ये क्या हो रही है, अब चीजें बदल गई हैं, आपको पता है डिजिटल।
वर्ल्ड है, टेक्नोलॉजी का बहुत ज़्यादा जोर है इस समय, तो सारी चीज़ें क्या हैं ऑनलाइन थ्रू भी आप कर पा रहे हो एक्सेस। तो क्या है ऑनलाइन फाइनेंशियल सर्विसेज, थोड़ा तो क्लियर है। तो online financial services refers to a broad range of financial product and services. देखिए बहुत सारे जो फाइनेंशियल प्रोडक्ट सर्विसेज हैं जो आपको डिलीवर किए जाते हैं या आप एक्सेस कर सकते हो डिजिटल चैनल्स के through over the internet. Like बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं जो आपको क्या करते हैं, जैसे बैंक के बहुत सारे ऐप्स हैं जिसके थ्रू आप अपनी जो भी इंफॉर्मेशन है बैंकिंग की वो क्या कर सकते हो, एक्सप्लोर कर सकते हो, देख सकते हो, जान सकते हो। इसके साथ ही साथ बहुत सारे ऐप्स हैं जिनके थ्रू आप क्या कर सकते हो, ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हो, like Google Pay, PhonePe and all, जो कि क्या होता है आपके लिए बहुत ही कन्वीनियंट है, ईजी वे है आपका कि आप फाइनेंस को मैनेज कर लो। फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन आपको लेने के लिए जरूरी नहीं है बैंक के चक्कर लगाओ, आपके पास अकाउंट है, पासबुक वाला ऐप है, उससे आपने लॉगिन किया, अपना सारा डेटा, कितना पैसा कहाँ गया, कब आया, कैसे हुआ, वो सब आपको मिल जाएगा। तो ये सारी चीजें हैं आपकी ऑनलाइन फाइनेंशियल सर्विसेज। नेक्स्ट आता है आपका यहाँ पे कि कौन कौन सी फाइनेंशियल सर्विसेज हैं जो ऑनलाइन आपको मिल रही हैं। एज आपका टॉपिक यही है। तो पहला है डिजिटल बैंकिंग। डिजिटल बैंकिंग से आप क्या समझते हैं, ये ऑनलाइन बैंकिंग सर्विसेज हैं जो आपको ट्रेडिशनल बैंक्स या डिजिटल ओनली बैंक जो है वो प्रोवाइड करते हैं। इसमें क्या होता है, आप क्या कर सकते हो, अपना चेक बैलेंस चेक कर सकते हो, फंड ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है। बहुत सारे जो ऐप्स हैं, फोन पे हो गया, गूगल पे हो गया, जिसमें आप अपना बैंक अकाउंट लिंक कर देते हो, देन आप फंड जो है वो ट्रांसफर कर सकते हो, अपना बैलेंस चेक कर सकते हो। बिल का भी देखा होगा अगर आपने गूगल पे, फोन पे, पे का इंटरफेस उसमें दिखाता है पे your gas cylinder bill, electricity bill वगैरह वगैरह, तो वो चीजें आप कर सकते हो। बाकी वेब बैंकिंग टास्क टास्क जो है वो उनकी वेबसाइट से आप अपने मोबाइल एप्लीकेशन से कर सकते हो। नेक्स्ट जो आपको फाइनेंशियल सर्विसेज ऑनलाइन मिल रही है वो है मोबाइल पेमेंट। मोबाइल पेमेंट कौन नहीं जानता, मोबाइल के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हो, ट्रांजेक्शन कर सकते हो। स्मार्टफोन, मोबाइल फोन को आपने बस ये लिया, स्कैन किया और जो पिन वगैरह है डाला और क्या हो गया, पेमेंट हो गया। तो ये भी एक क्या है, फाइनेंशियल सर्विस है जो कि आपको कहाँ से मिल रही है, online. Online investment and trading, online आपको पता है, हमने इससे पहले वाले टॉपिक में ऑनलाइन फाइनेंशियल सर्विसेज के पहले जो ऑनलाइन स्टॉक वाला टॉपिक था वो डिस्कस किया था, वहां पे हमने यही देखा था कि आपके पास आजकल ऐसे प्लेटफॉर्म हैं जो आपको ऑनलाइन ट्रेडिंग में हेल्प करे। आप जो भी स्टॉक है उनको खरीद सकते हो, बेच सकते हो, म्यूचुअल फंड्स हो, ई एफ, ई टी एफ हो, एक्सचेंज ट्रेड फंड्स हो, या कोई भी सिक्योरिटी हो जो आप खरीदना चाहते हो over the platform, over the internet, वो आप कर सकते हो, ठीक है। जिसमें include robo advisors, online brokerage services, like आपको वो जो ऑनलाइन ब्रोकरेज प्लेटफॉर्म है वो आपको सर्विसेज देंगी। काफी सारी सर्विसेज हमने कल डिस्कस भी की थी, आपको टाइम टू टाइम ये भी मतलब प्रोवाइड करते रहते हैं एडवाइस कि आपको कहाँ इन्वेस्ट करना आपके लिए बेनिफिश बेनिफिशियल होगा, आपका अब तक का रिकॉर्ड क्या रहा है, आपने क्या किया, और ये सारी चीजें आपको मिलती हैं, थोड़ा बहुत ये है। नेक्स्ट है peer to peer lending. Peer to peer lending क्या है, पी टू पी, ये online platform connecting borrowers with individual और institutional lender, allowing them to secure loan और provide lending capital directly to other. यहाँ पे क्या होता है, जो लोन लेना चाहता है और जो लोन देना चाहता है, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म क्या करते हैं, उन दोनों को आपस में कनेक्ट करा देते हैं। इससे क्या होगा, आप जो लोन लेना चाहते हो वो आप ले सकते हो सामने वाले से और काफी सिक्योर होगा, ठीक है। तो क्रिप्टो करेंसी सर्विसेज क्या है, platform for buying, selling and managing crypto currency like bitcoin, काफी ट्रेंड में था बिटकॉइन जैसे चीजें आप खरीद सकते हो, बेच सकते हो, मैनेज कर सकते हो क्रिप्टो करेंसीज को, ठीक है। As well as providing wallet services for storing digital asset. और इसके साथ ही साथ अगर आपका कोई डिजिटल एसेट है जो आपने खरीदा हो, ठीक है, वो डिजिटल एसेट्स उनको आप एक वॉलेट भी सर्विस भी देते हैं जिसपे आप उसको क्या कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हो। डिजिटल वॉलेट है next, digital payment platform and wallet that store payment card information and enable secure online and in person payment. Digital wallet क्या होता है, ये एक ऐसे प्लेटफॉर्म होते हैं जो आपकी जितनी भी कार्ड इन्फॉर्मेशन है, जैसे कि जो भी क्रेडिट कार्ड है, डेबिट कार्ड से जो भी इन्फॉर्मेशन है, वो अपने पास क्या कर लेते हैं, स्टोर कर लेते हैं। और जब भी आपको ऑनलाइन ट्रांजेक्शन करना है या पेमेंट करनी है तो वहां से आप उसको एक्सेस कर सकते हो। Personal finance management next service है कि ऑनलाइन टूल्स और ऐप हैं जो आपको हेल्प करते हैं कि अपना जो फाइनेंस है उसको आप मैनेज कर पाओ, एक्सपेंस आपने कितने किए उसको ट्रैक करते रहो, बजट बना सकते हो आप, फाइनेंशियल गोल सेटअप कर सकते हो, लाइक मेरा बजट इतना होगा इस महीने का, इतना मुझे इन्वेस्ट करना है, लाइक टेन थाउजेंड हो गया मेरा। फिर आप अपने एक्सपेंस मैनेज कर सकते हो, लाइक आपने कितना कहाँ इन्वेस्ट किया, तो वो पूरा डिटेल रहेगा आपके पास, ग्रॉसरी में इतना गया, ये वहाँ गया, और इसी के हिसाब से आप गोल सेट कर सकते हो कि मुझे इतनी सेविंग करनी है या मुझे जो करना है वो सारी चीजें, ठीक है। थोड़ा ये हो गया आपका। नेक्स्ट है remittance, online service for sending money internationally often at lower fees compare to traditional remittance method. मतलब कि जो ट्रेडिशनल मेथड है, आप बाहर पैसे भेजने के लिए इंटरनेशनल अगर आप पैसा भेजना चाहते हैं तो वहां पे क्या होगा, फीस ज्यादा चार्ज करते हैं, लेकिन ऑनलाइन जो प्लेटफॉर्म है वो आपको कम फीस में वही सर्विस दे रही है, तो एक ये भी आप फाइनेंशियल सर्विस में लिख सकते हो। फाइनेंशियल प्लानिंग एंड एडवाइजरी, जैसा नेम सजेस्ट कर रहा है कि digital financial advisory, robo advisor that use algorithm and data analysis to provide investment and financial planning advisor. अब बहुत सारे ऐसे रोबो एडवाइजर मतलब रोबोट के थ्रू ऐसे एडवाइजर्स हैं, ठीक है, जो आपको ये एडवाइस करते हैं कि आपको पैसा कैसे इन्वेस्ट करना है, कहाँ इन्वेस्ट करना रहेगा, आप कैसे अपने पैसों की प्लानिंग कर सकते हो बेटर, जिससे आपका जो भी, जो भी पैसा है वो स्मार्टली आप यूज कर पाओ, तो वो आपको एक फाइनेंशियल सर्विस दे रहे हैं। Credit and loan, online platform that facilitate loan application, credit checks and of access to personal and business. Like ऐसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म है जो आपको लोन एप्लीकेशन में हेल्प करते हैं, लोन अप्लाई करने में हेल्प करते हैं, चेक्स जो क्रेडिट है उनको, क्रेडिट क्रेडिट चेक्स जो है उनको हेल्प करते हैं। और जो भी आप अगर पर्सनल बिजनेस लोन लेना चाह रहे हो तो आप वो ले सकते हो, उसको देख सकते हो कितना कैसे चल रहा है पूरा प्रोसेस, वो सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड की जा रही हैं। इंश्योरेंस सर्विसेज, इंश्योरेंस सर्विसेज चाहे हेल्थ का लो, होम का लो, लाइफ का लो, वो सब आप परचेज कर सकते हो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के थ्रू। तो ये एक सर्विस आपको मिल रही है। ऑनलाइन बिल पेमेंट कर सकते हो, बहुत ईजी टॉपिक है ये ऑनलाइन बिल पेमेंट। तो आपको पता है बहुत सारे वेब ऐप के थ्रू क्या कर सकते हो।
बिल पे कर सकते हो ऑनलाइन, चाहे आपको घर का बिल पे करना हो, इलेक्ट्रिसिटी का, गैस का, जिसका भी हो, फ़ोन बिल वगैरह वगैरह, वो आप कर सकते हो। तो क्राउड फंडिंग क्या है? Online platform that enable individual and business to raise fund from a large number of individual, often for creative, charitable और एंटरप्रेन्योरल प्रोजेक्ट। लाइक आप कोई प्रोजेक्ट स्टार्ट करना चाहते हो, कोई बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो, स्टार्टअप स्टार्ट करना चाहते हो, या कोई चैरिटी पर्पज से आप पैसा रेज करना चाहते हो बहुत सारे लोगों से, तो ऐसे प्लेटफॉर्म भी ऑनलाइन है जो आपको इस चीज़ में हेल्प करते हैं। तो ये है open banking services initiative that allow customer to share their financial data securely with authorized third party financial service provider, fostering innovation and competition in the financial sector. मतलब बैंकिंग सर्विसेज जो है वो ओपन है, ठीक है। ये इससे क्या होता है कि जो भी आपका फाइनेंशियल डेटा है वो शेयर कर सकते हैं आप सिक्योरली। अगर आपको थर्ड पार्टी आपको ट्रस्ट नहीं है कि यार मैं इन पे कितना डेटा करूँगा ना करूँ, मेरा लीक ना हो जाए, लेकिन वो ऐसे प्लेटफॉर्म होंगे जो आपको सिक्योरिटी देंगे कि आप कर सकते हैं, आपका डेटा जब वो लीक नहीं होगा, जिससे क्या होगा, कुछ इनोवेशन हो सकता है, कुछ कंपटीशन हो सकता है फाइनेंशियल सेक्टर में। हो सकता है कि आप जब ऐसे इन्फॉर्मेशन शेयर करो तो आपको कुछ ऐसी फाइनेंशियल एडवाइस मिले जिससे आपको ज़्यादा बेनिफिट उठा सकते हो। तो वो सारी चीज़ें कहीं ना कहीं आपको ऑनलाइन ओपन बैंकिंग सर्विसेज के थ्रू प्रोवाइड की जा रही हैं। ओके, सो ये था हमारा discussion. So now guys in this part we are going to cover next topic that is online banking and benefits. ठीक है, ऑनलाइन बैंकिंग क्या होती है सबको पता है, उसके क्या फायदे हैं वो हम डिस्कस करेंगे। जिसको नहीं पता है वो बता देते हैं। बैंकिंग आप सर्विसेज लेते हो ना, बैंक में पैसे जमा करना, खाता खुलाना वगैरह वगैरह, अब ये सारी चीजें बैठ के आप क्या कर सकते हो, ऑनलाइन इंटरनेट के थ्रू कर सकते हो। तो वो क्या है ये समझ लिया हमने, उसके क्या फायदे हैं ये हम देखेंगे। तो online banking also known as internet banking और डिजिटल बैंकिंग, इसको आप दो नाम से और जानोगे। इंटरनेट बैंकिंग एज इंटरनेट के थ्रू आप कर रहे हो और डिजिटल बैंकिंग भी आप कह सकते हो। ये एक तरीके की फाइनेंशियल सर्विस है, बिकॉज फाइनेंशियल चीजों से ही आपको रिलेटेड एक सुविधा दी जा रही है, एक सर्विस दी जा रही है। That allow individual and business to conduct various banking activity. इसके थ्रू क्या कर सकते हो, बहुत सारे बैंकिंग एक्टिविटीज ट्रांजैक्शन कर सकते हो इंटरनेट के थ्रू। लाइक किसी को पेमेंट करना है, पैसे भेजने हैं, वो आप कर सकते हो। आपको अगर जानना है कि मेरे कितने अकाउंट में बैलेंस है, कितना पैसा है, वो आप तुरंत चेक कर सकते हो। फाइनेंशियल डेटा अगर आपको निकालना है कि भाई मैंने कहाँ कहाँ कितना खर्च किया, किस दिन कितना आया कितना गया, वो आप कर सकते हो ऐप के थ्रू, जो भी बैंक के ऐप्स हैं या फिर अपने गूगल पे, फोन पे वगैरह में डेटा लॉगिन करके आप जान सकते हो। कन्वीनियंट है, क्यों कन्वीनियंट है? घर में बैठे बैठे कर सकते हो, धूप धूप में दौड़ने की जरूरत नहीं है, बैंक के चक्कर लगाने की जरूरत नहीं है, इंतजार करने की जरूरत नहीं, लाइन में खड़े होने की जरूरत नहीं है। तो ये हो गया आपका ऑनलाइन बैंकिंग। अब फायदे क्या हैं? फायदे सबसे पहले तो बहुत बड़ा फायदा है कन्वीनियंस। कन्वीनियंस क्यों है? Online banking offer unparalleled convenience. Customer can access their bank account, check balance, perform transaction from anywhere with an internet connection, eliminating the need to physical bank branches.
आपको फिजिकली बैंक की ब्रांचेस में जाने की जरूरत नहीं है, आप अपना जो बैलेंस है वो घर बैठे चेक कर सकते हो, जितने भी ट्रांजेक्शन है वो अपने घर बैठे परफॉर्म कर सकते हो, ठीक है। तो इससे क्या हुआ कि बड़ा कन्वीनियंट है। जैसे मान लो कल बाहर को धूप हो रही है और आपको गर्मी में पसीने में जाना पड़ रहा है बैंक, फिर बैंक में जाने के बाद भी बैंक वालों ने कहते हैं अभी लंच चल रहा है, जाइए बैठिए, फिर दिमाग खराब हो गया यार, अब खाली मुझे इतना जानना था मेरे अकाउंट में पैसा कितना है और उतना जानने के लिए मुझे इतना मसला करना पड़ रहा है। तो ये थोड़ा हो गया कि कन्वीनियंट हो गया, एक फायदा। दूसरा फायदा क्या है आपका twenty four, uh, twenty four by seven accessibility. आपको पता है आप अभी रात में बैठ कर अगर अपना बैलेंस चेक करना चाहोगे कर लोगे, लेकिन अगर जैसे बैंक होता है टाइमिंग होती है उतनी देर में ही आपको जो भी इन्फॉर्मेशन लेनी है ले आ सकते हो। टाइमिंग है 3 से 4 बजे बैंक बंद तो बस बंद, वीकेंड हॉलीडेज है तो बस बंद, आप इन्फॉर्मेशन नहीं जान सकते। लेकिन ऐसा नहीं है, ऑनलाइन आपको चौबीसों घंटे जब भी आप चाहते हो अपना डेटा निकालना आप निकाल सकते हो, जब भी आप चाहते हो पेमेंट करना आप कर सकते हो। तो अपने फाइनेंस को अपनी कन्वीनियंस पे मैनेज कर सकते हो। Account information, customer can view their account balance, transaction history, account statement online. This real-time access to financial information allow for better financial management budgeting. अपने जैसे आपने देख लिया मेरे अकाउंट में यार एक हज़ार रुपए है बस, तो आपको समझ में आ जाएगा कि मुझे यार पैसे ज़्यादा नहीं खर्च करने, अब मुझे अपने पैसों का मैनेजमेंट अच्छा करना है, मुझे वही इन्वेस्ट करने जहाँ वो नीड में हो, ठीक है। आपने ट्रांजेक्शन हिस्ट्री उठा के देख ली, मैंने कहाँ कहाँ कितना कितना पेमेंट कर दिया है। जैसे अभी क्या होता है भूल जाते हैं यार पेमेंट की थी कि नहीं की थी, तो हमने देख लिया कि हाँ हमने की थी। तो कुछ अकाउंट इन्फॉर्मेशन जिससे आपको हेल्प हो जाएगी कि कैसे आपको फाइनेंस को आगे मैनेज करना है, बजट कैसे प्लान करना है वगैरह। ट्रांजैक्शन हिस्ट्री का एक बेनिफिट है, देखो आपने ट्रांजैक्शन का डिटेल हिस्ट्री देख सकते हो, ट्रैक कर सकते हो कहाँ मैंने स्पेंड किया, किसको कितना दिया, कहाँ से कितना आया, वो चीज़ है। और सबसे ज़्यादा फायदा एक बिजनेसमैन को इन सब चीज़ों से होता है ट्रांजैक्शन हिस्ट्री, क्योंकि उनको पूरा अकाउंट जब बनाना होता है ना तो फिर वो चीज़ें एक बार आप मैच कर सकते हो बेटर। ट्रांसफर फंड, ये तो बहुत ईजी है, आप फंड ट्रांसफर कर सकते हो गूगल पे, फोन पे के थ्रू, जिसको पेमेंट करना है क्यूआर स्कैन किया and then you have done the payment. तो ये है बिल पेमेंट, किसी अलग तरीके के बिल पेमेंट करनी हो, जैसे कि आपने घर की ग्रॉसरी का बिल पेमेंट करना हो या फिर गैस सिलेंडर का बिल पे करना हो, इलेक्ट्रिसिटी का बिल पे करना हो, लोन का बिल पे करना हो, तो ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो। ऑटोमेटिक बिल पेमेंट है, मतलब कि आपने डेट जो दी है उसी हिसाब से वो क्या हो जाएगा, पेमेंट हो जाएगा अपने आप, आपको हेडेक लेने की भी जरूरत नहीं है कि टाइमिंग भूल गए, मिस हो गया तो क्या। मोबाइल बैंकिंग है, बहुत सारे मोबाइल ऐप्स हैं जो ऑफर करते हैं कस्टमर को कि अपने अकाउंट को मोबाइल में ही देख लें, ठीक है। डिपॉजिट चेक कर सकते हैं by taking photos, make transaction using smartphone tablet, आपको पता है ये आप करते हो ऑनलाइन बैंकिंग अपने मोबाइल से, तो ये आपको पता है। सिक्योरिटी है, देखो ऑनलाइन जो रेपुटेबल ऑनलाइन बैंकिंग प्लेटफॉर्म जैसे गूगल पे होगा, ये काफी कहता है ना कि दो टाइम मल्टी फैक्टर ऑथेंटिकेशन, एक बार आप पिन डालिए तो ना पेमेंट करते समय फिर से आप पे वो पिन पूछेगा, तो थोड़ा बहुत क्या है सिक्योरिटी तो है आपको, तो जो भी सस्पिशियस एक्टिविटी वो देखते रहेंगे जो उनका सिस्टम होगा, तो कस्टमर की जो अकाउंट और पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो कहीं ना कहीं सेफ है।
अलर्ट्स एंड नोटिफिकेशन, जो ऑनलाइन बैंकिंग प्लेटफॉर्म होती है वो आपको अलर्ट्स भी देती रहती है समय समय पे कि आपका बैलेंस लो है, आप और बैलेंस डिपॉजिट कर रहा है, आपका विड्रॉल बहुत ज़्यादा हुआ है, बिल जो है वो पेंडिंग है, तो वो सारी चीज़ें। ऑनलाइन स्टेटमेंट निकाल सकते हो, ऑनलाइन जो भी बैंकिंग स्टेटमेंट है वो आपको मिल जाएगी, जिससे क्या होगा, पेपर का कम से कम यूज होगा, इन्वायरमेंट पे असर जो है वो कम दिखेगा। नेक्स्ट है, लास्ट है अकाउंट मैनेजमेंट। अपने मैनेज कर सकते हो अकाउंट को, नया अकाउंट ओपन करना है तो वो कर सकते हो, लोन क्रेडिट के लिए अप्लाई करना है वो कर सकते हो, इन्वेस्टमेंट करना है वो कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आपको जो है वो ऑनलाइन बैंकिंग के थ्रू क्या है, बेनिफिट है। ये शॉर्ट टॉपिक था जो हमने यहाँ पे डिस्कस किया। We are going to cover this topic that is essential of commerce application in B to B. ठीक है, B to B, business to business, ठीक है, यानी यूनिट में आपका बी टू बी स्टार्ट हो रहा है कि बिजनेस से बिजनेस की बात की, जैसे पहले हमने बी टू सी बात की थी, बिजनेस और कंज्यूमर का कनेक्शन वगैरह ये सब देखा था। अब हम देखेंगे बिजनेस से बिजनेस में क्या-क्या चीज़ें जो हैं वो होंगी। तो पहला हम देखने वाले हैं एप्लीकेशन की बात करेंगे। भाई ई कॉमर्स की बात हो रही है, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक मतलब जो भी सिस्टम है आपका ट्रेडिंग का, उसको आपने क्या कर दिया, इलेक्ट्रॉनिक कर दिया, ठीक है। तो उसमें कुछ सॉफ्टवेयर यूज करेंगे आप, टूल्स यूज करेंगे, ठीक है, एप्लीकेशंस वगैरह यूज करेंगे, तो जो हेल्प करेगी एक बिजनेस को दूसरे बिजनेस के साथ रिलेशंस बिल्ड करने में, दूसरे बिजनेस के साथ ट्रेड करने में, दूसरे बिजनेस के साथ कनेक्शन बिल्ड करने में। तो हम वही एप्लीकेशंस कौन-कौन सी हो सकती हैं वो हम देखने वाले हैं, ठीक है। तो देखिए, in the context of business, अगर बिजनेस की बात की जाए तो जो application in B to B, अब आपके दिमाग में आ रहा है ये application in B to B क्या है, ये बेसिकली क्या होता है, ये रिफर करता है यूज और implementation of various software applications. आपने बहुत सारे सॉफ्टवेयर देखे होंगे, ठीक है, जैसे बहुत सारे टूल्स होते हैं, टेक्निक्स होती हैं, या कह दो कि सॉफ्टवेयर आते हैं, ठीक है, जो एक बिजनेस यूज करता है अपने सिस्टम को ईजी करने के लिए, मीन्स अपनी परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने के लिए कह सकते हो, या फिर ट्रांजेक्शन्स, अब बिजनेस किसी बिजनेस के साथ कर रहा है डीलिंग तो ट्रांजेक्शन होगा आपस में, ठीक है। गुड्स एंड सर्विस, जैसे कोई मैन्युफैक्चरर है, दूसरे मैन्यु-, अ, कोई उससे गुड्स खरीद रहा है दूसरा बिजनेस, ठीक है, मैन्युफैक्चरर जो उस चीज़ को बनाता है, ठीक है। जैसे मान लो एक बाईसाइकिल वाला एग्जाम्पल ले लो कि कोई एक बाईसाइकिल मैन्युफैक्चरर है, मीन्स बाईसाइकिल का जो भी, अ, टूल्स वगैरह होते हैं ना, पार्ट्स वगैरह होते हैं, वो मैन्युफैक्चर करता है। तो दूसरा है बिजनेस जो बाईसाइकिल बनाता है पूरी की पूरी, और एक है जो बाईसाइकिल्स के पार्ट्स बनाता है सिर्फ। तो अब जैसे ये बाईसाइकिल वाला है ये बिजनेस, तो ये क्या करेगा, जो मैन्युफैक्चरर है जो पार्ट्स बना रहा है उससे कांटेक्ट करेगा। जैसे मान लो उसके पास टायर्स कम हो गए तो उसने टायर के लिए ऑर्डर प्लेस किया, ट्रांजेक्शन हुआ आपस में बीच में। तो इस जो भी ट्रांजेक्शन हो रहा है इसमें अगर आप तो जो पहले जैसे होता था कि लोग जाके कनेक्शन बिल्ड कर पा रहे हैं, जाके ऑर्डर लेना देना, अब क्या है सब सिस्टम ऑनलाइन हो रहा है, इजीली हो रहा है, ऑनलाइन हो रहा है। मीन्स बहुत सारी वेबसाइट हैं जो आपको ऐसा प्लेटफॉर्म दे देती है जहाँ पे एक बिजनेस दूसरे बिजनेस को ऑनलाइन ऑर्डर प्लेस कर सकती है, ऑनलाइन रिसिप्ट ले सकती है, ऑनलाइन पूरी ट्रैकिंग कर सकती है। तो ये क्या है, ईजी हो रहा है ई कॉमर्स के थ्रू बिजनेस को दूसरे बिजनेस के साथ ट्रांजेक्शन करने में या ऑपरेट करने में, ठीक है। तो वही जो एप्लीकेशन, जो सॉफ्टवेयर होते हैं जो बिजनेस यूज करता है, वो हम क्या कहेंगे, application in B to B. ये क्लियर हो गया।
These application are design. अब भाई ये एप्लीकेशन या ये सॉफ्टवेयर क्यों बनाए जाते हैं? ये बनाए इसलिए जाते हैं ताकि बिजनेस के जो भी ऑपरेशंस हैं, प्रोसेस हैं, वो ईजी हो जाए। एफिशिएंसी भाई ऑफकोर्स टाइम सेव होगा तो एफिशिएंसी बढ़ेगी उसकी। कम्युनिकेशन, अब कम्युनिकेशन भी बिल्ड होगा, आपस में आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, ठीक है, इंटरेक्ट कर सकते हैं। तो अब हम बात करेंगे कि कौन-कौन सी एप्लीकेशंस हैं बी टू बी की। मीन्स हमने ये तो बता दिया कि सॉफ्टवेयर होती है जो बिजनेस यूज करता है दूसरे बिजनेस के साथ ट्रेड करते समय, ठीक है। अब कौन-कौन सी एप्लीकेशन हो सकती है जो हम यूज करेंगे बिजनेस टू बिजनेस ट्रांजेक्शन्स में। तो देखिए पहली है आपकी सप्लाई चेन मैनेजमेंट। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि ये सप्लाई चेन मैनेजमेंट क्या है, ठीक है। तो अंडरस्टैंड करेंगे कि जो बी टू बी एप्लीकेशन हैं वो प्ले करती हैं crucial role in optimising supply chain process. देखो सप्लाई चेन प्रोसेस का सिंपल बताऊँ ना कि जो एक पूरा प्रोसेस होता है गुड्स को मैन्युफैक्चरर्स से ले जाके कंज्यूमर तक पहुंचाना, मीन जो फाइनल कस्टमर है उस तक पहुंचाना, इसके थ्रू आउट जो भी प्रोसेस होता है, क्या प्रोसेस हो सकता है, ऑर्डर को प्लेस करना पहले मैन्युफैक्चरर के पास, फिर उसको ट्रांसपोर्ट करना, वेयर हाउस में स्टोर करना, देन फाइनली उसको डिलीवर करना, ये सारे प्रोसेस हो सकते हैं। तो जो भी सप्लाई की चेन है, ठीक है, उसको ऑप्टिमाइज करने में या कह दो उसको आसान बनाने के लिए कुछ एप्लीकेशन या सॉफ्टवेयर हम यूज करते हैं। ये क्या फैसिलिटेट करते हैं कि जो भी आपका इन्वेंट्री डेटा है वो इजीली एक्सचेंज हो जाए, ठीक है, जो भी प्रोडक्ट है वो प्रोक्योर हो जाए, ऑर्डर प्रोसेस हो जाए, लॉजिस्टिक का मैनेजमेंट हो जाए बिजनेस के बीच में। अब आ रहा होगा आपके दिमाग में कि ये प्रोसेस कैसे वर्क कर रहा है। देखो हमने बात करी सप्लाई चेन मैनेजमेंट क्या होता है, इसमें वो सारी एक्टिविटीज आती है जो एक प्रोडक्ट को या सर्विस को उसके मैन्युफैक्चर जहां से वो बन रहा है वहां से ले जाके कस्टमर तक पहुंचाता है। तो जो भी आपके प्रोसेस हैं, जैसे पहले यहाँ पे क्या बता रहा है, इन्वेंट्री डेटा एक्सचेंज, ठीक है। देखो एग्जांपल ले लो, एक मैन्युफैक्चरर है, ठीक है, बाईसाइकिल बनाते हैं और एक कंपनी है जो बाईसाइकिल की एसेसरी सेल करती है, ठीक है, उनके बीच में क्या हो रहा है, ट्रांजेक्शन हो रहा है। तो इन्वेंट्री डेटा एक्सचेंज क्या है कि बाईसाइकिल मैन्युफैक्चरर को जैसे मान लो बाईसाइकिल की सीट चाहिए सप्लायर से जो बनाता है उसके पार्ट्स, ठीक है, जो एसेसरी बनाता है उससे उसको क्या चाहिए, बाईसाइकिल की सीट चाहिए। तो वो बी टू बी के एप्लीकेशन या सॉफ्टवेयर को यूज करके क्या कर सकता है, इन्वेंट्री डेटा चेक कर सकता है। मींस इन्वेंट्री डेटा कैसे चेक कर सकता है, वो देखेगा, वेबसाइट पे जाएगा और देखेगा कि इनके पास जो ये हमारे सेलर हैं भाई साहब, उनके पास क्या सीट्स अवेलेबल है जो मुझे चाहिए या नहीं अवेलेबल है। देखो ऐसे पहले क्या होता, वो जाता वहां पे या रिसर्च करता तब जाके वो फिजिकली जाके माथा पच्ची करके देख पाता। मान लो गया पैसा वैसा लगा नहीं मिला, यहाँ ऑनलाइन हो गया सारी चीजें, तो उसने ऑनलाइन ही क्या किया, देख लिया इन्वेंट्री डेटा कि उसके पास वो अवेलेबल है या नहीं, ठीक है। मान लो उसको पता चला अवेलेबल है, फिर उसने मैन्युफैक्चरर से कंफर्म कर दिया कि मुझे आपकी जो बाइसाइकिल सीट्स हैं वो चाहिए, और इलेक्ट्रॉनिकली क्या कर दिया, ऑर्डर प्लेस कर दिया, बता दिया कितनी क्वांटिटी चाहिए, कितने प्राइस का चाहिए और कब तक मुझे वो ऑर्डर चाहिए। फिर सप्लायर क्या करेगा, जैसे उसको ऑर्डर मिलेगा वो उसको प्रोसेस करेगा, है ना। प्रोक्योरमेंट के बाद क्या होगा, ऑर्डर प्रोसेसिंग होगी। सप्लाई के पास ऑर्डर आ गया कि भाई इनको है, इनको बाइसाइकिल की सीट चाहिए, अब हमें क्या करना है, इनको सीट्स देनी है। तो इंस्टेंटली वो क्या करेगा, जब ऑर्डर रिसीव हो उसको प्रोसेस करना, शिपमेंट प्रिपेयर करना, ठीक है, एक एक कंफर्मेशन भेजना कि भाई ठीक है आपका जो ऑर्डर है वो हम सक्सेसफुली इस डेट तक पहुंचा देंगे। तो ये लॉजिस्टिक मैनेजमेंट करेगा, ऑर्डर कंफर्म हो गया, सप्लायर शिपमेंट के लिए कुछ अरेंजमेंट करेगा कि भाई वो शिपमेंट कैसे जाएगी, जो भी ट्रैकिंग डिटेल होगी वो सारी चीज़ें वो शेयर करेगा ऑनलाइन ही, दूसरे मैंने जिसने ऑर्डर प्लेस किया है उसको डिलीवरी डेट पता है इतने तक आपको पहुंच जाएगा। तो देखो जो पहले सिस्टम, जो सप्लाई चेन वाला जो सिस्टम था, एक गुड्स को फाइनल कस्टमर तक पहुंचाना, वो पहले क्या हो रहा था, ऐसे ही होता था। अब हमने जब बी टू बी एप्लीकेशन या सॉफ्टवेयर को यूज किया तो हमारा ये प्रोसेस क्या हो गया, इलेक्ट्रॉनिक हो गया, जिससे हमारा टाइम जो है वो सेव होने लग गया। ठीक है, electronic data interchange system are often used for the this purpose, mean supply chain management के लिए इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज के सिस्टम भी यूज होते हैं। बेसिकली ये वो टेक्नोलॉजी होती है जो आपको अलाउ करती है कि जो भी इलेक्ट्रॉनिक डॉक्यूमेंट्स है, जैसे आपका परचेज ऑर्डर हो गया, इनवॉइस हो गई, शिपिंग की नोटिस हो गई, वो आप कस्टमर तक क्या करें, इलेक्ट्रॉनिकली पहुंचा सकते हैं। तो ये सब चीज़ें करने से क्या होता है, आपका पेपर वर्क और मैनुअल एंट्री जो है वो नहीं होती है, तो उसमें टाइम सेव हो जाता है, एक्सचेंज फास्टर हो जाता है। तो इन सब चीज़ों के थ्रू आप देख पा रहे हो, यहाँ पे जब सप्लाई चेन मैनेजमेंट में आप ऐसा सॉफ्टवेयर या एप्लीकेशन यूज करते हो तो बिजनेस टू बिजनेस जो ट्रांजेक्शन है वो आसान हो रहे हैं अब। ठीक है, नेक्स्ट आता है ई प्रोक्योरमेंट। ई प्रोक्योरमेंट क्या है कि many business use B to B e procurement platform to streamline the procurement process. ठीक है, कोई भी आपको क्या करना है, ऑर्डर जो भी आपने प्लेस किया वो ले परचेज करना, कुछ भी परचेज करना है, तो बहुत सारे बिजनेस आप बी टू बी के ऐसे भी सॉफ्टवेयर या प्लेटफॉर्म यूज करते हैं जो उस प्रोसेस को क्या कर देते हैं, आसान बना देते हैं। मीन्स जैसे कि ये प्लेटफॉर्म क्या करते हैं, ये अलाउ करते हैं कंपनी को कि to source product and service from suppliers often through online catalogue and auction. Means जो भी सप्लायर है जो अपना प्रोडक्ट बेचना चाहते हैं वो इन सारे सिस्टम, इन सारे सॉफ्टवेयर में अपना जो भी डेटा है, ठीक है, कितना मतलब गुड्स है, ठीक है, कितने अवेलेबल है, क्वांटिटी क्या है, वे ये सब पब्लिश कर सकते हैं वहाँ पे। और फिर जैसे जिसको भी ज़रूरत है, जो भी मतलब लेना चाहता है वो सप्लायर के कैटलॉग को देख सकता है कि भाई इनके पास क्या क्या चीज़ें अवेलेबल है, कितनी क्वांटिटी में अवेलेबल, क्या प्राइस है, और जब उसको समझ आ जाएगा तो वो उसको ऑर्डर प्लेस कर देगा। ठीक है, तो ये प्रोसेस भी क्या कर दिया है आपका ई कॉमर्स के थ्रू आसान हो गया है। Next is online market place. अब जो बिजनेस टू बिजनेस में आसान करने के लिए क्या है, ऐसे सॉफ्टवेयर आ गए जो ऑनलाइन बायर और सेलर को क्या करते हैं, कनेक्ट कर देते हैं। मीन्स आपको जाने की जरूरत नहीं है, सेलर ढूंढने की जरूरत नहीं है, बायर को या सेलर को बायर ढूंढने की जरूरत नहीं है। ऑनलाइन एक मार्केट प्लेस बन गई है जहां पे आप गुड्स को खरीद सकते हैं और बेच सकते हैं। जैसे मिंत्रा हो गया, अमेजॉन हो गया, वो सब क्या कर रहे हैं, वो तो चलो कस्टमर से डील कर रहे हैं, जैसे जो बिजनेस वाले हैं, जो बिजनेस टू बिजनेस कर रहे हैं, ठीक है, जैसे कि जो रॉ मटेरियल दे रहे हैं और जिसको रॉ मटेरियल चाहिए, मान लो कोई स्टील से रिलेटेड कुछ बनाता है, उसको स्टील रॉ मटेरियल चाहिए तो वो बी टू बी कनेक्ट कर सकता है, बिजनेस टू बिजनेस कनेक्ट कर सकता है, ठीक है। इक्विपमेंट्स खरीद सकते हैं बिजनेसमैन दूसरे बिजनेस से, ठीक है। तो ये ऑनलाइन मार्केट प्लेस बना दिए, मतलब बी टू बी एप्लीकेशन के थ्रू ये भी आसान हुआ कि बहुत सारी बिजनेस टू बिजनेस सॉफ्टवेयर ऐसे होते हैं जो ऑनलाइन मार्केट प्लेस क्रिएट कर दिए हैं बायर और सेलर्स के लिए। Next is supplier relationship management कि बी टू बी एप्लीकेशंस जो हैं आपकी वो सपोर्ट करती हैं supplier relationship management by enabling to manage their relationship with supplier more effectively. अब क्या है कि ऐसे सॉफ्टवेयर भी हैं, बी टू बी एप्लीकेशंस की बात ही है ये सॉफ्टवेयर बिजनेस टू बिजनेस को हेल्प करने के लिए जो भी सॉफ्टवेयर, तो बहुत सारे ऐसे सॉफ्टवेयर जो सपोर्ट करते हैं सप्लायर का रिलेशनशिप मैनेजमेंट, मीन्स सप्लायर के साथ और अच्छा रिलेशन बिल्ड करने में हेल्प करते हैं बिजनेस जो भी उसके साथ ऑर्डर प्लेस कर रहा है उसको। ये प्लेटफॉर्म हेल्प करते हैं वेंडर के असेसमेंट में, परफॉर्मेंस मॉनिटरिंग में and collaboration with key supplier. Mean ये जो भी प्लेटफॉर्म है सप्लायर रिलेशनशिप मैनेजमेंट, ये क्या करते हैं, ये हेल्प करते हैं कि आप पहले दे, दे जाओ, ठीक है, प्लेटफॉर्म में जाके चेक करो कि कौन कौन से वेंडर, उनका पास डेटा कैसा है, उनका रेटिंग कैसी है उनकी प्रोडक्ट की, ठीक है, उन्हें सर्विस कितने समय पे दी, डिलीवरी की रेटिंग कैसी है। जब आप देख लोगे ना, समझ जाओगे कि हाँ ये जो सप्लायर है मेरे अकॉर्डिंग ये मुझे इसके साथ ही ऑर्डर प्लेस करना है, तो आप उसके साथ कोलैबोरेट कर सकते हो, बातचीत कर सकते हो, ठीक है। तो आप मॉनिटर कर सकते हो, देख सकते हो कि परफॉर्मेंस कैसी रही, उस हिसाब से अपने डिसीजन मेकिंग कर सकते हो कि आपको वहाँ ऑर्डर प्लेस करना है नहीं करना है। तो जो रिलेशनशिप है ये हेल्प कैसे कर रहा है कि आप उसी के साथ प्लेस करोगे ऑर्डर, तो आपका उसी सप्लाई के साथ क्या होगा, रिलेशनशिप अच्छा होगा, ट्रस्ट इश्यूज नहीं होंगे क्योंकि आपने ऑलरेडी बैक एंड में सब देख लिया है, असेस कर लिया है, तो ये सब चीजें। Next is collaborative planning, forecasting and replenishment, CPFR। Business use करती है B to B application for collaborative planning, forecasting and replenishment. This involve sharing demand and supply data with the partner to optimize inventory level and enhance demand planning. देखो बहुत सारे बी टू बी एप्लीकेशंस ऐसे भी हैं जो आपको हेल्प करते हैं कि आप एक साथ प्लानिंग कर पाओ, एक साथ डिमांड को, को या सप्लाई को फोरकास्ट कर पाओ और एक साथ उसी के अकॉर्डिंग उसको रिप्लेनिश कर पाओ। मीन्स जैसे बहुत सारे एक ऐसा प्लेटफॉर्म एप्लीकेशंस के थ्रू क्रिएट है जो कनेक्ट कर देता है सप्लायर्स को आपस में। तो अब जो आपस में सारे सप्लायर्स हैं तो आपस में डेटा शेयर करेंगे कि हमारे पास जैसे मान लो एक मैन्युफैक्चरर है, एक सप्लायर है, ठीक है, और बहुत सारे मैन्युफैक्चरर, बहुत सारे सप्लायर्स आपस में कनेक्ट हो गए, तो वो आप बताएंगे सप्लाई कि हमारे पास इतना ऑर्डर आ रहा है चीज़ों का, तो मैन्युफैक्चरर को एक आइडिया मिल जाएगा, हिट कर जाएगा कि मुझे इसके अकॉर्डिंग ही सप्लाई या डेट चीज़ों को मैन्युफैक्चर करना है, वो उस हिसाब से ही सिर्फ प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। मान लो आप हो, आप मैन्युफैक्चरर हो बाइसाइकिल के और मुझे क्या करना है आपसे ऑर्डर, मान लो आप इसके मैन्युफैक्चरर बनना चाहोगे, पेपर के मैन्युफैक्चरर हो, ठीक है, और मैंने आपको बता दिया कि मैं उसी पेपर के थ्रू बुक्स वगैरह जो है वो बनाती हूँ, तो मैंने आपको बता दिया कि अभी जो ऑर्डर आ रहा है बुक्स का वो इतना आ रहा है, तो आपको एक हेल्प मिल जाएगी कि आप एक साथ मिलके हम प्लानिंग कर लेंगे कि कितना आप बनाओ और कितना हम आपसे खरीदेंगे और कितनी डिमांड है, उस हिसाब से फिर चीज़ें होंगी, तो रिसोर्स का वेस्टेज कम होगा, टाइम का सेव होगा, ठीक है। उसी तरीके से आप इन्वेंट्री लेवल मेंटेन करके रहोगे, ऐसा नहीं कि भाई आपको पता तो है नहीं डिमांड कितनी है और आपने कम बनाया तो आपको लॉस हो रहा है, या आपने ज़्यादा बना दिया तो बिक नहीं रहा है।
तो जब सब साथ आके प्लान करके चीज़ों को फोरकास्ट करके करते हैं तो वो और ईजी हो जाती है। तो business to business application through ये भी हो पा रहा है। बी टू बी पेमेंट हो पा रही है, मीन्स एक बिजनेस दूसरे बिजनेस को पेमेंट करना चाहता है तो वो ऑनलाइन पेमेंट कर सकता है। Electronic fund transfer, virtual credit cards, online other payment method, UPI वगैरह ये सब यूज़ करके वो एक बिजनेस दूसरे बिजनेस की पेमेंट वगैरह कर सकता है। ज़रूरी नहीं है वहाँ जाके पेमेंट करो। तो ये भी सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन के थ्रू ईजी हुआ है। नेक्स्ट इज कॉन्ट्रैक्ट मैनेजमेंट, जो भी आपके कॉन्ट्रैक्ट है, अब एक बिजनेस दूसरे बिजनेस के साथ कॉन्ट्रैक्ट तो करता ही है, ठीक है, बिजनेस कॉन्ट्रैक्ट करेगा ही करेगा। जैसे आपके साथ मैंने कॉन्ट्रैक्ट किया कि मुझे इतना सामान चाहिए, इस डेट को चाहिए, इतनी क्वांटिटी में चाहिए, इस प्राइस पे चाहिए, तो हम लोग कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। जैसे हमने कॉन्ट्रैक्ट किया कि आप मुझे थ्री मंथ तक डायरेक्ट ये चीज़ दोगे, तो हम अब ऑनलाइन कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं। ऐसे एप्लीकेशन, ऐसे सॉफ्टवेयर है जो आपको हेल्प करते हैं कि आप ऑनलाइन कॉन्ट्रैक्ट क्रिएट करो और जो भी टर्म्स है, कंडीशन, उसको ट्रैक करो कि वो फुलफिल हो रही है समय पे नहीं हो रही हैं। और मान लो एक्सपायर होने वाला तो आपको एक वो एज अलार्म भी देगा कि भाई एक्सपायर होने वाला इसको रिन्यू करो और ऑटोमेटिकली रिन्यू हो जाएगा, ठीक है। और चेकआउट करेगा कि मतलब जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है, जैसे तीन महीने का कंडीशन था उस कॉन्ट्रैक्ट में, वो सेटिस्फाइड हो रही नहीं हो रही है, तो वो ऑनलाइन ट्रैकिंग भी होगी। तो और ईजी हो गया इन सॉफ्टवेयर के through business to business. Next is customer relationship management कि while typically associated with B to C, C R M system have application in B to B. Customer relationship management जो बेसिकली बिजनेस टू कस्टमर से ज़्यादा रिलेटेड है, लेकिन इस सिस्टम का हम यूज़ करते हैं बी टू बी में भी। बी टू बी में क्या हेल्प करता है, ये हेल्प करता है बिजनेस को कि वो रिलेशन मैनेज करे विद कॉर्पोरेट क्लाइंट। अब जैसे बिजनेस के उसके कस्टमर क्या है, उसके बिजनेस के लिए एक, एक बिजनेस के लिए उसके कस्टमर है, उसके कॉर्पोरेट क्लाइंट, मतलब जो बिजनेस के क्लाइंट्स हैं वो, तो उनके साथ रिलेशनशिप मैनेज करने में हेल्प करते हैं इस एस आर एम कि दे आर टुगेदर, वो आपस में इंटरेक्ट कर पा रहे हैं, अब टाइम टू टाइम अपडेट दे रहे हैं कि आपका जो प्रोडक्ट वो यहाँ आया है, ठीक है, आपने जो ऑर्डर प्लेस किया वो इतना है, रिसिप्ट रिसिप्ट शेयर कर रहे हैं, इनवॉइस शेयर कर रहे हैं, डेटा ट्रैक कर रहे हैं। तो इससे क्या हो रहा है, उनका आपस में क्लाइंट और बिजनेस का भी रिलेशन क्या हो रहा है, इंप्रूव हो रहा है, ठीक है। तो ये सारे जो एप्लीकेशन हैं वन बाय वन याद रखना और लिख के आना अपनी लैंग्वेज में। मार्केटिंग ऑटोमेशन का क्या है, मार्केटिंग ऑटोमेशन क्या है कि B to B marketing automation tools आते हैं जिन्होंने क्या किया है, बिजनेस को मैनेज हेल्प किया है बिजनेस को मार्केटिंग कैंपेन मैनेज करने के लिए, लीड जनरेट करने के और कस्टमर इंगेजमेंट। जैसे बहुत सारे B to B automation marketing means marketing में आप क्या कर रहे हो, अपने प्रोडक्ट को सेल करना चाह रहे हो, देखना चाह रहे हो उसकी कितनी डिमांड है, ठीक है, उस हिसाब से जो भी आपका ट्रैफिक आ रहा है उसको कन्वर्ट करना लीड में, तो इस तरीके से भी आपको क्या कर रहा है, ये सारे टूल्स हेल्प कर रहे होंगे, ठीक है। अब जैसे इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझो कि मान लो आप कोई सॉफ्टवेयर कंपनी है, ठीक है, वो मार्केटिंग ऑटोमेशन सॉफ्टवेयर यूज करती है ये चेक करने के लिए कि उसके वेबसाइट पे कितने विजिटर आ रहे हैं, वो ट्रैक कर रही है कितने विजिटर जो है मेरी वेबसाइट पे आ रहे हैं। फिर वो कोशिश करेगी कि मैं क्या करूँ, जो भी मेरे पास ट्रैफिक आ रहा है उसको लीड में कन्वर्ट करूँ। लीड में कन्वर्ट करने के लिए वो मान लो कुछ वेबिनार का ऑफर कर रही है, ठीक है, कि आप वेबिनार हमारा अटेंड करो, तो भाई वहाँ से जो ट्रैफिक है वो वहाँ जा रहा है, फिर वहाँ से हो सकता है उसको क्या हो, लीड मिल जाए, ठीक है, वो चीज़ वो खरीद लें, ठीक है। तो बहुत सारे और टूल्स हैं जो इन सब चीज़ों में हेल्प करें कि आप ऑनलाइन अपनी चीज़ों को मार्केट कर सकते हो, ऑनलाइन अपने कस्टमर मतलब जो भी बिजनेस उनको अवेयर करा सकते हो, ठीक है, देख सकते हो कि आपके पास कितना ट्रैफिक आ रहा है, उस ट्रैफिक को कैसे आपको चैनलाइज करना है, कैसे अपना नया प्रोडक्ट लॉन्च करना है ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बेच पाओ उस चीज़ों को, कैसे उनको कम्युनिकेट करना है उसके बारे में, ठीक है। ये सारी चीज़ें भी अब एक बिजनेस के लिए आसान हो गई है इन टूल्स के थ्रू। नेक्स्ट और लास्ट इज डेटा एनालिटिक्स कि B to B application often involve data analytics tools and platform to collect and analyse business data. मतलब बहुत सारे ऐसे भी प्लेटफॉर्म है जो आपको हेल्प करते हैं कि आप डेटा कलेक्ट कर पाओ, ठीक है, बिजनेस का जो भी डेटा है आपका वो आप कलेक्ट कर पाओ, ठीक है। बिजनेस का डेटा जैसे कि मान लो जो आपको हेल्प करे कि कितनी डिमांड है, ठीक है, क्या कंडीशन चल रहा है, क्या ट्रेंड चल रहा है, उसके रिगार्डिंग आप डेटा कलेक्ट कर सकते हो, फिर उसी हिसाब से अपनी जो भी डिसीजन मेकिंग है वो कर सकते हो, ठीक है, उसी हिसाब से अपनी स्ट्रैटेजी बना सकते हो कि कितनी सप्लाई रखनी है, ठीक है, या कितना हमें स्टॉक मेंटेन करके रखना है। तो एक बिजनेस को ये जो टूल्स हैं कि जो डेटा दे रहे हैं, क्योंकि भाई डेटा पे ही सब कुछ है, आपके पास आज के आपके कस्टमर्स का डेटा है तो ही आप एनालाइज कर पाओगे कि फ्यूचर में आपके कस्टमर कब कितना डिमांड करेंगे, ठीक है। तो डेटा एनालिटिक्स टूल्स में सिंपल है कि ऐसे सॉफ्टवेयर भी हैं जो आपको डेटा प्रोवाइड कर रहे हैं और उस डेटा का यूज करके आप डिसीजंस मेकिंग अपनी स्ट्रैटेजीज बना सकते हो, वो ईजी हो जाएगा, ठीक है गाइस। सो हमने यहाँ पे डिस्कस किया है आपके ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। So now guys, in this video we are going to discuss this topic that is key technologies for B2B। ठीक है, B2B के लिए कौन-कौन सी की टेक्नोलॉजीज हैं जो हम यूज करते हैं वो हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले वाला जो पार्ट था जिसमें हमने डिस्कस किया था कि एप्लीकेशंस क्या है, तो काफ़ी हद तक ये ना आपका एप्लीकेशन से के पॉइंट से ही रिलेटेड है कि वहाँ पे कौन-कौन से सॉफ्टवेयर हम यूज़ करते हैं B2B में। सिमिलरली कौन-कौन सी टेक्नोलॉजीज हम यूज़ करते हैं बिजनेस टू बिजनेस में, ठीक है। तो ये मुझे टॉपिक जो है आपका सिलेबस का ऑलमोस्ट सेम ही लगा और ऑलमोस्ट सेम ही चीज़ें हैं भी यहाँ पे। तो बिजनेस टू बिजनेस ट्रांजेक्शन में हमें पता है क्या होता है, भाई बिजनेस टू बिजनेस एक बिजनेस दूसरे बिजनेस से क्या कर रहा है, ट्रांजेक्शन कर रहा है, मीन्स इसने ऑर्डर प्लेस किया, ये उसको सप्लाई कर रहा है, ठीक है, एक बिजनेस दूसरे बिजनेस से डीलिंग कर रहा है। जैसे मैन्युफैक्चरर है, कोई चीज़ बनाता है और जो जैसे कल का एग्जाम्पल भी लिया था, मान लो कि आप जो हो वो जो है कुछ पार्ट्स बनाते हो, ठीक है, ऑटोमोबाइल्स के कुछ पार्ट्स बनाते हो, और मैं जो हूँ मान लो मेरा जो बिजनेस है मैं क्या बनाती हूँ, स्कूटी बनाती हूँ, ठीक है, बाइक बनाती हूँ मान लो, तो मुझे कुछ पार्ट्स चाहिए होंगे, ठीक है, जैसे कि मुझे मान लो टायर चाहिए या फिर जो भी वगैरह कुछ भी चाहिए, तो वो मैं आपके बिजनेस से ऑर्डर कर सकती हूँ जो आप पार्ट्स बना रहे हो, ठीक है, आप बनाते हो टायर वगैरह बनाते हो।
ब्रेक्स वगैरह बनाते हो, तो मुझे जो भी चाहिए होगा मैं आपसे ऑर्डर कर लूँ। तो ये क्या था, एक बिजनेस का दूसरे बिजनेस से ट्रांजेक्शन हो रहा है। तो बेसिक क्या है, एक्सचेंज हो रहा है प्रोडक्ट और सर्विसेज का या इन्फॉर्मेशन का between business rather than between business and consumer. यहाँ बी टू सी की बात नहीं हो रही, यहाँ बी टू सी की बिजनेस से कंज्यूमर की बात नहीं हो रही, यहाँ पे बी टू बी की बात हो रही कि एक बिजनेस दूसरे बिजनेस के साथ क्या कर रहा है, एक्सचेंज कर रहा है चीज़ों को। Several key technology play essential role in facilitating on optimizing B to B operation. इसलिए जो बी टू बी के ऑपरेशन है, जो काम है, उसको आसान बनाने के लिए बहुत सारे टेक्नोलॉजी हम यूज करते हैं। वो टेक्नोलॉजी कौन-कौन सी है वो हम देखने वाले हैं। तो पहला है आपका enterprise resource planning ERP system. ठीक है, एंटरप्राइज रिसोर्स प्लानिंग सिस्टम क्या होता है? ERP system integrate various business processes and functions, जैसे फाइनेंस हो गया, एचआर हो गया, इन्वेंट्री मैनेजमेंट हो गया, सप्लाई चेन हो गया, into a centralised system. Basically जो एक ये ईआरपी सिस्टम है ना, वो क्या करता है कि एक बिजनेस के जितने भी डिपार्टमेंट है, मान लो जितने भी फंक्शन है, जैसे कि एक बिजनेस में एचआर डिपार्टमेंट होगा जो हायर कर रहा होगा लोगों को, एक फाइनेंस होगा जो पूरा फाइनेंस मैनेज कर रहा होगा, एक इन्वेंट्री मैनेजमेंट डिपार्टमेंट होगा जो देख रहा होगा कि गुड सर्विसेज जो बन रहा है उसका स्टॉक है या नहीं है, एक होगा जो ये देख रहा होगा कि जो बन गया है गुड्स वो सप्लाई हो रहा है सही से नहीं हो रहा, कस्टमर तक पहुंच रहा है या नहीं पहुंच रहा है। तो ईआरपी सिस्टम बेसिकली एक ऑनलाइन ऐसा सिस्टम है जो बिजनेस के इन सारे एरिया को आपस में क्या कर देता है, कनेक्ट कर देता है। मीन्स इन सारे, अ, जो भी डिपार्टमेंट है या इन सारे फंक्शंस की जो भी डेटा है उसको कलेक्ट करके एक जगह लाके खट-, इकट्ठा कर देता है। ठीक है, this technology enable seamless coordination and data sharing across different department within the organisation and can streamline B to B transaction by automating workforce and improving efficiency. अब मान लो ये क्या करता है, जैसे बताया कि बहुत सारे जो भी आपके एरियाज हैं, जो बहुत सारे फंक्शन है, उनके सारा डेटा जो है वो एक जगह लाके क्या कर देता है, इकट्ठा कर देता है। अब एक जगह इकट्ठा कर दे रहा है तो फिर क्या आसान हो रहा है, ये आपको आ रहा होगा क्वेश्चन। देखो जैसे कि बहुत सारा डेटा जैसे फाइनेंस का हो गया, ह्यूमन रिसोर्स का हो गया, कि, अ, सप्लाई चेन का हो गया, इन्वेंट्री सेल्स का हो गया, या कस्टमर रिलेशनशिप का हो गया, तो जितना भी डेटा है, अब मान लो कि फाइनेंस का डेटा आपके पास ये जगह अवेलेबल है, तो एचआर को का फाइनेंस का डेटा चाहिए तो उसको वो डेटा मिल रहा है। ठीक है, या सप्लाई चेन को, अ, डेटा चाहिए कि इन्वेंट्री या सेल्स का क्या स्ट्रक्चर है, क्या चल रहा है, तो वो उसको वहां से डेटा उठा लेगा। तो हमें अलग-अलग डिपार्टमेंट के पास जाके उसकी रिपोर्ट्स लेने की जरूरत नहीं है। एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे सारा डेटा ऑटोमेटिकली आपको एक जगह मिल रहा है, जिसके बेसिस पे आप डिसीजन ले सकते हो। ठीक है, तो ये क्या करता है, आपको हेल्प करता है कि आप बहुत सारे बिजनेस के प्रोसेस को आपस में क्या कर लो, इंटीग्रेट कर लो, लिंक कर लो। ठीक है, अब एग्जाम्पल से देखेंगे कि कैसे ये वर्क कर रहा है। मान लो एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जो ईआरपी सिस्टम यूज कर रही है, एक कस्टमर के पास, अब सेल्स का देखना, सेल्स, अ, से रिलेटेड इंफॉर्मेशन, कस्टमर ने एक ऑर्डर प्लेस किया कंपनी की वेबसाइट के थ्रू, तो ईआरपी सिस्टम ऑटोमेटिकली क्या करेगा, देखेगा कि कितना इन्वेंट्री, अब उसके पास तो सारा डेटा है कि इन्वेंट्री का भी डेटा है, उसके पास तो सेल्स का भी डेटा है, उसके पास तो फाइनेंस का भी डेटा है। तो सबसे पहले जैसे ऑर्डर प्लेस हुआ वो देखेगा जाके कि इन्वेंट्री लेवल कितना है मेरे पास, ठीक है। और जैसे इन्वेंट्री लेवल चेक करेगा उस हिसाब से वो प्रोडक्शन स्केड्यूल कर देगा कि इतने समय तक आपको प्रोडक्शन जो है वो करना पड़ेगा, ठीक है। अगर उसने देखा कि प्रोडक्ट स्टॉक पे नहीं है तो ईआरपी सिस्टम क्या करेगा, परचेज ऑर्डर जनरेट कर देगा कि सप्लायर को बता देगा कि आप बनाना शुरू करो, ठीक है। सप्लाई ऑर्डर क्या कर देगा, एक तरीके से जनरेट कर देगा कि आप ये ऑर्डर आया है, इसके लिए आपको क्या करना है, बनाना पड़ेगा सामान को। तो हमारे पास ये कौन सा डिपार्टमेंट है, ये इन्वेंट्री या प्रोक्योरमेंट, क्योंकि भाई उसने इन्वेंट्री लेवल चेक किया नहीं है तो ईआरपी को क्या किया, इंफॉर्मेशन दी कि सेल्स होगी, सेल्स डिपार्टमेंट के पास एक ऑर्डर आया है तो आपको क्या करना है, उसके लिए वर्क करना शुरू कर दो, ठीक है। ईआरपी सिस्टम क्या करेगा, उसी हिसाब से जो भी आपका प्रोडक्शन है उसकी प्लानिंग करेगा कि रिसोर्स कितने अवेलेबल है चेक करेगा, कस्टमर की डिमांड क्या है, मेरे पास ह्यूमन रिसोर्स कितना अवेलेबल है, कितनी कैपेसिटी, उसके हिसाब से वो प्रोडक्शन की प्लानिंग करना शुरू कर देगा। उसके बाद वो ये भी देखेगा कि जो फाइनेंस वाला स्ट्रक्चर डेटा है उसमें वो ये भी चेक करेगा कि मेरे पास प्रॉपर उसके लिए अमाउंट है या नहीं। फिर इनवॉइस जनरेट करेगा, एज ऑर्डर आया है, बना है, बनेगा तो उसकी इनवॉइस जनरेट करना, फिर ट्रैक करना क्या पैसा आया नहीं आया, पेमेंट को ट्रैक करते रहना, ये सारी चीज़ें भी ऑटोमेटिकली वो उस ऑर्डर से रिलेटेड करेगा। और ये भी हेल्प करेगा ये इंश्योर करने में कि जो भी एम्प्लॉयज़ हैं उन तक ये इन्फॉर्मेशन गई हो और वो लोग भी अपने वर्क करना शुरू करें और उनको भी इससे जो भी रिजल्ट से बेनिफिट मिल रहा है वो उनको मिले। तो एक ईआरपी सिस्टम जिसने सारे डिपार्टमेंट को या प्रोसेस को लिंक कर दिया है, वो इस तरीके से वर्क करता है कि सबको साथ लेके एक साथ कोऑर्डिनेट कर देता है ताकि जो भी एक बिजनेस का दूसरे बिजनेस के साथ ट्रांजेक्शन है वो सक्सेसफुली हो जाए। तो पहला तो ये हो गया। दूसरा है आपका customer relationship management system, C R M system. देखो कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट बेसिकली तो बी टू सी के लिए यूज होता है, लेकिन यहाँ पे कुछ की इंपॉर्टेंट बी टू बी में भी है, ठीक है। सीआरएम सिस्टम हेल्प करता है बिजनेस को कि वो ट्रैक करे और रिलेशनशिप को मैनेज करे दूसरे बिजनेस के साथ, कस्टमर डेटा एनालाइज करे, ऑप्टिमाइज करे सेल मार्केटिंग स्ट्रेटेजी। अब जो आपका ये कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट सिस्टम है, इसके पास आपके जो भी एक बिजनेस के दूसरे बिजनेस के क्लाइंट्स हैं, ठीक है, एक बिजनेस के जो भी क्लाइंट्स हैं दूसरे बिजनेस, उनके पास उनका डेटा यहाँ पे अवेलेबल होता है। तो आप चेक कर सकते हो कि आपके कस्टमर की इंफॉर्मेशन क्या है, कि उसका कॉन्टैक्ट डिटेल क्या है, उसने पास, पास में कुछ खरीदा है या नहीं खरीदा है, परचेज हिस्ट्री क्या रही है, उसकी प्रेफरेंस क्या रही है, उस हिसाब से आप पूरा चेकआउट कर सकते हो एक कस्टमर की जो भी क्वेरीज है उसको। नेक्स्ट है रिलेशनशिप को ट्रैक करना और मैनेज करना। सीआरएम आपको हेल्प करता है कि आप बिजनेस को ट्रैक करो कि आपका जो भी कस्टमर जिसने ऑर्डर आप मान लो आपको प्लेस किया है, ठीक है, आपने पहले उसकी हिस्ट्री इन्फॉर्मेशन चेक कर दी, जो भी ऑर्डर आया आपने देख लिया पास में क्या था, सब आपको पता चल गया। अब आप उससे टच में रहोगे कि ईमेल फोन कॉल्स के थ्रू उसको क्या कर सकते हो, इन्फॉर्म कर सकते हो कि आपकी जो चीज़ें हैं या ऑर्डर दिया है या ऐसे बन रहा है, या फिर उसने पास में ऑर्डर नहीं प्लेस किया है तो उसको ट्रैक कर सकते हो कि आप नया स्टॉक है आप ऑर्डर प्लेस करें। तो इससे क्या होगा, रिलेशनशिप इंप्रूव हो रहा है, आप बार बार उसको क्या कर रहे हो, टारगेट कर रहे हो। इसी के हिसाब से जो सी, सी आर एम होते हैं वो कस्टमर जो भी होते हैं आपके कस्टमर का जो भी डेटा है उसके बेसिस पे उसको क्राइटेरिया में बांट देते हैं कि किस इंडस्ट्रीज का आपका बिजनेस वाला कस्टमर है, ठीक है, वो कौन सी इंडस्ट्री से बिलोंग करता है, उसकी कंपनी का साइज क्या है, किस लोकेशन में उसकी इंडस्ट्री है, परचेजिंग बिहेवियर कैसा है, कैसे कैसे कितने ऑर्डर। तो आपके पास ये पूरा एक सिस्टम आपके पास डेटा तैयार कर देता है कि अब आप इस डेटा के हिसाब से क्या कर पाओगे, अपनी सेल्स कैसे करनी है वो समझ पाओगे, कैसे उनको बार बार रिमाइंड देना है, ठीक है, कैसे अपने मार्केटिंग एफर्ट्स लगाने हैं, वो सब चीज़ें आप इजीली कर पाओगे एक बिजनेस दूसरे बिजनेस को अटेंड करने के लिए। तो ये आपका हेल्प करता है इस सिस्टम के थ्रू आपका चीज़ों को आसान बनाने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट जो आपके हैं यहाँ पे टेक्नोलॉजी जो आप यूज़ करते हैं वो है इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज। इंटरचेंज हो रहा मीन्स चेंज हो रहा है, कौन सा डेटा चेंज हो रहा है, किस फॉर्म में, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में। मीन्स ईडीआई आपको हेल्प करता है कि जो भी इलेक्ट्रॉनिक एक्सचेंज है बिजनेस के डॉक्यूमेंट, जैसे आपने परचेज ऑर्डर है, आपने दूसरे जिसने प्लेस किया उसको शेयर कर सकते हो, इनवॉइस दे सकते हो कि आपकी इनवॉइस ये, शिपिंग नोटिस बता सकते हो कि ये नोटिस है आपके यहाँ इतने तारीख को पहुंच जाएगा, ये निकल चुका है, ठीक है। वो एक बिजनेस दूसरे बिजनेस के साथ शेयर कर सकता है इन टूल्स के through, that is electronic data interchange, ठीक है। This technology eliminate manual process, अब आपको लिख के दिख के देने की जरूरत नहीं है, एरर नहीं होगा भाई, मशीन कर रही है वो सारी चीज़ें, और ईजिली इन्फॉर्मेशन जो है दूसरे बिजनेस तक पहुंच जाएगी, जो भी उसका डेटा है ट्रैकिंग पे वो डॉक्यूमेंट्स के regarding. Next is supply chain management system. Supply chain management system हमने इससे पहले भी पढ़ा था कि एक मैन्युफैक्चर मैन्युफैक्चरिंग पॉइंट से एंड कस्टमर तक प्रोडक्ट पहुंचाने के थ्रू और जितनी भी एक्टिविटीज होती है वो आती है आपकी सप्लाई चेन मैनेजमेंट में, ठीक है। तो सप्लाई चेन मैनेजमेंट में जो हेल्प करता है, जो सप्लाई चेन मैनेजमेंट सिस्टम है, जो टूल्स है, जो सप्लाई के चेन को मैनेज करता है, वो टूल आपको हेल्प करता है कि जो भी गुड्स का फ्लो है, सर्विस का या इंफॉर्मेशन का, वो आराम से सप्लाई चेन के थ्रू हो जाए। In B to B scenario S C M system enable efficient inventory management, demand forecasting, supply collaboration and logistic optimization. ये क्या करता है, ये सिस्टम जो है वो आपको पूरी इंफॉर्मेशन देता है, ठीक है। ये इंश्योर करता है कि जो भी आपकी इन्वेंट्री है वो प्रॉपर मेंटेन हो, ठीक है। डिमांड को फोरकास्ट कर लेता है ये सिस्टम की डिमांड क्या होगी आपके कस्टमर की, उस हिसाब से आपके पास पूरी इन्वेंट्री मैनेज हो, ठीक है। सप्लाई के साथ कोऑर्डिनेट करना, उसको बताना कि आपका जो प्रोडक्ट है वो हमने डिस्पैच कर दिया है, ये आपको इनवॉइस है, ये आपको मिल जाएगा, ठीक है। लॉजिस्टिक को अरेंज करना, ठीक है, कि पार्टनर्स जो हैं वो डिलीवर करें सप्लाई को समय पे। ये सारा सिस्टम इन सब चीज़ों को आसान बना देता है एक बिजनेस के लिए, जिससे क्या होगा, विजिबिलिटी इनहेंस होगी, जो भी आपके पास ऑर्डर प्लेस किया उसको भी टाइम टू टाइम डेटा मिलता रहेगा, ट्रैकिंग मिलती रहेगी, आराम से आप कोऑर्डिनेट कर लोगे, सारे सप्लाई चेन के जो भी पार्टनर्स हैं उनको एक दूसरे के साथ इन्वेंट्री वाला कोऑर्डिनेट कर लेगा, लॉजिस्टिक्स से कि सामान पहुंच रहा नहीं पहुंच रहा, ये पूरा सिस्टम सबको लिंक कर देगा, जिससे क्या होगा, सप्लाई इजीली कस्टमर तक पहुंच जाएगी। ठीक है, तो ये भी एक टूल है जो यूज कर रहे हैं। E commerce and online market place basically क्या है, B to B e commerce platform and online market place enable करते हैं बिजनेस को कि वो ऑनलाइन प्रोडक्ट और सर्विसेज को क्या करें, खरीदे और बेचे। एक ऐसा प्लेटफॉर्म बना दिया जहाँ पे बायर्स आके और सेलर आके आराम से ऑनलाइन अपने प्रोडक्ट को बेच और खरीद सकते हैं। ठीक है, डिजिटल मार्केट प्लेस बना दिया जहाँ पे बायर्स या बिजनेस जो है वो सप्लाई के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूटर के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, कस्टमर के साथ ग्लोबली, ठीक है, ट्रांजेक्शन कर सकते हैं, कोई निगोशिएशन करना है वो कर सकते हैं, कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं एक डिजिटली इन्वायरमेंट। ठीक है, तो ये भी बेनिफिट है। कोलैबोरेशन एंड कम्युनिकेशन टूल, ऐसी टेक्नोलॉजी भी यूज होती है जो बी टू बी को हेल्प कर रही है कि आप अच्छा खासा कम्युनिकेशन जो है वो कर पाओ, कोलैबोरेट कर पाओ अपने जो भी स्टेक होल्डर जो भी बिजनेस है उनके साथ। मतलब ऐसे टूल्स हैं, ऐसे टेक्नोलॉजीज हैं जैसे कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सकते हो भाई, जिस बिजनेस ने आपके पास ऑर्डर प्लेस किया है आप उसको वीडियो कॉल के थ्रू बातचीत कर सकते हो, उसको मैसेज कर सकते हो। ठीक है, प्रोजेक्ट को मैनेज करने के टूल्स आते हैं वो यूज कर सकते हो, डॉक्यूमेंट शेयरिंग प्लेटफॉर्म यूज कर सकते हो, जिससे क्या होगा आप रियल टाइम पे अपने जो भी आपका क्लाइंट है बिजनेस उसके साथ कम्युनिकेट कर सकते हो। टीम वर्क होगा, एक साथ आप कोलैबोरेट करोगे, बातचीत करोगे, इन्फॉर्मेशन शेयर करोगे, आइडियाज शेयर करोगे आपस में, तो वो आसान हो जाएगा। तो लास्ट जो है वो है big data analytics and business intelligence tool. ये भी टूल्स हैं जो आपको हेल्प कर रहे हैं, बड़े डेटा को, बड़े डेटा का एनालिटिक्स दे रहे हैं आपको। ठीक है, और एक तरीके की बिजनेस इंटेलिजेंस मींस ये हेल्प करता है बिजनेस को कि वो लार्ज वॉल्यूम ऑफ डेटा को एनालाइज करे। टू मींस जब आपके पास बहुत सारा डेटा अवेलेबल है उसको एनालाइज करो तो आप अच्छे डिसीजन ले पाओगे, आप समझ पाओगे चीजें चल क्या रही, मार्केट में हो क्या रहा है, कस्टमर किस तरीके से बिहेव कर रहा है, ऑर्डर किस तरीके से दे रहा है। ठीक है, उसी हिसाब से जब आप यूज करके अपनी डिसीजंस लोगे, उसी हिसाब से जब अपनी प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ाओगे या डिमांड को मैनेज करोगे या स्टॉक अवेलेबल रखोगे, तब आप आसानी से चीज़ों को कर पाओगे। तो बी टू बी रिलेशनशिप को इम्प्रूव करने के लिए, ग्रोथ करने के लिए बिजनेस में ये हेल्प कर रहा है आपका big data analytical intelligence tool. Right guys, तो हमने ये डिस्कस किया है। In this video we are going to start with this topic that is types of B to B market place. और ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि B to B market place कितने हैं। आपके जो सिलेबस NEP के अकॉर्डिंग उसमें लिखा हुआ है आपकी कि कैरेक्टरिस्टिक्स आपको बताने हैं या कह लो फीचर्स जो है वो आपको बताने हैं बायर ओरिएंटेड, सप्लायर ओरिएंटेड और इंटरमीडिएट ओरिएंटेड मार्केट प्लेस के। ठीक है, तो हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मार्केट प्लेस क्या होती है। देखो मार्केट क्या है, ठीक है, अगर हम मार्केट की बात करें तो पहले क्या होता था, सिर्फ फिजिकल प्लेस जहाँ पे जैसे कि आप जाके चीज़ें खरीद सकते हो, आसपास की मार्केट वही मार्केट होती थी। बट अभी क्या है, अभी क्या है मतलब जब से इंटरनेट का इवोल्यूशन है तब से क्या है कि आप ऑनलाइन मार्केट भी चीज़ें हैं, मीन्स आप ऑनलाइन चीज़ों को बेचो खरीद सकते हो। ठीक है, तो मार्केट क्या है, एक ब्रॉडर कॉन्सेप्ट है जो दोनों एरियाज को कवर कर रहा है, चाहे आप ऑनलाइन बेचो चाहे फिजिकल मार्केट में जाके चीज़ों को बेच या खरीद रहे हो, वो सब कुछ क्या आएगा, मार्केट में ही आएगा।
ठीक है। सो अब अगर हम बात करें कि अलग अलग मार्केट की प्लेसेस की अलग अलग फीचर्स होंगे अलग अलग टाइप्स होंगे, जिसके बेसिस पे हम क्लासीफाई कर रहे हैं तीन मार्केट प्लेस को। पहली है आपकी सप्लायर ओरिएंटेड, दूसरी है आपकी बायर ओरिएंटेड और तीसरी है आपकी इंटरमीडिएट ओरिएंटेड मार्केट। ठीक है। अब इसमें कैसे क्लासिफिकेशन किया हमने मार्केट प्लेसेस को, वो हमने किया है कि किसका कंट्रोल है मार्केट पे। ठीक है, अगर सप्लायर का है तो भाई सप्लायर ओरिएंटेड है, बायर का है तो बायर ओरिएंटेड है, और दोनों का मिलजुल के एक साथ है तो वो आपकी इंटरमीडिएट ओरिएंटेड में कंसिडर की जाएगी, राइट। सो हम मूव कर रहे हैं वन बाय वन डिटेल में देखेंगे कि आखिर ये मार्केट प्लेस क्या है और ये कैसे वर्क करती हैं। अगर हम सप्लाई ओरिएंटेड मार्केट प्लेस की बात करें तो सप्लायर ओरिएंटेड मीन्स सप्लायर के थ्रू क्या है, ये ओरिएंटेड है। मीन्स अगर बात करें कि सप्लायर यहाँ पे मार्केट प्लेस क्या करता है, क्रिएट करता है। जैसे मान लो कि कोई सप्लायर है, उसने अपना ऑनलाइन स्टोर बनाया, ऑनलाइन स्टोर के थ्रू वो क्या कर रहा है, प्रोडक्ट को बेच खरीद रहा है। तो ये मार्केट किसने क्रिएट की है, ये मार्केट क्रिएट की है सप्लायर ने, जहाँ पे वो अपने प्रोडक्ट को डायरेक्टली क्या कर रहा है, इंडिविजुअल कस्टमर या बिजनेस को सेल कर रहा है। आपने देखा होगा ऐसी बहुत सारी कंपनीज की वेबसाइट हैं जो डायरेक्टली सेल करती हैं अपने प्रोडक्ट को। अब अब हर ही मैं देखती हूँ हर ही ब्रांड की खुद की वेबसाइट भी होती ही होती है। जैसे एप्पल का अगर आपने फ़ोन खरीदना है तो एप्पल की खुद की वेबसाइट है, वहाँ से जाके डायरेक्टली, ठीक है, वो सप्लायर डायरेक्टली आपको सेल कर रहा है, आप खरीद सकते हो वहाँ पे जाके, ठीक है। इसके अलावा बहुत सारे जो क्लोज ब्रांड है उनके भी अपनी खुद की वेबसाइट है जहाँ पे आप जाके डायरेक्ट क्या कर रहे हो, खरीद सकते हो। एच एन एम की अपनी खुद की वेबसाइट है, ज़ारा की खुद की है, तो आप वहाँ जाके डायरेक्टली भी खरीद सकते हो। तो इन लोगों ने क्या किया, अपना खुद का मार्केट प्लेस बना रखा है जहाँ पे वो डायरेक्टली क्या कर रहे हैं, कस्टमर से इंगेज कर रहे हैं और उनको डायरेक्टली सेल कर रहे हैं, चाहे वो कस्टमर इंडिविजुअल कस्टमर हो चाहे वो बिजनेस हो। हम बिजनेस की बात करेंगे क्योंकि हम बी टू बी बात कर रहे हैं। तो एक ऐसा सप्लायर जो अपने बिजनेस जो उसके अंडर है, जो मतलब उससे गुड्स खरीदते हैं, उसको ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के थ्रू अपने चीज़ों को बेच रहा है। The supplier manage this online store to promote and sell their product. Supplier क्या करता है, इस ऑनलाइन स्टोर को प्रमोट करता है और अपने प्रोडक्ट को क्या कर रहा है, सेल कर रहा है, ठीक है। भाई उसी का काम है, उसने बनाई है तो उसको ही सब कुछ मैनेज करना है। एग्जाम्पल ले सकते हैं जैसे कि बिग कंपनी है डेल, डेल खुद की वेबसाइट है उसकी, जहाँ पे वो कंप्यूटर को आप खरीद सकते हैं और एसेसरीज डायरेक्टली उससे बाय कर सकते हैं। तो ये एक ऐसी मार्केट प्लेस है जो सप्लायर ने बनाई है, सप्लायर मैनेज कर रहा है चीज़ों को और सप्लायर का ही क्या है, कंट्रोल है, ठीक है। अगर हम बात करें फीचर्स की तो फीचर्स इससे से निकल के आएंगे कि सप्लायर कंट्रोल प्लेटफॉर्म एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसमें सप्लायर का पूरा पूरा कंट्रोल है, बायर का नहीं है। भाई सप्लायर ने बनाया वो डायरेक्ट सेल कर रहा है, ठीक है, डायरेक्ट सेल करी मतलब डायरेक्टली सप्लायर जो है वो बायर को बेच रहा है। प्रमोशन और मार्केटिंग, सप्लायर जो है प्रमोशन कर सकता है, मार्केटिंग कैंपेन कर सकता है अपने प्लेटफॉर्म पे, ठीक है, ताकि लोग वहाँ पे खरीदें और चीज़ों को, जैसे डिस्काउंट देना या मार्केटिंग करना, प्रमोशन करना कि ये डील चल रही है आप आके परचेज कर सकते हैं, वो डायरेक्टली अपने वेबसाइट पे ट्रैफिक लाएगा। प्रोडक्ट रेंज है, अब सिर्फ सप्लायर ही है उस वेबसाइट पे जो अपनी प्रोडक्ट दे रहा है, तो इतनी वैरायटीज तो नहीं मिलेंगी कस्टमर को जाके, जो वो बना रहा है बस उतनी ही वैरायटी आपको वो ऑफर कर पाएगा।
Customer relationship management, directly customer से इंटरेक्ट कर रहा है तो ऑफकोर्स अच्छे रिलेशनशिप बिल्ड होंगे। कस्टमर अगर वहाँ पे जाके सेटिस्फाइड होता है प्रोडक्ट की सर्विस से तो वो बार बार वहाँ से चीज़ों को परचेस करेगा, उसकी लॉयल्टी रहेगी उस पे। जैसे बहुत लोग वेबसाइट से खरीदते हैं ब्रांड की, तो उनको वहाँ पे ज़्यादा कन्वीनियंस लगती है अपार्ट फ्रॉम किसी और वेबसाइट से खरीदने से। Next is buyer oriented market place. Buyer oriented means ये मार्केट प्लेस बायर ने बनाई है, ठीक है। जैसे कि कोई ऑक्शन साइट होती है जहाँ पे सप्लायर बिड कर सकते हैं कि उन्हें अपने प्रोडक्ट को सेल करना है बायर को। मीन्स एक ऐसी मार्केट प्लेस जो किसी जो किसने बनाई है, बायर ने बनाई है। और बायर क्या करता है, सप्लाई जो भी सप्लायर्स उनको इन्वाइट करता है कि आप आइए और अपने प्रोडक्ट को बेचिए बायर को, ठीक है। जो भी बायर है जिसने मार्केट प्लेस बनाई है वो द बायर इनवाइट करता है multiple suppliers to offer their best price and term for the product the buyer need. जैसे कि मान लो वॉलमार्ट है, उसकी लार्ज रिटेलर है वॉलमार्ट, इसने एक वेबसाइट बना रखी है जहाँ पे ये सप्लायर को बुलाता है कि आप आइए और बिड करिए, ठीक है, जो भी आप प्रोडक्ट इस मुझे सप्लाई करना चाहते हैं। तो अलग अलग ब्रांड आएंगे, ठीक है, अलग अलग बोली लगाएंगे कि हम आपको ये चीज़ इतने में देंगे, हम आपको ये चीज़ इतने में देंगे। फिर उसको जो सही लगेगा वॉलमार्ट को, फिर वो उस सप्लायर को क्या करेगा, अपॉर्चुनिटी देगा अपने प्लेटफॉर्म पे और उससे चीज़ें को खरीदेगा, ठीक है। तो ये बायर ओरिएंटेड मीन्स बायर का पूरा कंट्रोल है यहाँ पे। वो बुला रहा है सप्लायर्स को, सप्लायर्स को ऑप्शन दे रहा है कि आप उसको सामने अच्छी डील रखें और जिसकी डील उसको अच्छी लग रही है उसको वो फाइनल कर रहा है। तो बायर कंट्रोल प्लेटफॉर्म है, बिडिंग सिस्टम है, ठीक है। सप्लायर अपनी अपनी बिड रखेंगे जो बायर की नीड को फुलफिल कर रहा होगा। कॉम्पिटेटिव प्राइसिंग है भाई, अब बिडिंग में सब सप्लायर चाहेंगे कि मेरा पास हो जाए, मेरा पास हो जाए, मुझे अपॉर्चुनिटी दे वॉलमार्ट, मेरे से चीज़ें खरीदे, ठीक है, uh, मेरे से बल्क में ले, फिर जाए कस्टमर तक। तो भाई ऑफकोर्स प्राइस कम करके आप बताओगे कि मुझे अपॉर्चुनिटी मिल जाए, तो कॉम्पिटेटिव प्राइसिंग रहेगी उसके सामने। कस्टम स्पेसिफिकेशन, मान लो बायर की कोई नीड है, रिक्वायरमेंट है जो आपको लगता है पूरी कर सकते हैं, तो आप अपने प्रोडक्ट में वो डाल के उसको बोलेंगे कि आप ऐसा चाह रहे थे, हमने ऐसा देना है, हम आपको ऐसे प्रोवाइड कर रहे हैं, तो आप हमें अपॉर्चुनिटी दीजिए, हमें सेलेक्ट करिए। प्रोक्योरमेंट एफिशिएंसी, ईजिली वो बायर को सामान जो है वो मिल जाती है, भाई इतने सारे सप्लायर्स हैं जो बिड कर रहे हैं, आराम से वो जो भी इन्वेंट्री जो भी स्टॉक है उसको ले सकता है, ठीक है। तो ये हो गया बायर ओरिएंटेड। इंटरमीडिएटरी ओरिएंटेड क्या है, यहाँ पे ना ही सप्लायर ने कोई प्लेटफॉर्म बनाया, ना ही बायर ने बनाया, ये किसी मिडिल मैन ने बनाया है। ये एक इंटरमीडिएट कंपनी है, उसने बनाया है एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पे वो बायर को भी बुला रही है, सेलर को भी बुला रही है कि आप एक दूसरे के साथ बिजनेस कर सकते हो। Means intermediate platform provide a provide a platform and service to help buyer and seller complete their transaction. मान लो कोई सप्लायर्स को बुला रखा है उसने और बायर्स को बुला रखा है, तो बायर्स जो भी हैं जो खरीदना चाहते हैं किसी सप्लायर से चीज़ें, वो आ सकते हैं और सप्लायर उनको बेच सकता है। तो एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहाँ पे दोनों को बुला के क्या कर रहे हैं, ट्रांजैक्शन फैसिलिटेट कर रहे हैं। जैसे कि अलीबाबा प्लेटफॉर्म है जो अलग-अलग बिजनेस को बुलाता है और उनको अपॉर्चुनिटी देता है कि आप लोग आपस में क्या करें, चीज़ों को खरीदें और बेचें, ठीक है।
तो थर्ड पार्टी मैनेज कर रही है इसको, वाइड रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स या वाइड रेंज ऑफ पार्टिसिपेंट होंगे, क्योंकि बहुत सारे बायर हैं, बहुत सारे सेलर्स हैं जो आपस में कनेक्ट कर पा रहे हैं कि प्लेस में एक दूसरे की सर्विस को ले सकते हैं, खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं। Additional services, provide services such as payment processing. अब जैसे यहाँ प्लेटफॉर्म में पेमेंट करनी है तो कैसे होगा, उसका सिस्टम प्रोवाइड करता है ये प्लेटफॉर्म। लॉजिस्टिक कैसे प्रोडक्ट डिलीवर होगा उसमें हेल्प करेगा। डिस्प्यूट, कोई लड़ाई झगड़ा हो गया दोनों में तो उसको सॉल्व करने में हेल्प करेगा। तो ये सर्विसेज भी ये प्लेटफॉर्म आपको एडिशनली दे रहा है as a as a middle man या इंटरमीडिएटरी। ट्रस्ट मैकेनिज्म, ठीक है, रेटिंग होंगी, रिव्यू होंगी अलग अलग सप्लायर्स की, अलग अलग बायर्स की, तो आप देख सकते हैं जिसको आपको ट्रस्ट हो रहा है उसको आप अपने प्रोडक्ट को बेचेंगे, ठीक है। Scalability, can handle a large volume of transaction and participant. बहुत सारे ऑफकोर्स पार्टिसिपेंट्स हैं, बहुत सारे सप्लायर्स हैं, बहुत सारे बायर्स हैं, तो अच्छे से हैंडल कर सकता है ये सिस्टम इंटरमीडिएटरी वाला इन सबको, ठीक है। ऐसा सिस्टम बनाया है जहाँ पे थर्ड पार्टी जो है वो इन सब चीज़ों में क्या कर रही है, इन्वॉल्व हो रही है कि वो एक प्लेटफॉर्म दे रही है, भाई बायर आए सेलर आए, अपना जो भी ट्रांजेक्शन करना है एक दूसरे से करें, और मल्टीपल बायर है, मल्टीपल सेलर है, आपके पास चॉइसेस बहुत सारी अवेलेबल हैं, एडिशनल सर्विसेज भी दे रहा है ताकि आपके ट्रांजेक्शन को और सपोर्ट कर पाए, मजबूत बना पाए, कोई भी रिजोल्यूशन है वो आपको दे पाए। रेटिंग रिव्यूज ये सब भी आपको यहाँ प्रोवाइड की जा रही है कि सेलर की क्या रेटिंग है, क्या किस बायर का क्या परफॉर्मेंस है, क्या उसका बैकग्राउंड है, वो सब आपको मिल रहा है, तो आप उस हिसाब से ट्रस्ट करके चीज़ों को कर सकते हैं, राइट। कंपैरिजन टेबल अगर हम देखें कि क्या है इन सब में, अगर डिफरेंस आ जाए आपके एग्जाम में तो कैसे लेके आएंगे कि जो सप्लायर ओरिएंटेड मार्केट प्लेस है, बायर है, इंटरमीडिएटरी किसने बनाई है, सप्लायर में वाले ने सप्लायर ने बनाई है, बायर वाले ने बायर ने बनाई है, और ये इंटरमीडिएटरी या मिडल मैन ने बनाई है। मेन पर्पस क्या है कि सप्लायर का तो है कि डायरेक्टली कस्टमर को अपने प्रोडक्ट बेचना या बिजनेस को। बायर ओरिएंटेड का क्या है, सप्लायर को बुलाना कि वो बिड करे, ठीक है, और जो बायर की नीड है उस अकॉर्डिंग फिर वो उसको प्रेफरेंस देके चीज़ें लेगा। इंटरमीडिएटरी में क्या है, जो बायर है सेलर उनको कनेक्ट करना और आपस में उन लोग की डीलिंग कराना। कंट्रोल की बात करें, यहाँ पे सप्लायर का पूरा कंट्रोल है, यहाँ पे बायर का कंट्रोल है और यहाँ पे मिडिल मैन का कंट्रोल, ठीक है। तो ईजी थे ये तीन, अच्छे से याद हो जाएंगे। तो ये कंट्रोल वाला रिपीट है। एग्जाम्पल अगर देखो कि डेल का ऑनलाइन स्टोर, उसकी खुद की वेबसाइट है, डायरेक्टली कस्टमर को, बिजनेस को अपने प्रोडक्ट सेल कर रहा है। वॉलमार्ट प्रोक्योरमेंट साइट, वे ये बुला रहा है सेलर सप्लायर्स को कि आप आइए, जैसे मान लो मैदा है, वो अलग अलग सप्लायर आएंगे, अपनी अपनी पॉइंट रखेंगे, मेरा प्राइस ये, मेरा प्राइस वो, मेरा प्राइस है। भाई एज अ वॉलमार्ट जिसको कन्वीनियंट लगेगा, जिस ब्रांड का उसको रखना है वो उसको बुलाएगा। Alibaba and Amazon business, Amazon business भी बुलाता है, ठीक है, कनेक्ट करता है बायर्स और सप्लायर्स को कि आपस में जो बायर बिजनेस में है, सप्लायर बिजनेस है, आएँ और आपस में ट्रांजेक्शन करें। पार्टिसिपेंट की बात करें तो यहाँ पे इंडिविजुअल कस्टमर और बिजनेस यूजर दोनों हो सकते हैं, यहाँ पे मल्टीपल सप्लायर्स हो सकते हैं, यहाँ पे मल्टीपल बायर और सेलर्स हो सकते हैं। प्लेटफॉर्म फीचर्स की बात करी जाए तो सप्लायर कंट्रोल प्लेटफॉर्म है, डायरेक्ट सेल्स है, प्रमोशन, मार्केटिंग, लिमिटेड रेट, मतलब यहाँ पे आपको सारे फीचर्स बता रहे हैं कि डायरेक्ट सेल है, प्रमोशन कर सकते हैं, ठीक है, लिमिटेड प्रोडक्ट की वैरायटी कम है, कस्टमर का रिलेशनशिप अच्छे से मेंटेन कर सकते हैं। बायर कंट्रोल प्लेटफॉर्म के देखें तो भाई सप्लायर आते हैं तो बिड कर, बिडिंग करते हैं, कॉम्पिटेटिव प्राइसिंग हो सकती है, कस्टम स्पेसिफिकेशन हो सकती है। हमने सब फीचर में डिस्कस किया, जो फीचर डिस्कस करके आए ना वही सारे फीचर यहाँ पे आपको लिख देने हैं। तो ये था आपका क्या, ये था आपका टाइप्स ऑफ मार्केट प्लेस जो हमने डिस्कस किया, ठीक है। दो और हैं आपके एडवांटेज और चैलेंजेस को लेके कि, अ, क्या एडवांटेज डिसएडवांटेज एडवांटेज है। पहले एडवांटेज की बात करेंगे, सप्लायर में क्या एडवांटेज, भाई डायरेक्ट रिलेशनशिप बना रहे हो कस्टमर के साथ, आपका प्राइस पे कंट्रोल है। यहाँ पे कॉम्पिटेटिव प्राइसिंग है, ठीक है, सप्लाई ऑप्शन को लेके, अ, मतलब कॉम्पिटिटर्स आ रहे हैं और सप्लायर आ रहे हैं बहुत सारे और आपको बेस्ट से बेस्ट प्राइस देने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, आप सस्ते से सस्ता ले सकते हो इन सब में से। यहाँ पे क्या है, वाइड रीच है, एडिशनल सर्विस है। वाइड रीच है मतलब आप ज़्यादा लोगों तक पहुँच सकते हो, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा सेलर और सप्लायर को ला सकते हो। चैलेंजेस की बात करी जाए तो limited to supply product, potentially less choice, मतलब कि लिमिटेड है सप्लाई प्रोडक्ट तक, इतने सप्लायर्स नहीं है, आपको भी पता है, और लेस चॉइस है, ये एक डिसएडवांटेज है। यहाँ पे भाई इतनी सारी मल्टीपल बिट्स आती है कि उनको मैनेज कर पाना टफ होता है। और अगर यहाँ देखें तो हम इंटरमीडिएटरी पे डिपेंड कर रहे हैं, मिडिल मैन को ला रहे हैं बायर और सेलर के बीच में, वो भी अपनी फीस और कमीशन लेगा सर्विसेज के लिए, तो हो सकता है प्राइस बढ़े। Guys, in this video we are going to discuss this topic that is electronic data interchange, meaning, objective and benefits. ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज क्या होता है, ईडीआई है आपके में टॉपिक में, इसकी मीनिंग, ऑब्जेक्टिव और बेनिफिट्स को समझेंगे। देखिए बहुत ही बेसिक एग्जाम्पल अगर लो ईडीआई का, तो जैसे कि एक आप कोई भी इंफॉर्मेशन शेयर करनी होती है किसी को, आप ईमेल्स के थ्रू करते हो। सिमिलरली कोई बिजनेस को कोई इन्फॉर्मेशन शेयर करनी है, लाइक बिजनेस क्या इन्फॉर्मेशन शेयर करेगा, बिजनेस शेयर कर सकता है उसके ट्रांजेक्शन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दूसरे बिजनेस को, लाइक किसी बिजनेस के पास कोई ऑर्डर प्लेस किया है, ठीक है, तो उसको उसकी रिसिप्ट भेजना कि आपका ये ऑर्डर है, ये पेमेंट है, ठीक है, आपको इतना बिल है, इतना पे करना है, ठीक है, वो सारी टर्म्स एंड कंडीशन, ये सब चीज़ें, शिपिंग की नोटिस कि आपका प्रोडक्ट आपको डिलीवर हो भेज दिया गया है, इस तक डिलीवर हो जाएगा, ठीक है, किससे आ रहा है, कब तक मिलेगा, ये बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जब एक बिजनेस पेपर में लिख के नहीं बल्कि इलेक्ट्रॉनिकली सेंड करता है, जैसे कि ईमेल आप भेजते हो, बट यहाँ पे बिजनेस ईमेल में क्या भेज रहा है, डॉक्यूमेंट्स भेज रहा है, ठीक है, वो होता है आपका इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज। जो ये सॉफ्टवेयर, ये जो सिस्टम हेल्प करता है एक बिजनेस को इलेक्ट्रॉनिकली डेटा शेयरिंग में, वो होता है ईडीआई, ठीक है। तो एक वे है जिसके थ्रू बिजनेस क्या करते हैं, इन्फॉर्मेशन सेंड करते हैं एक दूसरे को electronically instead of using paper. एक बिजनेस को दूसरे बिजनेस को कुछ भी भेजना, इनवॉइस भी भेजना, तो पेपर के फॉर्म में नहीं, आप इलेक्ट्रॉनिकली सेंड कर रहे हैं अपने सब सिस्टम से दूसरे सिस्टम में, ठीक है। It is like sending an email but it is use for sending business document. Email की तरह है, बट यहाँ पे हम क्या सेंड कर रहे हैं, डॉक्यूमेंट सेंड कर रहे हैं बिजनेस की, जैसे कि ऑर्डर्स हो गया, इनवॉइस हो गया, शिपिंग नोटिस हो गई। ये EDI make it faster, cheaper and more accurate for companies to communicate and do business with each other. भाई ईडीआई ने क्या कर दिया, फास्टर कर दिया। आपको कोई भी डेटा डॉक्यूमेंट भेजना है तो इससे पहले आपको अगर जाके देना पड़ा तो समय लगेगा, ठीक है। अगर पेपर दे रहे हो, अब वो पेपर का आप डिलीवर हो, मान लो आप डाक से भेज रहे हो, पोस्ट से भेज रहे हो, ऑफिस से भेज रहे हो, तो समय लगेगा। यहाँ पे क्या है, फास्टर एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम विद इन सेकेंड से विद इन मिनट चला गया वो, ठीक है। चीपर है, आपको पैसा खर्च करने की जरूरत नहीं है इंक में, पेपर पे या कोरियर पे, चार्जेस पे नहीं है, ठीक है। वो आपके लिए चीपर है और एक्यूरेट है भाई, डेटा जो है वो सिस्टम के थ्रू जा रहा है, मशीन के थ्रू जा रहा है, सटीक इन्फॉर्मेशन पहुंचेगी, ठीक है। तो की पॉइंट अगर हम देखें इसके, तो पहला है ऑटोमेट कम्युनिकेशन। जो जो आपका कम्युनिकेशन है वो ऑटोमेटिक हो जाएगा, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिकली मैसेज सेंड हो रहे हैं। कॉमनली यूज्ड अगर देखा जाए किस लिए यूज किया जाता है, तो इनवॉइस सेंड करने के लिए, basically business document, invoice, order, shipping details, इन सब के लिए। एफिशिएंसी है भाई, ट्रांजेक्शन स्पीड हो जाएगा और एरर के चांसेस कम होंगे। एग्जाम्पल देखो कि instead of sending a paper purchase order by mail, एक मेल्स के थ्रू पेपर परचेज ऑर्डर भेजने की जगह अगर आप उसका इलेक्ट्रॉनिक वर्जन डायरेक्टली सप्लायर के कंप्यूटर सिस्टम में सेंड कर रहे हो, तो ये है आपका ईडीआई का एग्जाम्पल। फास्टर जाएगा, इंश्योर करेगा कि जो इन्फॉर्मेशन है वो एक्यूरेट पहुंचे एक सप्लायर के सिस्टम तक और जल्दी से पहुंचे, आपकी कॉस्ट भी सेव, ठीक है। तो ये हो गया एग्जाम्पल। नेक्स्ट मूव करेंगे हम ऑब्जेक्टिव्स के साथ। अगर हम ऑब्जेक्टिव्स की बात करें कि क्या क्या रोल है या कह लो क्या ऑब्जेक्टिव अचीव क्या करना चाहता है ईडीआई सिस्टम, तो पहला एफिशिएंसी को बढ़ाएगा, ठीक है। ईडीआई का एम है कि आपकी जो काम करने की क्षमता है उसको बढ़ाना, क्योंकि बिजनेस डॉक्यूमेंट का जो एक्सचेंज है वो फास्टर हो रहा है, एफर्ट जो है वो मैनुअल नहीं लग रहे हैं, आपको टाइप करने की जरूरत नहीं है कि मान लो जैसे कि कोई रिटेलर है, ठीक है, कोई रिटेलर बिजनेस ने आपके पास ऑर्डर प्लेस किया, ठीक है, मान लो सौ यूनिट उसने आपसे मंगवाई है किसी चीज़ की, लाइक आप पेन बेचते हो उसकी, तो उसने परचेज ऑर्डर का क्या किया, आप हो रिटेलर, आपके पास सिस्टम है, आपने सिस्टम में परचेज ऑर्डर डाल दिया कि मुझे हंड्रेड यूनिट ऑफ पेन चाहिए। आपकी ईडीआई आपके में ईडीआई सॉफ्टवेयर है, ईडीआई ने क्या किया, इसी को इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया, जो दूसरे का सिस्टम, ठीक है, सप्लायर के पास भी ईडीआई प्लेटफॉर्म है, वो प्लेटफॉर्म जिस लैंग्वेज में समझता है उसने क्या किया, इस ऑर्डर की डिटेल को उसमें कन्वर्ट कर दिया उस लैंग्वेज में। अब जो सप्लायर के सिस्टम पे, ईडीआई सिस्टम पे जाएगा तो ईडीआई सिस्टम उसको एनालाइज करेगा, देखेगा, एंड देन वो उस लैंग्वेज में, उस फॉर्मेट में कन्वर्ट करके आपको दे देगा कि आपको ये चीज़ उसको प्रोवाइड करनी है जो ये ऑर्डर आया है। बेसिकली ये बताएगा भी नहीं ऑर्डर करना है, वो डायरेक्टली ऑटोमेटिक पूरा सिस्टम रहेगा कि इतनी इन्वेंट्री जो है वो घटा देगा। लाइक आपके पास जो भी इन्वेंट्री है सप्लायर के पास मान लो जितनी भी है लाखों में, उससे जितनी यूनिट का है सौ सौ यूनिट का वो रिड्यूस कर देगा, जिससे एक आइडिया लग जाएगा सबको कि भाई इतनी यूनिट जो है वो बिकनी है और हमें उसको सप्लाई करना। फिर शिपिंग फर्दर वो प्रोसीड कर देगा और शिपिंग की इन्फॉर्मेशन भी दूसरे सिस्टम में जिसने ऑर्डर प्लेस किया तो वहां तक पहुंचा देगा ईडीआई सॉफ्टवेयर। तो ये क्या कर रहा है, ऑटोमेटिकली यही पूरा सिस्टम ही चीजों को हैंडल कर रहा है, आपको हैंडल करने की जरूरत नहीं है, आपका ट्रांजेक्शन ईजिली हो रहा है, ठीक है। एक्यूरेसी बढ़ रही है क्योंकि अब मैनुअल एंट्री की नीड नहीं है। जैसे मान लो कि मैं, मैंने ऑर्डर परचेज ऑर्डर आया, अब मुझे सिस्टम में मैनुअली फीड करना पड़, पड़ रहा है जो सप्लायर के थ्रू जाए।
या मुझे उसको ईमेल मेल के थ्रू भी मुझे फीड करना पड़ रहा है हंड्रेड यूनिट। मान लो मैंने हंड्रेड यूनिट की जगह वन थाउजेंड यूनिट कर दी, मेरे से गलती हो सकती है, लेकिन ईडीआई से गलती नहीं होगी। ईडीआई हेल्प करता है रिड्यूसिंग ह्यूमन एरर्स, वो हम कर सकते हैं मान लो यूनिट में या क्वालिटी में वो हमसे हो सकती है, लेकिन हमने जो परचेज ऑर्डर से किया गलती वो की, बट ईडीआई नहीं करेगा। वो परचेज ऑर्डर में जो लिखा वही फीड करके वही अपनी लैंग्वेज कन्वर्ट करके जो दूसरा का सिस्टम का ईडीआई समझ सकता है वो वहाँ पे पहुँचाएगा। ठीक है, कॉस्ट रिडक्शन है, ऑफकोर्स आपकी कोई कॉस्ट नहीं लग रही है पेपर की, पोस्टेज की, ना ही किसी लेबर की जिसके थ्रू आप वो फीडिंग करवाते। ठीक है, ये सब आपको कॉस्ट बच रही है आपकी इसके थ्रू। स्ट्रीमलाइन कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन आपका क्विक है, रिलायबल है, ऑफकोर्स आप जो भी बिजनेस है आपस में क्विकली इन्फॉर्मेशन को शेयर कर ले रहे हैं। ठीक है, जैसे ऑर्डर प्लेस किया, दूसरे सिस्टम में आया, उसने इन्वेंट्री वगैरह को कम किया, बताया पूरे सिस्टम में कि ये ऑर्डर है, आपको प्रोसीड करना, शिपिंग अरेंज करी, शिपिंग इन्फॉर्मेशन दूसरे सिस्टम में डाली और उसको पहुंचाई। तो ये पूरा सिस्टम जो है वो कम्युनिकेशन का क्विक हो गया, फास्ट हो गया और रिलायबल है, आप भरोसा कर सकते हो ईडीआई पे। ठीक है, कि वो एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन ही क्या कर रहा होगा, ट्रांसफर कर रहा होगा या ले रहा होगा। ठीक है, और हमें बता रहा है। Next is increase productivity, time of course save हो रहा है, कॉस्ट सेव हो रही है, तो प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी। जो भी ह्यूमन आप लगाते हैं डेटा फीडिंग में वो अब फ्री है, आप उनका कहीं और यूज़ कर सकते हो। ठीक है, उनसे और अच्छे टास्क करा सकते हो, हाई वैल्यू टास्क में उन्हें लगा सकते हो, जिससे आपकी ओवरऑल प्रोडक्टिविटी ऑर्गेनाइजेशन की बढ़ेगी। बिजनेस रिलेशनशिप स्ट्रांग हो गई, जब टाइमली ऑर्डर आया, टाइमली ऑर्डर को सिस्टम ने समझा, टाइमली ऑर्डर के थ्रू उसने पूरा प्रोसेस करवा दिया और टाइमली डिलीवरी भी इंश्योर कर दी, तो भाई सामने वाली पार्टी भी खुश, हम भी खुश, जिससे हमारे कस्टमर का सेटिस्फेक्शन बढ़ रहा है, उसका भरोसा बढ़ रहा है। ठीक है, तो ये कुछ हो गई इसके ऑब्जेक्टिव जो ये अचीव करता है। बेनिफिट्स को भी आप ऐसे ही लिख सकते हो, फास्टर प्रोसेसिंग है। ठीक है भाई, ट्रांजेक्शन जो है वो फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड्स में हो जा रहा है। ट्रेडिशनल मेथड में समय लगता कि उस सिस्टम से जो भी मान लो हमारे पास ऑर्डर आता फिर हम उसको कन्वे करते हैं और फिर हम इन्वेंट्री के लिए जो भी शिपिंग का डॉक्यूमेंट बनाते हैं वो हम सेंड करते हैं खुद से मैनुअली टाइप करके लिख के, जिसमें समय लगता ही लगता, तो उसके कंपैरेटिवली ये ईजी है। नेक्स्ट इज एरर रिड्यूस है, एज हमें मैनुअल डेटा नहीं एंटर करना पड़ रहा है, ईडीआई खुद से डेटा एंटर कर रहा है और इससे क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रही है हमारी एक्यूरेसी और कंसिस्टेंसी। ये एक फॉर्मेट में भी ईडीआई भेजता है हमेशा, जैसे कोई डॉक्यूमेंट है जो है एक बेसिक फॉर्मेट यूज करता है उसके थ्रू देता है, जैसे कि इतनी क्वांटिटी है ये वो, जिससे भी आप जैसे आप लिखते हो ना रिपोर्ट एक फॉर्मेट में लिखते हो, उसी तरीके से ईडीआई भी जो भी इंफॉर्मेशन भेज रही है आपकी वो एक फॉर्मेट में भेजती है दूसरे सिस्टम को, दूसरा सिस्टम भी जो इंफॉर्मेशन दे रहा है रिटर्न वो भी फॉर्मेट में देता है। तो एक कंसिस्टेंसी रहती है कि इस फॉर्मेट में ही चीज़ें आपके पास आ रही हैं, डिलीवर हो रही है और एग्जैक्टली सटीक चीज़ें आ रही हैं। ठीक है, एरर नहीं है। कॉस्ट सेविंग है, ईडीआई आपकी पेपर की कॉस्ट, प्रिंटिंग की कॉस्ट, पोस्टेज कॉस्ट, ये सब रिड्यूस करने में हेल्प करता है, तो ये भी आपके लिए एक बेनिफिट है। Improve inventory management, inventory management का ठीक है, इन्वेंट्री को मैनेज करना इंप्रूव हो जाता, आसान हो जाता है आपके लिए। Real time information exchange through EDI leads to better inventory control, reduce stock level and associated carrying cost. Means real time update देता रहता है कि कितनी हमारी इन्वेंट्री है, कितना हमने इन्वेंट्री में मान लो ऑर्डर आया, कितनी कम हो गई है, कितना हमें मैनेज करना है। अब अगर ऑर्डर करना है, ऑर्डर करना है, प्रोडक्शन करना है, हमें दोबारा से इन्वेंट्री को रिप्लेनिश करके वो हमें अपडेट करता रहता है, इन्फॉर्मेशन देता रहता है एक्सचेंज की, तो उसके थ्रू हम अपनी इन्वेंट्री को प्रॉपरली मैनेज कर सकते हैं। कस्ट-, अ, बिजनेस के रिलेशनशिप इंप्रूव होंगे जब टाइमली और एक्यूरेटली कम्युनिकेशन हो रहा है, चीज़ों का लेन देन हो रहा है, ट्रांजेक्शन, अ, के डॉक्यूमेंट शेयर हो रहे हैं, टाइमली उनको इन्फॉर्मेशन मिल जा रही है कि अब क्या ऑर्डर दिया है तो शिपिंग का क्या स्टेटस है। इससे ऑफकोर्स सामने वाली पार्टी भी खुश है, रिलाई कर रही है आप पे कि आप टाइम टू टाइम उसको अपडेट दे रहे हैं। बेटर डिसीजन मेकिंग हो पाएगी जब आपके पास रियल डेटा रहता है जो ईडीआई आपको देती है, उससे आप डिसीजन मेकिंग प्रोसेस कर सकते हो, जो इनेबल करता है बिजनेस को कि वो effectively market changes, customer demand. जैसे मान लो कि ईडीआई आपको बता रहा है कि क-, डिमांड जो है वो आपके स्टॉक को लेके कम है, उतनी ज़्यादा चीज़ें नहीं आ रही, तो आप समझ सकते हो कि आपको क्या डिसीजन लेना है, फर्दर वो चीज़ को प्रोड्यूस करना नहीं करना है, अ, मार्केट में चेंजेस क्या हैं उस हिसाब से आप क्या कर सकते हो, रिएक्ट कर सकते हो, रिस्पॉन्ड कर सकते हो। Now guys, in this video we are going to start with this topic that is private sector interface in e-governance. ठीक है, e-governance में private sector interface क्या है, बेसिकली यहाँ पे हम समझेंगे कि किस तरीके से प्राइवेट सेक्टर जो है वो गवर्नमेंट को हेल्प कर रहा है, गवर्नमेंट की सर्विसेज में हेल्प कर रहा है थ्रू ई प्लेटफॉर्म या ऑनलाइन मोड। ठीक है, सो अगर हम इसकी बात समझें कि होता क्या है कि प्राइवेट सेक्टर इंटरफेस बेसिकली एक पॉइंट होता है जहाँ पे इंटरैक्ट करते हैं प्राइवेट सेक्टर और पब्लिक सेक्टर एक दूसरे के साथ। ठीक है, so private sector interface in e governance refers to the involvement and collaboration of private enterprise in the development, implementation and management of digital government services. Mean मान लो कि गवर्नमेंट है, ठीक है, वो कोई सर्विसेज देना चाहती है सिटीजन्स को, एम्प्लॉयज़ को या अदर गवर्नमेंट को, जिसको भी देना चाहती है, सर्विसेज प्रोवाइड करना चाहती है, ठीक है, तो उस सर्विसेज के लिए बहुत सारे, अ, जैसे मान लो तरीके हैं जिसको बनाने, लाइक उसको कोई अगर ऐप डिज़ाइन करवाना है जिसके थ्रू वो सर्विसेज को दे पाए, तो उस ऐप के डेवलपमेंट में उसको कैसे लागू करना है, कैसे उसको प्रॉपरली मैनेज करना है, इन सब चीज़ों में इन सब चीज़ों में प्राइवेट सेक्टर क्या करता है, सपोर्ट प्रोवाइड करता है पब्लिक सेक्टर को। ठीक है, तो बेसिकली प्राइवेट सेक्टर किस तरीके से इंटरैक्ट करता है पब्लिक सेक्टर की सर्विसेज को इजी बनाने में, उनको हेल्प करने में, ये हम यहाँ पे समझ रहे हैं। This partnership can enhance efficiency, reach and effectiveness of e government initiative. मान लो गवर्नमेंट ने कोई भी इनिशिएटिव लिया है, ठीक है, जो वो ऑनलाइन मोड के थ्रू, अ, देना चाहता है लोगों को, पब्लिक को, तो उसमें उसको हेल्प चाहिए होगी। ठीक है, प्राइवेट सेक्टर उसको हेल्प कर सकता है उस चीज़ को इन्हांस करने में, उसकी रीच को बढ़ाने में, उसकी इफेक्टिवनेस को बढ़ाने के। आपने बहुत बार देखा होगा कि गवर्नमेंट जो है वो प्राइवेट सेक्टर्स के साथ क्या करती है, कोलैबोरेट करती है, ठीक है, मर्ज करती है कि भाई जो हमें ऐप चाहिए वो आप बना के दे दो, उसका जो भी मैनेजमेंट वगैरह है वो आप चेक करो, देखो, मैनेज करो, उसको इम्प्लीमेंट, अ, का काम आप करो। तो यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर बेसिकली सपोर्ट करता है पब्लिक सेक्टर को।
कि वो जो भी ई सर्विसेज देना चाह रही है पब्लिक को या जिसको भी वो प्रोवाइड कर पाए ईजिली ठीक है तो किस तरीके से ये काम होता है, कैसे वर्क करता है, वो अगर हम देखें तो पहला आप समझ सकते हो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पीपीपी ठीक है। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप क्या है, जहाँ पे पब्लिक गवर्नमेंट प्राइवेट के साथ क्या करती है, पार्टनरशिप करती है, टाई अप करती है। मींस प्राइवेट कंपनी जो है वो गवर्नमेंट के साथ टीम अप कर सकती है उसको अपनी सर्विसेज देने के लिए और प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने में। जैसे कि गवर्नमेंट का कोई प्रोजेक्ट है जो उसे पूरा करना है, ठीक है, या उसको सर्विसेज वगैरह देनी है पब्लिक को, तो वो प्राइवेट कंपनी क्या करती है, उसमें गवर्नमेंट की हेल्प करती है उसके साथ कोलैबोरेट करके। जैसे कोई स्पेशल स्किल्स है, एडवांस टेक्नोलॉजी है, एक्स्ट्रा फंड है, वो प्राइवेट सेक्टर गवर्नमेंट सेक्टर को प्रोवाइड करती है ताकि वो प्रोजेक्ट को एफिशिएंटली और इफेक्टिवली क्या कर पाए, पूरा कर पाए। मान लो कोई प्रोजेक्ट है जिसको कवर करना है गवर्नमेंट को, कोई इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है, उसको ज़रूरत है भाई फंड की ज़रूरत है या स्किल्स की ज़रूरत है या अच्छी टेक्नोलॉजी की ज़रूरत है, तो वो प्राइवेट सेक्टर्स के साथ कोलैबोरेट कर सकता है, टीम अप कर सकता है, उसको कह सकता है कि आप हमें इस तरीके से हेल्प करिए ताकि हम ये सर्विसेज को डिलीवर कर पाएँ। Providing technology infrastructure, private company जो है वो नेसेसरी टेक्नोलॉजी जैसे कि कंप्यूटर्स चाहिए, मान लो गवर्नमेंट को कोई वो वर्क कर रही है, प्रोजेक्ट कर रही है, उसमें कंप्यूटर्स की ज़रूरत है या सॉफ्टवेयर की ज़रूरत है या इंटरनेट कनेक्टिविटी की ज़रूरत है, तो प्राइवेट सेक्टर उसको ये चीज़ें प्रोवाइड कर सकता है ताकि वो आराम से अपने प्रोजेक्ट्स को कर या सर्विसेज को कर पाए, ठीक है। जैसे गूगल हो गया, माइक्रोसॉफ्ट हो गया, ये क्लाउड सर्विसेज या इंटरनेट इंटरनेट का इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करती हैं गवर्नमेंट को ताकि वो अपनी सर्विसेज को ईजिली पब्लिक तक पहुंचा पाए, ठीक है। नेक्स्ट कैसे हेल्प कर रही है private sector, developing and maintaining service platform. मान लो प्राइवेट कंपनी है, उसने कोई वेबसाइट को बनाया और मैनेज कर रही है या गवर्नमेंट सर्विसेज के लिए ऐप बना रही है, जैसे गवर्नमेंट को कोई सर्विस देनी है, ठीक है, जैसे कि देखो they build platform for task like paying tax और अप्लाइंग फॉर पासपोर्ट, जैसे लोगों को पासपोर्ट के लिए अप्लाई करना, भाई उसको एक वेबसाइट की ज़रूरत है, ठीक है, गवर्नमेंट को, ताकि वो ये सर्विस दे पाए अपने लोगों को, कि वो अप्लाई कर पाए या टैक्स पे कर पाए ऑनलाइन, तो इसके लिए वो प्राइवेट सेक्टर से हेल्प मांग सकती है, उनके साथ कोलैबोरेट कर सकती है, वो उनको ये चीज़ दे सकती है, इन रिटर्न ये उनको पेमेंट कर सकती है, तो ये होगा। Driving innovation and research, private companies जो है वो नई टेक्नोलॉजी में बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट करती हैं और इनोवेशन के टुवर्ड अपना फोकस रखती हैं, तो वो गवर्नमेंट को इस चीज़ में भी हेल्प कर सकती है। जैसे गवर्नमेंट को नई टेक्नोलॉजीज़ की ज़रूरत है या इनोवेटिव सोल्यूशंस की ज़रूरत है, तो वो उसको सजेस्ट कर सकती है गवर्नमेंट को और उसमें हेल्प कर सकती है। जैसे कि स्मार्ट सिटीज़ डेवलप करने में, अर्बन का मैनेजमेंट सही करने में, डेटा को एनहांस करने में ये क्या कर सकती है, गवर्नमेंट की हेल्प कर सकती है और डिसीजन मेकिंग को अच्छा कर सकती है गवर्नमेंट की, ठीक है। उनको इनोवेटिव सोल्यूशन और रिसर्च डेटा देके। ट्रेनिंग एंड कैपेसिटी बिल्डिंग, अगर देखो प्राइवेट कंपनी है वो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को ट्रेन कर सकते हैं टेक्नोलॉजी और मैनेज डिजिटल सिस्टम के थ्रू। जैसे आपने देखा होगा कि टीचिंग एरिया में भी बहुत सारे टीचर्स को जैसे कि किसी ऐप के बारे में सिखाना है या कैसे आप स्मार्ट बोर्ड को रन करेंगे, तो बहुत सारी प्राइवेट कंपनी है जो ये चीज़ें सिखा रही हैं टीचर्स को, गवर्नमेंट टीचर्स को ट्रेनिंग दे रही है इसकी, ठीक है। डिजिटल बोर्ड्स अगर गवर्नमेंट इंस्टॉल करवा रहा है स्कूलों में तो उसके लिए भी ट्रेनिंग चाहिए, उसको भी इम्प्लीमेंट कराना, तो वो प्राइवेट सेक्टर को इसकी जिम्मेदारी दे देता है कि आप हमें सॉफ्टवेयर ला के दीजिए, हमें सिस्टम ला के दीजिए और हमारे यहाँ के एम्प्लॉयज़ को ट्रेन करिए। तो कैसे इस तरीके से आप हेल्प कर रहे हैं गवर्नमेंट की प्राइवेट सेक्टर, ठीक है, तो वो हम यहाँ पे देख रहे हैं। Government workers become more skill and efficient in handling e governance tool. मान लो कोई इलेक्ट्रॉनिक टूल्स हैं जो लाए हैं, ठीक है, प्लेटफॉर्म लाए हैं, ऐप्स लाए हैं, वेब्स लाए हैं, तो प्राइवेट सेक्टर गवर्नमेंट को ट्रेनिंग दे सकती है गवर्नमेंट एम्प्लॉयज वर्कर्स को, ताकि वो उसको स्किलफुली हैंडल कर पाए। Ensuring security and compliance, private cyber security firm protect government system from cyber threat and ensure data privacy. जैसे प्राइवेट कंपनीज गवर्नमेंट को साइबर थ्रेट से बचाने के लिए उनको साइबर सिक्योरिटी दे सकती हैं, ठीक है, वो इंश्योर करेगा कि जो गवर्नमेंट का डेटा है वो प्राइवेट रहे, प्राइवेसी रहे उसमें। तो ये सब भी एक तरीके की सर्विसेज जो प्राइवेट सेक्टर दे रहा है गवर्नमेंट को in e governance area. They conduct security audit and ensure compliances with data protection law. जो भी डेटा प्रोटेक्शन लॉ है उसके अकॉर्डिंग ही क्या हो चीज़ें हों और सिक्योरिटी ऑडिट्स वगैरह चलता रहे, ठीक है। तो ये हमने देखा। अगर हम एग्जाम्पल देखें कि कहाँ कोलैबोरेशन हुआ है गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर का, किस तरीके से वो हेल्प करे, जैसे कि इंडिया का आधार प्रोग्राम, इसमें प्राइवेट कंपनी ने क्या किया है, गवर्नमेंट को इस चीज़ में हेल्प किया है कि अगर गवर्नमेंट इसमें जाना चाहता है, आधार का डिजिटल प्लेटफॉर्म बनाना चाहता है, ठीक है, लोगों को ऐसे प्लेटफॉर्म के थ्रू रजिस्टर करवाना चाहता है जो ऑनलाइन हो, तो उसमें प्राइवेट टेक कंपनीज ने हेल्प किया है, गवर्नमेंट के साथ कोलैबोरेट किया है, ताकि वो क्या कर पाएँ, आधार का एक डिजिटल आईडी सिस्टम क्रिएट कर पाएँ जो एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर प्रोवाइड करे हर सिटीजन को। ये कंपनी प्रोवाइड करती हैं। This company provided the technology and expertise to build a secure, efficient platform for managing biometric data. अब बायोमेट्रिक हो रही थी, उसको मैनेज करने के लिए एक प्लेटफॉर्म बनाना पड़ रहा था, वो ये सब कंपनीज ने प्रोवाइड किया गवर्नमेंट को एक टेक्नोलॉजी के थ्रू, एक्सपर्टीज के थ्रू, कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म बना पाए जो सिक्योर हो और पूरे जो डेटा है, जो कंट्री के लोगों का डेटा है, प्रॉपरली मैनेज कर पाए। ये पार्टनरशिप की वजह से क्या हो, जो भी मिलियंस ऑफ लोग हैं हमारे, उनका एक जो प्रोसेस है वो ईजिली हो गया, एक रिलायबल सिस्टम के थ्रू हो गया, बहुत सारी गवर्नमेंट सर्विसेज को उनको रीच मिल पाई इसके थ्रू। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कैसे प्राइवेट और पब्लिक ने कोलैबोरेट किया है और डिलीवरी को, सर्विस डिलीवरी को अच्छे से देने के लिए। कंक्लूजन अगर करें कि प्राइवेट सेक्टर जो है वो गवर्नमेंट की सर्विसेज को एनहांस करने में बहुत अच्छा रोल प्ले करता है। गवर्नमेंट को अगर टेक्नोलॉजी, इनोवेशन, एक्सपर्टीज की ज़रूरत है तो वो प्राइवेट सेक्टर की हेल्प लेती है, ठीक है। और प्राइवेट सेक्टर के थ्रू ये जो इलेक्ट्रॉनिक वे हो सकता है या कह दो ऑनलाइन वे है, ठीक है, अपनी सर्विसेज को प्रोवाइड करने में लोगों तक, उसमें वो उसकी हेल्प ले रही है। By working together government private company can provide better, faster and more secure services to the public. दोनों मिलके, गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर मिलके जो भी पब्लिक है, जनता है, उसको अच्छी, बेटर कह सकते हैं, फास्ट और सिक्योर सर्विसेज जो है वो मिलके दे पा रहे हैं।
तो हमने ई गवर्नेंस पहले भी पढ़ा था, बट कैसे प्राइवेट सेक्टर हेल्प कर रहा है गवर्नमेंट को ई गवर्नेंस की जर्नी में, वो हमने यहाँ पे देखा। आई होप आप समझ पाए हैं। स्टिल कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछेंगे। और ये लास्ट वीडियो थी आपके पूरे सिलेबस की, इसके बाद सिलेबस कवर हो गया है, मैराथन आएगी जिसमें आपका पूरा जो सिलेबस है वो वन गो हो जाएगा in one short form, right. So उसको जरूर देखेंगे और इसको लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। Thank you.